हेलो बच्चों, क्या हाल चाल? तो एक बार फिर से आपका स्वागत है uthaan के एनर्जेटिक लेक्चर में। आज हम बात करेंगे RAY OPTICS के बारे में। और RAY OPTICS सबसे बड़ा चैप्टर माना जा सकता है ट्वेल्थ क्लास में, रोटेशन के बराबर ही कंटेंट है। टफनेस की बात करें तो RAY OPTICS टफ नहीं होता है बेटा, साइन कन्वेंशन का बस खेल होता है। और इसमें बहुत सारी चीजें हैं। रोटेशन टफ होता है, नंबर ऑफ टॉपिक कम है, तो नंबर ऑफ टॉपिक कम है तो उसमें अच्छे सवाल पूछे जाते हैं। लेकिन RAY OPTICS की अगर मैं बात करूं तो RAY OPTICS में चार सवाल डन है, हमेशा और हमेशा पूछे गए, हर साल पूछे गए। हो सकता है तीन पूछे, लेकिन तीन चार सवाल डन है। कर्व्ड मिरर पे, प्लेन मिरर पे एक छोटा सवाल, रिफ्रैक्शन से सवाल, लेंस प्रिज्म से सवाल और OPTICAL INSTRUMENTS से सवाल। और ये सवाल डायरेक्टली स्ट्रेट फॉरवर्ड फॉर्मूले पे बेस्ड होते हैं। तो बहुत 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 ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि सारे फॉर्मूले आपके दिमाग में सेट हो जाए। तो बेसिक्स एकदम सारे फॉर्मूले को समझेंगे, अच्छे न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे। और NEET के पीवाईक्यू भी इसमें मैं लेके आया हूं, जो सेलेक्टिव पीवाईक्यू है, कुछ सॉल्व कराऊंगा, कुछ आपको होमवर्क दूंगा, ठीक है। जेई के भी पीवाईक्यू है, कुछ अच्छे सवाल भी है, NEET के पीवाईक्यू है, लेकिन इन सभी से सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पता है क्या है? RAY OPTICS में सारे फॉर्मूले सीक्वेंस में आपको याद रहे, कैसे यूज करना ये आपको पता रहे, ठीक है भाई। चलिए शुरू करते हैं। तो RAY OPTICS में सबसे पहले जो हमें समझना है कि हम शुरू करेंगे एकदम बेसिक से। हम स्पीड ऑफ लाइट से शुरू करते हैं भाई साहब। चलिए, स्पीड ऑफ लाइट की अगर हम बात करें तो speed of light, light air या वैक्यूम में कितनी होती है? स्पीड ऑफ लाइट एयर या वैक्यूम में होती है one upon root under mu naught epsilon naught, जहां पे म्यू नॉट है परमिएबिलिटी ऑफ फ्री स्पेस और एप्सिलॉन नॉट है परमिटिविटी ऑफ फ्री स्पेस, ठीक है। यही अगर मैं कहूं speed of light in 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 बेटा मीडियम, मीडियम में स्पीड ऑफ लाइट की बात करो, मीडियम में स्पीड ऑफ लाइट की बात तो करो तो ये होता है one upon root under mu m permeability of medium और परमिटिविटी ऑफ मीडियम। क्लियर है क्या यहां तक बात है? हाँ सर। इसको क्या लिखेंगे सर? We लिखेंगे। V is equal to होगा one upon root under mu m epsilon m, एकदम सही है। यहां पे फ्री स्पेस और वैक्यूम में देख रहे हैं तो एप्सिलॉन नॉट और म्यू नॉट है, यहां पे मीडियम में देख रहे हैं इसलिए म्यू एम एप्सिलॉन एम है। भाई सवाल आते हैं NEET में, जेई में हर साल आते हैं, इस पे अल्टरनेट ईयर हर साल तो नहीं, लेकिन इस पे सवाल आ जाते हैं। और सिर्फ ये RAY OPTICS का पार्ट नहीं है, ईएम वेव का भी पार्ट है, ठीक है। तबीयत थोड़ी खराब थी, अभी भी है, लेकिन ठीक है, लेक्चर रिकॉर्ड कर देते हैं क्योंकि टाइम निकलता जा रहा है। और हमने 70% से ज्यादा सिलेबस कंप्लीट कर लिया, RAY OPTICS कंप्लीट कर ही लिया, तो बचा क्या? मॉडर्न physics, रे वेव OPTICS और, और सेमीकंडक्टर। ट्वेल्थ में बहुत कम पोर्शन है, उधर ग्रेविटेशन तक कंप्लीट कर लिया है, तो 70% से ज्यादा सिलेबस हमारा कंप्लीट है। चलिए, तो V is equal to one upon mu m epsilon. Mu m को क्या लिख सकते हैं सर? सर सर रुको, म्यू एम को लिख सकते हैं, परमिएबिलिटी ऑफ मीडियम को लिख सकते हैं root under permeability of free space into relative permeability.
एप्सिलॉन एम को लिख सकते हैं epsilon naught into epsilon R. अरे बहुत बढ़िया सर, एक मिनट, यहां से फिर one upon root under mu naught, one upon mu naught और एप्सिलॉन नॉट को तो हम सी लिख लेंगे। हाँ, सी बटा root under mu R epsilon R, ये होता है वी की वैल्यू, स्पीड ऑफ लाइट की वैल्यू। सर एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, सर इसको याद कैसे रखें, कंफ्यूज हो जाएंगे। म्यू एम क्या है, म्यू नॉट म्यू आर क्या है, फिर म्यू आर बचा म्यू नॉट गायब हो जाएगा, ऐसे तो डायमेंशन आपकी मदद करेगा बेटा। म्यू एम और म्यू नॉट, म्यू नॉट और एप्सिलॉन नॉट का one upon mu naught epsilon naught होता है स्पीड के बराबर, वन अपॉन म्यू एम एप्सिलॉन में भी स्पीड के बराबर, लेकिन म्यू आर और एप्सिलॉन आर डायमेंशनलेस होता है। तो वी बराबर मीडियम, इसलिए मीडियम की परमिटिविटी परमिएबिलिटी, यहाँ पे वन अपॉन मीडियम की परमिएबिलिटी को आ, लिखेंगे फ्री स्पेस और रिलेटिव परमिएबिलिटी, ये दोनों डायमेंशनलेस होता है। One upon mu naught epsilon naught को सी लिखेंगे, सी बटा ये डायमेंशनलेस टर्म है, ठीक है सर। लेकिन हमने तो पढ़ा है कि वी बराबर सी बटा म्यू होती है, ये म्यू क्या है, परमिएबिलिटी नहीं, ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है। तो सर इसको और इसको हम कंपेयर करें तो क्या हम कह सकते हैं कि refractive index, refractive index index is equal to root under mu R epsilon R होता है। यस, सही पकड़े हो। एक्चुअल में जो RAY OPTICS में रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पढ़ते हो म्यू, वो होता है root under mu R epsilon R, ये भी डायमेंशनलेस होता है और root under mu R epsilon R भी डायमेंशनलेस होता है। तो सर यहां से हम क्या लिख सकते हैं, v into mu, v into mu बराबर कांस्टेंट, हाँ speed of light c constant रहता है। तो यहां से निकल के आता है v one mu one, sorry v one mu one बराबर we to mu two. पहले मीडियम में स्पीड ऑफ लाइट, पहले मीडियम की रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, दूसरे मीडियम की स्पीड ऑफ लाइट, दूसरे मीडियम की रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। एक और सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे निकल के ये आती है कि v को हम आ, लिख सकते हैं लेमडा एफ, v बराबर लेमडा इंटू एफ, तो v को हम लिखेंगे lambda into F into mu बराबर कांस्टेंट। हाँ सर, फ्रीक्वेंसी मीडियम पे डिपेंड नहीं करता है, लाइट किसी मीडियम में चला जाए उसकी फ्रीक्वेंसी कांस्टेंट रहता है, तो लेमडा इंटू म्यू कांस्टेंट रहेगा, तो refractive index inversely proportional to wavelength होता है। जिस कलर की वेवलेंथ सबसे ज्यादा है उसके लिए उस मीडियम की रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम होगी, जिसकी वेवलेंथ कम है उस मीडियम में रिफ्रैक्टिव इंडेक्स उसकी ज्यादा होगी। क्लियर है? अब बताओ कितने लोगों को बहुत अच्छे से सच में विजुअलाइज हुआ कि सर ये भी इंपॉर्टेंट नजरिया है। यस सर, ये तो हमने ईएम वेव में भी पढ़ा था यहाँ तक, लेकिन रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ये निकल के आ जाता है, ये इंपॉर्टेंट और ये चमक गया। बोलो क्या आपको बहुत अच्छे से अभी क्लियर हुआ है? तो कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए सर मजा आ गया, प्लीज। क्या पहली चीज चमक गई? हाँ सर, इसमें सवाल कैसे पूछे जा सकते हैं? एक तो बड़े सिंपल सिंपल से सवाल होते हैं इससे भी कि परमिएबिलिटी, परमिटिविटी रिलेटिव और परमिएबिलिटी और परमिटिविटी रिलेटिव दे देते हैं और पूछते हैं उस मीडियम में स्पीड ऑफ लाइट बताओ। तो v बराबर c mu R epsilon R.
अच्छा बोल देंगे कि लाइट की वेवलेंथ पहले मीडियम में है लेमडा और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है टू, दूसरे मीडियम में रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हो गया चार, तो वहां पे वेवलेंथ क्या होगी, तो लेमडा म्यू बराबर कांस्टेंट। यहाँ से सवाल पूछा जा सकता है। ठीक है सर, और बढ़िया क्रिएटिव सवाल क्या हो सकता है, तो ये छोटे छोटे सवाल तुम कर लोगे, ठीक राइट। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है थ्री बाई टू, तो उसमें स्पीड ऑफ लाइट बताओ, तो v बराबर c बटा म्यू है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स थ्री बाई टू रख दो तो c divided by three by two ये भी आ जाएगा। ये छोटे छोटे सवाल कर लो, बढ़िया सवाल ये करके देखो, ये सवाल तुम्हें करना है, मैंने लिखा है। अब बताओ क्या तुम एम आर को फोर पाओगे? स्क्रीन पॉज करके अटेम्प्ट करो, क्या तुम एम आर को फोर पाओगे? एम आर को फोर दिया, फोर दिया, पहले ही सवाल में एम आर को फोर दिया, स्लाइड तीन में ही, पहले ही एम आर को फोर दिया स्लाइड तीन में। करो करो अच्छे से इसको अटेम्प्ट करो। तो sir epsilon naught and mu naught are the electric permeability and magnetic permittivity. Electric permeability and magnetic permittivity, sorry permittivity and permeability, electric permittivity epsilon naught and permeability mu naught of free space respectively. If the electric permittivity of the medium is found to be 2 mu naught, अब कोई मीडियम है, उस मीडियम की परमिटिविटी है 2 epsilon naught, and for the medium having refractive index root three, उसकी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू है root three, find the magnetic permeability of the medium, उस मीडियम की मैग्नेटिक परमिएबिलिटी क्या होगी, उस मीडियम की मैग्नेटिक परमिएबिलिटी क्या होगी। सुनो क्या करोगे, speed of light, sorry refractive index बराबर होता है root under mu M mu R epsilon R ना, हाँ म्यू आर एप्सिलॉन, देखो मैं भी गलती कर रहा था, म्यू आर एप्सिलॉन आर ये होता है, तो ठीक है। तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हमें रूट थ्री दिया हुआ है, तो म्यू की जगह पे रूट थ्री रख दो बराबर, और हमें दिया हुआ है उस मीडियम की परमिटिविटी, तो epsilon M two epsilon naught लिख सकते हो। तो इसको आप एप्सिलॉन आर को क्या लिखोगे, एप्सिलॉन आर होता है रिलेटिव परमिएबिलिटी, क्या होता है रिलेटिव परमिएबिलिटी होता है परमिटिविटी ऑफ मीड उस मीडियम बटा रिलेटिव परमिएबिलिटी। तो उस मीडियम की परमिटिविटी हमें टू एप्सिलॉन नॉट दिया हुआ है, तो मीडियम की परमिटिविटी हमें टू एप्सिलॉन नॉट दिया हुआ है, सॉरी बटा एप्सिलॉन नॉट, बटा एप्सिलॉन नॉट, तो ई आर आ जाएगा टू, तो ई आर आपका आ गया टू। और पूछा क्या है, पूछा है आपसे magnetic permeability of the medium, तो magnetic permeability of the medium क्या होगा, मैग्नेटिक म्यू एम, तो ये म्यू आर है, म्यू आर को हम लिखेंगे म्यू एम बटा म्यू नॉट, ये लिखेंगे, हाँ सर लिखोगे, ये दोनों तरफ रूट है तो रूट से रूट कैंसिल हो जाएगा, तो म्यू एम बराबर आ जाएगा, इसको इधर ले आओ by two, mu naught by two, ये आंसर आएगा, ये आंसर आएगा। अब आधे से ज्यादा जनता ना बोलेगी सर हमको तो समझ ही नहीं आया आपने क्या किया, मुझे पूरा पता है, समझ ही नहीं आया सर चला क्या हुआ क्या, अच्छा यहाँ पे आंसर क्या दिया हुआ है, कुछ दिया हुआ है क्या? अच्छा तीन भी तो रह जाएगा, एक मिनट कुछ गलत कर दिया मैंने, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, एक गलत कर दिया, बिल्कुल ये रूट थ्री है तो रूट से रूट काटोगे दोनों तरफ रूट कैंसिल हो जाएगा, दोनों तरफ स्क्वायर करो तो रूट से रूट कैंसिल हो जाएगा, ये तीन है, तीन बराबर mu M two by mu naught, तो म्यू एम बराबर क्या होगा, म्यू एम बराबर होगा three mu naught by two, three mu naught by two. यहाँ पे आंसर दिया हुआ है three mu naught by two, मैंने कॉपी कर लिया था, एक मिनट, मैंने इस सवाल को कॉपी किया था ना, हाँ जानबूझ के कॉपी किया था, ऊपर रखता हूँ मैं, फिर से इसको अटैम्प्ट करके दिखाता हूँ। यहाँ पे आंसर लिखा हुआ है वैसे, देखिए थ्री बटा टू म्यू नॉट है ना, थ्री बटा टू म्यू नॉट, देखो कैसे होगा। Epsilon naught and mu naught are the electric permittivity and the magnetic permeability of the free space. Free space की permittivity epsilon naught, permeability mu naught. If the electric permittivity of the medium is found to be 2 epsilon naught, electric permeability of the medium, electric permittivity of the medium, electric permittivity of the medium is 2 times of epsilon, and the medium having refractive index root 3. Find the magnetic permeability of the medium. Magnetic permeability of the medium मतलब mu m आपसे पूछा है। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू, अ, बराबर होता है root under mu R epsilon R, तो म्यू बराबर हो जाएगा रूट अंडर म्यू आर को हम क्या लिख सकते हैं, म्यू आर को लिख सकते हैं म्यू एम बटा म्यू नॉट। रिलेटिव परमिएबिलिटी होता है मीडियम की परमिएबिलिटी बटा फ्री स्पेस की परमिएबिलिटी। एप्सिलॉन आर को क्या लिख सकते हैं, एप्सिलॉन आर को लिखेंगे वही एप्सिलॉन एम बटा एप्सिलॉन नॉट, और एप्सिलॉन एम की वैल्यू टू एप्सिलॉन नॉट, तो इसको लिख सकते हो आप एप्सिलॉन एम को epsilon two epsilon naught, two epsilon naught लिखोगे, ये कट गया, दो बचेगा। म्यू की वैल्यू रूट थ्री है तो रूट थ्री बराबर रूट अंडर म्यू एम बटा mu naught into two, root से रूट कैंसिल हो जाएगा, दो को इधर भेजोगे तीन बटा दो बटा म्यू नॉट है, ये म्यू नॉट बराबर म्यू एम। अब प्रॉब्लम पता है क्या है, यहाँ पे कंसेप्ट में प्रॉब्लम नहीं है, आपको परमिटिविटी परमिएबिलिटी क्या होता है पता होना चाहिए। Permittivity of the free space क्या होता है, mu naught epsilon naught. Medium का क्या होता है, रिलेटिव परमिटिविटी क्या होता है, और जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है उसको कैसे डिफाइन करता है। और सारा घूम गया कि नहीं घूम गया बोलो, पूरा चकरा गया लेकिन मजा आया भाई, इतने डीप में समझनी पड़ेगी नहीं, नहीं तो वहां कंफ्यूज हो जाओगे, नहीं समझोगे तो वहां कंफ्यूज हो जाओगे। अब बात, बात आती है प्लेन मिरर की बेटा। तो प्लेन मिरर की दो इंपॉर्टेंट बातें याद रखना कि प्लेन मिरर की फोकल लेंथ इनफाइनाइट होती है, हाँ कि ना? हाँ सर, प्लेन मिरर की फोकल लेंथ क्या होती है, इनफाइनाइट होती है। अब प्लेन मिरर मान लो कहीं यहाँ पे रखा है और यहाँ से एक इंसिडेंट रे आया है ऐसे, उसका एंगल ऑफ इंसिडेंट है आई और रे रिफ्लेक्ट होकर इधर गया है आर पे। सबसे पहली और इंपॉर्टेंट बात होती है कि इंसिडेंट रे, नॉर्मल और रिफ्लेक्टेड रे तीनों सेम प्लेन में होते हैं, हाँ कि ना? हाँ सर, यही तो है पहला लॉ, ठीक है, लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन का पहला लॉ। दूसरा लॉ ये कहता है कि एंगल ऑफ इंसिडेंट नॉर्मल से इंसिडेंट रे का बीच का एंगल, एंगल ऑफ इंसिडेंट और एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन आपका बराबर है। Angle of incident, angle of reflection आपका बराबर रहता है। दूसरा, इंसिडेंट रे का जो प्लेन से एंगल बनता है अल्फा और रिफ्लेक्टेड रे का, रिफ्लेक्टेड रे का प्लेन से एंगल बनता है बीटा, वो दोनों बराबर रहेगा, अल्फा बराबर बीटा हमेशा। एक और बात, angle between incident ray and reflected ray is always two I, क्योंकि आई और आर बराबर है, तो यहाँ से यहाँ तक टोटल एंगल क्या हो गया सर, टू आई हो गया। कितनी अच्छी बात है ये। यस सर, ये सारी चीजें हमको चमक रही है, ये सारी चीजें हमको चमक रही है। क्या चीजें हमको चमक चमक रही है? तो एंगल ऑफ इंसिडेंट बराबर angle of reflection, angle of incident बराबर angle of reflection, incident ray और प्लेन का एंगल, रिफ्लेक्टेड रे और प्लेन का एंगल बराबर होता है। Incident ray, normal, reflected ray same plane में होते हैं, ठीक है। यहाँ से अगर ये मिरर नहीं होता तो लाइट सीधे जाता, हाँ यहाँ तक गया है, तो क्या इसको हम डेविएशन कह सकते हैं? हाँ सर, इसको आप डेविएशन कह सकते हो। तो एंगल ऑफ डेविएशन क्या हो जाएगा? एंगल ऑफ डेविएशन क्या हो जाएगा? तो एंगल ऑफ डेविएशन होगा डेल्टा बराबर डेल्टा, ये देखो एंगल ऑफ डेविएशन डेल्टा, ये डेल्टा, ये डेल्टा बराबर होगा टोटल एंगल 180 में से टू आई घटा दो, डेल्टा बराबर 180 डिग्री माइनस टू आई। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। NEET में ऐसे सवाल नहीं आते, लेकिन छोटे-छोटे सवाल ऐसे आ सकते हैं कि मान लीजिए कि ये मैंने एक थीटा एंगल का इंक्लाइंड मिरर बना दिया, एक रे ऐसे आया हॉरिजॉन्टल से और इधर चला गया कहीं पे, ठीक है, इधर चला चला गया कहीं पे, ये टोटल एंगल है आपका 60 डिग्री, तो ये थीटा बताइए कितनी होगी बस। तो ये क्या सवाल हो गया? सवाल है बहुत बढ़िया, करो। ये इंसिडेंट रे है और ये रिफ्रैक्टेड रे है, ये एंगल 60 डिग्री बता दिया, अब थीटा फाइंड करो, बढ़िया सवाल है, find theta, find theta. Sir एक मिनट, ये सारी बातें याद रहनी चाहिए आपको। हाँ अब रुको, एक बात बताओ, एक बात बताओ, हॉरिजॉन्टल से ये जो मिरर है थीटा एंगल बना रहा है, तो क्या ये इंसिडेंट हॉरिजॉन्टल आया? हाँ, तो ये मिरर से सर थीटा एंगल ही बनाएगा, ये तो हमें पता है। बहुत अच्छी बात है अगर तुम्हें पता है तो। एक बात बताओ बेटा, इंसिडेंट और रिफ्लेक्टेड रे के बीच में जो एंगल होता है वो टू आई होता है, यहाँ लिखा है देखो, angle between incident ray and reflected ray is always two I, तो ये टू आई होगा, और सर ये टू आई होगा, तो यहाँ से तुम लिख सकते हो टू आई बराबर सिक्सटी, तो आई बराबर थर्टी डिग्री आ जाएगा। सर ये तो हमें समझ में आ गया कि आई थर्टी आएगा, लेकिन अब आगे क्या, अब आगे ये कि ये जो अल्फा होता है उसको आई के टर्म्स में लिख सकते हो। सर प्लेन मिरर से हमेशा नब्बे डिग्री पे होता है नॉर्मल, तो हम अल्फा को तो लिख ही सकते हैं नाइन्टी माइनस आई।
हाँ सर, अल्फा को लिख सकते हैं 90 माइनस अल्फा क्या है? प्लेन और इंसिडेंट रे के बीच का एंगल। प्लेन, ये मिरर का प्लेन तो यही है, और ये इंसिडेंट रे के बीच का angle theta. Theta is what sir? 90 minus I. Incident ray और प्लेन मिरर के बीच का एंगल थीटा होता है, 90 माइनस आई, आई 30 है तो 90 minus 30 is equal to 60 degree. तो ये थीटा 60 था, थीटा 60 था। अच्छा एक और दूसरा मेथड बताऊं कैसे कर सकते हैं इसको, मेथड टू बताऊं, मजा आ जाएगा। सर मेथड टू बता दो, मेथड टू देख लो। एक बात बताओ, अगर इंसिडेंट रे और प्लेन मिरर के सरफेस में थीटा है तो रिफ्लेक्टेड रे और सरफेस में भी थीटा होगा, जानते हो? हाँ सर ये तो हम जानते हैं। तो यहां से तुम कह सकते हो ये सीधा लाइन में टोटल एंगल 180 बनता है। हाँ थीटा 60 थीटा मतलब two theta plus sixty is equal to एक सौ बीस, हाँ कि ना? 180, हाँ सर। 60 उधर जाएगा, 180 में से 60 जाएगा 120, टू थीटा बराबर 120, टू थीटा बराबर 120 मतलब एक सौ बीस बाई टू, सिक्सटी डिग्री। पता पता एकदम ही एक्सट्रीम हैप्पीनेस मिली कि नहीं इसमें? छोटे सवाल एकदम, लेकिन मजा तो आया ना भाई साहब, छोटे सवाल एकदम, लेकिन मजा तो आया ना। अब आगे देख, प्लेन मिरर से डेविएशन अभी बताया 180 माइनस टू आई। अच्छा नॉर्मल इंसिडेंट क्या होता है? नॉर्मल इंसिडेंट वो होता है जिसका एंगल ऑफ इंसिडेंट तुम्हारा जीरो हो नॉर्मल से, मतलब ऐसे आएगा। तो डेविएशन बराबर होता है 180 माइनस टू आई, आई तुम्हारा जीरो हो गया तो डेविएशन 180 डिग्री का होगा। हाँ इसका डायरेक्शन देखो, अगर ये प्लेन मिरर है, इस इंसिडेंट को जो नॉर्मल के लॉन्ग आता है उसको नॉर्मल इंसिडेंट कहते हैं। ये ऐसे गया है नॉर्मल से जीरो डिग्री पे बना के, तो ऐसे वापस आएगा। ये इंसिडेंट रे है और ये रिफ्लेक्टेड रे है, हाँ कि ना? समझ गया। ग्रेजिंग इंसिडेंट क्या होता है? ग्रेजिंग इंसिडेंट वो होता है जो प्लेन मिरर से ऐसे आता है बेटा, ऐसे। हाँ लगभग लगभग एंगल ऑफ इंसिडेंट तुम्हारा क्या रहता है 90, तो एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन भी यहाँ से 90 रहेगा। यहाँ पे डेविएशन देखो तो ये दिखने के लिए ऊपर बना है लेकिन बहुत कम डेविएशन होता है, टेंड्स टू जीरो। तो ग्रेजिंग रे और इंसिडेंट रे आपको पता होना चाहिए। अब दो प्लेन मिरर की अगर हम बात करें, दो प्लेन मिरर एकदम NEET में छोटे और स्ट्रेट फॉरवर्ड सवाल आएंगे बेटा। दो प्लेन मिरर मान लीजिए ऐसे है, दो प्लेन मिरर ऐसे है, ये है तुम्हारा दोनों प्लेन मिरर के बीच में एंगल, ये है भाई साहब एम वन और ये है एम टू। अब बताइए, अब बताइए कि अगर कोई इंसिडेंट रे इस दोनों प्लेन मिरर से इंटरैक्ट करके रिफ्लेक्ट होता है तो टोटल डेविएशन कितना आएगा? 180 नहीं, दोनों मिरर से 360, 2 pi minus theta, where theta is the angle between the plane mirror. ये इंसिडेंट रे पहले मिरर पे कितने एंगल पे आया है, दूसरे मिरर पे कितने एंगल पे जाएगा, फर्क नहीं पड़ता है। 360 minus 2 theta, sorry 360 minus 2 theta, where theta is the angle between two plane mirror. एक सवाल ही कर लेते हैं, मान लो कि बेटा ये 60 डिग्री है, ठीक है, और यहाँ पे एक इंसिडेंट रे आया तुम्हारा 30 डिग्री पर, बताओ दोनों प्लेन मिरर से मिला के डेविएशन कितना होगा? 360 डिग्री माइनस टू इंटू सिक्सटी, एक सौ बीस और तीन सौ साठ, बारह तेईस छत्तीस, दो सौ चालीस डिग्री आएगा क्या?
तो 360 में से 120 जाएगा, कितना आएगा? 240 डिग्री। दो प्लेन मिरर से डेविएशन, एक प्लेन मिरर से डेविएशन का बात समझ में आया, ठीक है। अब एक मिरर को रोटेट करने वाली कहानी, इसको समझ लीजिए। सवाल इस पे NEET 2017 में पूछा भी था, 17-18 में क्या पूछा था वो बताऊंगा अभी। If incident ray rotated theta then reflected ray rotated theta in opposite sense. Opposite sense का मतलब क्या है? Keeping mirror fix, keeping, keeping mirror fixed, keeping mirror fixed, keeping mirror fixed. जैसे मान लीजिए ये प्लेन मिरर है, ठीक है सर, ये प्लेन मिरर है और ये है आपका नॉर्मल सर, ठीक है, ये नॉर्मल है। यहां से इंसिडेंट रे को आ रहा है थीटा एंगल पे और रिफ्लेक्ट होके गया ये थीटा एंगल, ये इंसिडेंट रे है और ये रिफ्लेक्टेड रे। अगर मैं इंसिडेंट रे को नॉर्मल से दूर ले जाता हूं, मतलब एंटी क्लॉकवाइज यहां लाता हूं, अल्फा एंगल, मतलब न्यू इंसिडेंट रे होगा ये, तो new refracted ray opposite sense में, मतलब ये एंटी क्लॉकवाइज गया ना, ऐसे घूमा, इधर से ऐसे घूमा, एंटी क्लॉकवाइज घूमा, कैसे घूमा? एंटी क्लॉकवाइज। तो इधर से ये क्लॉकवाइज आगे की तरफ जाएगा, इधर जाएगा भाई, इधर से ये क्लॉकवाइज आगे की तरफ जाएगा। कितना एंगल जाएगा आगे की तरफ? अल्फा एंगल आगे की तरफ जाएगा, ठीक है, न्यू रिफ्रैक्टेड रे। तो जितना एंगल इंसिडेंट रे को घुमाओगे उतना ही सेम एंगल रिफ्रैक्टेड रे घूमेगा, लेकिन अपोजिट सेंस में। अगर ये क्लॉकवाइज घूमता तो ये एंटी क्लॉकवाइज आता, मानते हो? अगर ये क्लॉकवाइज घूमता तो ये एंटी क्लॉकवाइज आता। ये डन हो गया। Plane mirror is rotated by theta. अगर प्लेन मिरर थीटा रोटेट करता है, इंसिडेंट रे को फिक्स रखते हैं, incident, incident ray fixed, incident ray fixed रखते हैं। Then reflected ray turns by two theta in a same sense. Same sense का मतलब ये है कि मान लीजिए कि ये इंसिडेंट रे है, ये इंसिडेंट रे है, और इस इंसिडेंट रे को हमने कर दिया फिक्स्ड, और इस मिरर को हमने ऐसे घुमा दिया थीटा एंगल पे, ऐसे घुमा दिया थीटा एंगल पे, तो इंसिडेंट रे तो तुम्हारा फिक्स है, जो रिफ्लेक्टेड रे पहले मान लो ये था, तो अब सेम सेंस में टू थीटा रिफ्लेक्टेड रे घूम जाएगा, सेम सेंस में। जैसे ये क्लॉकवाइज घुमाया मैंने मिरर को, तो रिफ्लेक्टेड रे क्लॉकवाइज में टू थीटा घूमता है। कितना घूमता है? Reflected ray turns by two theta in the same sense. Same sense मतलब ये क्लॉकवाइज तो इधर भी दूर जाएगा, ये क्लॉकवाइज, ये क्लॉकवाइज तो ये anti clockwise, incident ray anti clockwise तो ये clockwise. A plane mirror is rotated theta along its perpendicular to the plane, uh, axis perpendicular to the plane. जैसे मिरर है ये, और ये तो इसका एक्सिस है, ये इसका नॉर्मल एक्सिस है, ये मिरर है, ठीक है। इसको अगर मैं इसके एक्सिस जो इसके परपेंडिकुलर टू प्लेन है वैसे ऐसे घुमा दूं तो इंसिडेंट रे और रिफ्लेक्टेड रे पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि मिरर अपने प्लेन में ही घूम गया। बताओ, मिरर अपने प्लेन में ही घूम गया। मिरर क्या हुआ, अपने प्लेन में ही घूम गया। तो ये बस बात आपको ध्यान रखना। Next, some important properties of image formation by the plane mirror. Plane mirror से इमेज जो फॉर्म होते हैं उसके कुछ इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी क्या क्या होती है। Focal length of plane mirror is infinite, ये मैंने आपको बता दिया। Focal length of plane mirror is infinite. On covering part of some part of the mirror, if covering on covering part of the mirror, on covering part of the mirror, no change in size of image but brightness will change. मतलब अगर मान लो ये प्लेन मिरर है और इस पूरे प्लेन मिरर से मेरा कोई इमेज बना, अगर मैं आधा प्लेन मिरर ढक दूँगा तो फिर भी इमेज पूरा ही बनेगा। इमेज का बनना कभी भी आ, मिरर के साइज पे डिपेंड नहीं करता। हाँ, इमेज का बनना कभी भी मिरर के साइज पे डिपेंड नहीं करता। इमेज का बनना, formation of image does not depends on the size of mirror. Formation of image does not depends on the size of mirror. लिख ले, और ये ट्रू है। कितने लोगों को ट्रू लग रहा है बताओ? Formation of image, formation of image does not, does not depends on, depends on size of mirror, size of mirror. Formation of image does not depends on size of mirror. Formation of image does not depends on size of mirror. Yes, formation of image does not depends upon the size of mirror. दो सौ परसेंट सही चीज है। हाँ, इमेज का ब्राइटनेस चेंज हो जाएगा मिरर को कवर करने पे, और मिरर के साइज से इस बात का फर्क पड़ता है कि वो इमेज दिखेगा या नहीं। मतलब visibility of the image depends on the size of mirror. Visibility of image, visibility of image depends on size of mirror, depends on size of mirror. क्या क्लियर है ये बात? इमेज का दिखना मिरर के साइज पे डिपेंड करता है। जो रियल ऑब्जेक्ट है उसका वर्चुअल इमेज बनता है, रियल ऑब्जेक्ट का वर्चुअल एंड इरेक्ट इमेज बनता है, और जो वर्चुअल ऑब्जेक्ट है उसका रियल इमेज बनता है। वैसे आपसे पूछेगा कि प्लेन मिरर कैसा इमेज बनाता है, तो बोलो वर्चुअल इमेज बनाता है, और ऑब्जेक्ट डिस्टेंस और इमेज डिस्टेंस सेम से, अ, होते हैं, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस और इमेज डिस्टेंस सेम अ, सेम होते हैं, size of the image size of the object के बराबर होता है, लेकिन वर्चुअल एंड इरेक्ट बनाता है। क्या रियल इमेज बन सकता है? हाँ, वर्चुअल ऑब्जेक्ट का रियल इमेज बन सकता है। Object and image always of the same distance from the mirror, object distance image distance same होता है। लेटरली इन्वर्टेड इमेज बनता है। इसका मैग्निफिकेशन क्या होगा? मैग्निफिकेशन प्लस वन होगा।
मैग्निफिकेशन क्या होगा? प्लस वन होगा, सेम साइज का बनता है, इरेक्ट बनता है इसलिए मैग्निफिकेशन प्लस आया है, माइनस मैग्निफिकेशन नहीं होता इसमें, ठीक है। Plane mirror can form inverted image of real object, inverted image of real, क्योंकि लेटरली इन्वर्टेड जो बनता है, लेटरली इन्वर्टेड का मतलब ये है कि मान लीजिए प्लेन मिरर है, ये हमने एक ऑब्जेक्ट रखा, इसका इमेज उल्टा लेटरली इन्वर्टेड बना है, हाँ लेटरली इन्वर्टेड बनता है। तो plane mirror can form inverted image. Sir आपने बोला था कि इरेक्ट बनता है तो इन्वर्टेड कैसे हो गया, उल्टा कैसे हो गया? उल्टा ऐसे, जैसे मान लो ये प्लेन मिरर है, लेटरली इन्वर्जन को ही हम कह रहे हैं इन्वर्टेड। कैसे? जैसे मान लो ये तुम्हारा ए है, ऐसे रखा है, तो इमेज कैसे बनेगा इसका? ऐसा ही तो बनेगा, देखो उल्टा हुआ कि नहीं। हाँ, लेकिन इस साइड से देखोगे तो लेटरल इन्वर्जन, लेटरली इन्वर्जन ही यहाँ पे इमेज बनता है। दूसरी बात, अगर मिरर कुछ टेढ़ा मेरा रख दिया हो, ऐसे मिरर रख दिया हो, यहाँ पे ऑब्जेक्ट रखा हो, अब इसका इमेज, इसका इमेज यहाँ नहीं बनेगा भाई साहब, इसका इमेज यहाँ बनता अगर मिरर ये होता तो, आ, मिरर से ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, मिरर से इमेज डिस्टेंस ऐसा होता तो। लेकिन अभी क्या है, मिरर तुम्हारा क्या है, टिल्टेड है, ऐसे रखा है, तो इमेज यहाँ नहीं बनेगा इस ऑब्जेक्ट का, तो कहाँ बनेगा? सुनना, प्लेन मिरर वहां पे प्रेजेंट हो या नहीं एग्जैक्टली ऑब्जेक्ट के सामने, प्लेन मिरर है, ऐसा नहीं कि प्लेन मिरर नहीं है तब बनाओ इमेज। भाई इमेज बनाने के लिए मिरर और कुछ चीजें तो चाहिए ना, लेंस मिरर कुछ तो चाहिए। तो <clears throat> मिरर ऑब्जेक्ट के सामने है या थोड़ा ऊपर है थोड़ा नीचे, फर्क नहीं पड़ता। ऑब्जेक्ट से मिरर पर एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करो और उसको सीधा एक्सटेंड करो। ऑब्जेक्ट से मिरर पे एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करो मिरर और उसको सीधा एक्सटेंड कर दो यहां पे। अच्छा ये कहानी होती है, यस ये कहानी होती है। जैसे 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 मान लो कि यहां पे तुम्हारा एक मिरर है, मिरर है लेकिन ऑब्जेक्ट यहाँ है, इस ऑब्जेक्ट का इमेज कहाँ बनेगा सर? मिरर ये तो कहीं इधर इमेज बनेगा नहीं, इसको तुम इमेजिनरी एक्सटेंडेड मान सकते हो। इस मिरर पर 90 डिग्री पर इंसिडेंट एक लाइन करो, यहां पे आपका सेम डिस्टेंस पे इमेज बनेगा। ये ऑब्जेक्ट, ये इमेज इस मिरर ने, इस मिरर ने। तो सर ऐसा बन सकता है क्या? बन सकता है सर। ये खुद अपना इमेज देखेगा कि नहीं? मान लो ये आदमी यहाँ खड़ा है, ये खुद अपना इमेज देखेगा कि नहीं? ये खुद अपना इमेज नहीं देख सकता, क्योंकि जो रिफ्लेक्टेड रे होता है या रिफ्रैक्टेड रे होता है वो इमेज बनाता है, और उसको देखने के लिए, इमेज को देखने के लिए रिफ्लेक्टेड रे या रिफ्रैक्टेड रे आपकी आंखों तक आना चाहिए। अच्छा जी सर, तभी आप उस इमेज को देख सकते हैं। अब हाइट ऑफ द मिरर की जब बात होती है तो वो तब होती है जब आपको इमेज देखना होता है, बनने के लिए नहीं, देखने के लिए। तो देखिए, to see full height of the object by man, by man, by man, size of the mirror required, size of mirror required. आदमी को खुद की अपनी हाइट देखने के लिए मिरर की कितनी हाइट रिक्वायर्ड होती है, तो याद रखिएगा एच बाई टू। जो भी ऑब्जेक्ट है या मैन है, जो भी ऑब्जेक्ट है या मैन है, उसकी हाइट के आधे हाइट का जब उसको खुद ही अपना इमेज देखना हो। जैसे मान लो ये आदमी है और इस आदमी की, इस आदमी की हाइट है एच, ये खुद अपना इमेज देखना चाहता है मिरर में, तो खुद का इमेज पूरा देख पाए इसके लिए कितने लेंथ का उसको मिरर रिक्वायर्ड है, कितने लेंथ का उसको मिरर रिक्वायर्ड है। तो इसका इमेज कहीं यहाँ पे ऐसे बनेगा, <clears throat> ऐसे बनेगा सर, बनेगा। अब ये रे इसके आंखों में आना चाहिए और ये रे भी इसके आंखों में आना चाहिए। हाँ, मान लो ये थीटा एंगल है, ठीक है, और ये कहीं यहाँ पे मिरर से एक्स डिस्टेंस पर है, तो सर मिरर से इमेज भी एक्स डिस्टेंस पे बनेगी। ये अगर थीटा है तो मान लो कि हाइट एच जो ऑब्जेक्ट का था, मैन का था एच, ठीक है सर, हाइट एच, ये मिरर का वो लेंथ है जो यूज हो रहा है, इसको हम मान लेते हैं वाई। अब tan थीटा को हम क्या लिख सकते हैं सर, परपेंडिकुलर एच बटा बेस यहां से यहां तक two x, h by two x, h by two. यहाँ पे वाई मिरर की हाइट, ये भी tan थीटा बराबर मिरर की हाइट बटा ये बेस कितनी है, एक्स है, एक्स से एक्स कट गया, वाई बराबर एच बाई टू, वाई बराबर एच बाई टू, ये मिरर की, इतनी मिरर की पूरा ड्राइव कर दिया। To see full wall behind the man, man है भाई ये ऑब्जर्वर या मैन बोल दो, to see full wall behind the man, man के पीछे पूरा दीवार है, मैन के पीछे पूरा दीवार है और वो दीवार को देखना चाहता है where observer is at centre, जहां पे वो सेंटर पे खड़ा है। तो मिरर की कितनी हाइट यूज होगी, जैसे देखो ये मिरर है, ये पीछे एच हाइट की एक दीवार है जो कि एक्स लेंथ पीछे है, एक डिस्टेंस होगा ना मिरर से कहीं पे दीवार है, और जो आदमी खड़ा है observer is at centre, mirror and दीवार के बीच में ये एक ऑब्जर्वर खड़ा है। ऑब्जर्वर को अगर खुद का इमेज देखना होता तो मिरर की आधी हाइट रिक्वायर्ड होती, लेकिन ऑब्जर्वर को पीछे दीवार है उसका पूरा इमेज देखना है। ठीक है सर, मिरर से कितना पीछे दीवार है, एक्स, तो मिरर से एक्स लेंथ आगे यहाँ पे एक इमेज बनेगा दीवार का। हाँ सर सही कह लो, सही सही कह लो रे भाई वाह, यहाँ पे एच हाइट के एक दीवार बनेगा। इस दीवार के अपर एंड से इसका रिफ्लेक्टेड रे इसके आंखों तक पहुंचे, लोअर एंड से रिफ्लेक्टेड रे इसके आंखों तक पहुंचे। सर एकदम भाई सही हो। अब बताओ अगर ये मिड में खड़ा है तो ये डिस्टेंस कितनी है सर, एक्स बाई टू। ठीक है, अगर ये एंगल मैं थीटा लेता हूं तो tan थीटा ये परपेंडिकुलर एच बटा यहां से बेस कितना होगा, x plus x by two, three x by two, तो h divided by three x by two is equal to mirror की हाइट एच y मान लो y मिरर की हाइट y बटा ये बेस कितनी है, बेस x बाई टू है, y divided by x by two, x by two से x बाई टू कट गया, y बराबर h बाई थ्री। सर एकदम मजा आ गया, एकदम झमाझम चमका के नहीं बता दो, ठीक है। See full wall behind the object if man is not at the centre. एक तीसरा केस जब मैन सेंटर पे नहीं है, मान लीजिए ये आपकी मिरर है, मान लीजिए ये मिरर है, यहाँ पे आदमी है एक, यहाँ पे एक आदमी है जो कि x बाई फोर डिस्टेंस पर, और यहाँ से x डिस्टेंस पर एक दीवार है जिसकी हाइट है h, वॉल है। अब आदमी इस वॉल का, आदमी इस वॉल का पूरा इमेज देखना चाहता है, तो मिरर की कितनी हाइट यूज होगी? सबसे पहली बात, वॉल h हाइट का है x डिस्टेंस पे, तो वॉल का इमेज x डिस्टेंस पे h हाइट का बनेगा, एकदम सबको पता होता है, हाँ। और ये दिखेगा तभी जब यहाँ से रिफ्लेक्टेड रे उसको अपर एंड से रिफ्लेक्टेड रे आकर इसके आंख तक पहुंचे और लोअर एंड का रिफ्लेक्टेड रे इसके आंख तक पहुंचे। ये मिरर की वो हाइट है जो हमें यूज होनी है, ठीक है सर। अब मुझे बताओ अगर इसको थीटा बोलूं तो हाइट h और बटा यहाँ तक डिस्टेंस कितनी है सर, ये x plus x by four, five x by four, तो h divided by five x by four is equal to ये y sir, y divided by ये distance x by four, x by four से x बाई फोर कट गया, y is equal to h by five. ले भैया मौज कर, मौज कर, बता मजा आया कि नहीं। क्लॉक सिस्टम बहुत इंपॉर्टेंट है, सवाल पूछ लेते हैं। क्लॉक सिस्टम में बड़ा खूबसूरत तरीके से मैंने आपको क्लास में पढ़ाया था, मजा आ जाएगा, ध्यान से सुनिए। If time in a clock is h hour, m minute and s second, hour minute and second, तो आवर मिनट एंड सेकंड जो क्लॉक में हो रहा है plus hour minute and second जो इमेज में है, जो इमेज में है उसका सम होता है sixty, sorry twelve hour fifty nine minute, eleven hour हो जाएगा या ट्वेल्व आवर सीधा लिख दो, इस ट्वेल्व आवर बारह घंटा बस ये है। अगर सिर्फ आवर तुम्हारा आवर हैंड दिया हुआ है तो क्लॉक का आवर हैंड और मिनट का आवर हैंड बराबर बारह घंटा हो जाएगा, ये फिक्स है, बारह घंटा ही रहेगा, चाहे तुम्हें टाइम आवर में गिवन हो, सिर्फ आवर ही देखो, आठ बज रहा है क्लॉक में तो इमेज में कितना बनेगा बताओ। तो पता है तुम्हें क्या करना है, ये तो दिया नहीं है तो हटा दो। क्लॉक में आठ बज रहा है, इमेज में कितना बचेगा बराबर बारह, तो इमेज का टाइम हो जाएगा बारह माइनस आठ, चार बजेगा आंसर। तो इतना आसान है, हाँ हो गया, चलो घर चलते। और क्लॉक के तो धुआं उड़ा दे हो एकदम गर्दा विजुअलाइजेशन बाकी ना। अगर तुम्हें दिया है कि चार बज के छह दस मिनट है, चार आवर टेन मिनट इन क्लॉक, इन क्लॉक, तो इमेज में टाइम बताओ, जो क्लॉक का इमेज है उसमें टाइम क्या होगा? क्या करोगे पता है? चार घंटा प्लस दस minute is equal to hour into minute बराबर ग्यारह घंटा साठ मिनट। इलेवन आवर सिक्सटी मिनट कर दिया आपने, बारह घंटे नहीं रखा, बारह घंटे ही तो है, बारह आवर ही तो है। बारह आवर को हमने क्या बोला कि बारह घंटे में क्या होता है, हर घंटे में साठ साठ मिनट होता है, तो बारह घंटे में हमने ग्यारह घंटे साठ मिनट बोल दिया। वेरी चालाक ब्रो, वेरी चालाक। तो सर यहाँ से क्या हो जाएगा कि आवर बराबर हो जाएगा ग्यारह में से चार जाएगा सात और साठ में से दस जाएगा पचास, ये हो गया टाइम आवर और मिनट इमेज का, सेवन आवर फिफ्टी मिनट। और अगर तुम्हें इन क्लॉक, इन क्लॉक टाइम दिया हुआ आवर हैंड में चार बज के दस मिनट और पचास सेकेंड हो रहा है, तो इमेज का घंटा मिनट और आवर, आवर, घंटा मिनट और सेकेंड हो जाएगा इलेवन आवर सिक्सटी मिनट को हम लिख सकते हैं फिफ्टी नाइन मिनट और सिक्सटी सेकेंड। ये हो गया, ये हो गया। बताइए अब सोच के बताइए, अब सोच के बताइए, बोलिए, यहां पर ध्यान से विजुअलाइज करिए, बताइए। Eleven hour fifty nine minute sixty second is your correct answer. बोलिए सर बस। हाँ, और सर अगर हमें इमेज का टाइम दिया हो, इमेज का टाइम दिया हो और मेन क्लॉक का टाइम पूछे कि इमेज में इतना टाइम है तो क्लॉक में टाइम कितना होगा, तो क्या करेंगे, तो क्या करेंगे, इमेज का टाइम मिनट सेकंड बराबर ये लिखेंगे। तो इस बारह आवर को हम तीन तरीके से लिख सकते हैं, सिर्फ बारह आवर लिख दे, या इलेवन आवर सिक्सटी मिनट लिख दे, या eleven hour fifty nine minute sixty second लिख दे। और तीनों का भी यूज करेंगे, सिर्फ मिनट दिया हो तो सिर्फ ये यूज करेंगे, मिनट सेकंड ये यूज करेंगे, मिनट सॉरी सिर्फ आवर दिया तो ये यूज करेंगे, आवर मिनट में ये यूज करेंगे, आवर मिनट सेकंड में ये यूज करेंगे। बोलो एकदम ही गर्दा विजुअलाइजेशन है या नहीं? बताओ मजा आया कि नहीं आया? चलिए नेक्स्ट देखिए, two vertical parallel mirror A and B. अब देखो ये तो हो गया तुम्हारा हाइट प्रॉब्लम करा दिया, मिरर वाला प्रॉब्लम करा दिया, रोटेशन वाला प्रॉब्लम करा दिया, डेविएशन वाला प्रॉब्लम करा दिया, सारे करा दिए। अब image formation by the two plane mirror सारा पढ़ा दूंगा, जो तुम्हें सेक्शन तुम्हें वीक है वो सिर्फ रिवाइज करो, जो नहीं रिवाइज करना वो छोड़ सकते हो, लेकिन हर चीज को मैं पढ़ाता चलूंगा। रे OPTICS थोड़ा बड़ा सेक्शन है, अच्छे से रिवाइज करा देता हूँ। Image formation by, image formation by two plane mirror, image formation by two plane mirror. Two plane mirror से डेविएशन तो बता ही दिया था, 360 माइनस टू थीटा, 360 minus two theta, angle of incident पे डिपेंड करता नहीं है, किस पे डिपेंड करता है? एंगल ऑफ द मिरर पे, 360 माइनस टू थीटा। अब देखिए image formation by the two plane mirror, अब image formation by the two plane mirror में क्या करेंगे? Image formation by the two plane mirror, जैसे मान लीजिए कि ये प्लेन मिरर है, एंगल बन रहा है कुछ थीटा, यहाँ पे ऑब्जेक्ट रख दिया, ये मिरर वन है और ये मिरर टू है। तो आप पता है क्या निकालेंगे? सबसे पहले निकालेंगे एक एम। सर एम क्या नंबर ऑफ इमेज? नहीं, एम एक वैल्यू है। तो क्या वैल्यू है एम? एम वैल्यू है 360 डिग्री डिवाइडेड बाई थीटा। मतलब जो भी दो प्लेन मिरर के बीच का एंगल है, जो भी दो प्लेन मिरर के बीच का एंगल है, जो भी है, भाई साहब यकीन नहीं करोगे, तुमसे सीधा डायरेक्ट सवाल पूछ लेगा कि दो प्लेन मिरर के बीच में एंगल है 60 डिग्री, एक ऑब्जेक्ट रखा है तो कितने इमेज बनेंगे। तो तैयार रहो ना। तो देखो एम बराबर 360 डिग्री बाई थीटा है, तो समझ गया 360 डिग्री बाई थीटा है। अब सुनिएगा ध्यान से, अब सुनिएगा ध्यान से, कोई निकाल लो ये, तुम एम निकाल लो, और अगर ये एम सॉल्व करके तुम्हारा इवन आ गया, एम क्या आ गया है, इवन आ गया, सॉल्व करके एम कुछ आएगा, वो सर इवन आ गया, तो उसमें से पक्का से एक माइनस कर दो। ऑब्जेक्ट कहाँ रखा है इस बात से फर्क नहीं पड़ता है, दो प्लेन मिरर के बीच में रखा होना चाहिए, दो प्लेन के बीच मिरर के बीच में बीच में रखा है, यहाँ यहाँ कोई फर्क नहीं पड़ता है। 360 बाई ये थीटा अगर इवन आया है तो नंबर ऑफ इमेज एक घटा के निकाल दो, ये नंबर ऑफ इमेज आ गया। तो नंबर ऑफ इमेज आ गया आपका m minus one, number of image आ गया आपका m minus one, number of image क्या आ गया m माइनस वन, खत्म। Number of image is m minus one. और मजा आ गया एकदम, यस। अब देखो अच्छे से, अब देखो अच्छे से, अगर ऑड आ गया तो सर मान लीजिए इवन आया तो ऑड भी तो आ सकता है। अगर ऑड आ गया, अगर ऑड आ गया सबसे पहले देखो कि ऑब्जेक्ट सिमेट्रिकली रखा है कि नहीं। अगर ऑब्जेक्ट सिमेट्रिक रखा है, ऑड मतलब पांच आ गया और ऑब्जेक्ट को सिमेट्रिक रखा है, तो भी नंबर ऑफ इमेज यहां से m माइनस वन करो। अगर ऑब्जेक्ट को एसिमेट्रिक रखा है, अगर ऑब्जेक्ट को एसिमेट्रिक रखा है तो नंबर ऑफ इमेज बराबर आएगा m, तब जाके नंबर ऑफ इमेज m आएगा जो कि 360 डिग्री बाई 360 बाई थीटा है। Where theta is the angle between two plane mirror. जैसे एग्जांपल, अगर प्लेन मिरर के बीच में एंगल है 50 डिग्री और यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट रखा है, अब करो सॉल्व, 360 बटा पचास एम निकालेंगे। हाँ, एम नंबर ऑफ इमेज नहीं, एम एक वैल्यू है 360 बटा पचास, तो 360 बटा पचास रखेंगे, जीरो से जीरो कैंसिल हो गया, सात पचे पैंतीस, तो ये आएगा सात पचे पैंतीस एक दस दो, सेवन पॉइंट टू। तो अब तो अब तो ये एक इवन ऑड के बीच में आ गया ना ये, इवन और ऑड के क्या हुआ है, सात आता तो हम कहते कि यार ये तो ऑड है, फिर सिमेट्रिक एसिमेट्रिक हम ढूंढते। ये तो 7.2 आ गया ना, इंटीजर में आ गए तो। हाँ, उस केस में सर ना ऑड है ना इवन है तो क्या करेंगे, तो इसके नियरेस्ट इंटीजर सेवन के टर्म्स में आंसर देंगे। नंबर ऑफ इमेज आपका सात होगा। भाई इवन नहीं है ना, नहीं सर ऑड भी नहीं है सर, सेवन तो ऑड होता है, सेवन के बाद टू पॉइंट टू भी तो है, तो उसमें माइनस नहीं करेंगे, नहीं करेंगे, उसमें नियरेस्ट इंटीजर सेवन तक आंसर देंगे। वाह यार, पहला ही सवाल में सीखने को मिला, पहला ही सवाल में सीखने को मिला, इसको स्किप नहीं कर सकते हैं भाई, आ सकता है। चलो मान लो कि नब्बे डिग्री एंगल है, चलो नब्बे डिग्री एंगल है, यहाँ पे ऑब्जेक्ट रख दिया, ये मिरर वन है, ये मिरर टू है। अब बताओ नंबर ऑफ इमेज, सबसे पहले एम निकालोगे चाचा, ये होगा तीन सौ साठ बटा नब्बे, जीरो से जीरो कैंसिल होगा, नौ चौक नौ तीन सत्ताईस, नौ चौक छत्तीस, चार, हाँ सर चार आएगा। तो मैंने बोला था इवन आ जाए तो कुछ नहीं सोचना, नंबर ऑफ इमेज में एक माइनस कर दो, नंबर ऑफ इमेज हो जाएगा चार माइनस एक तीन हो गया। इवन आ गया तो एक माइनस करना ही है, सिमेट्रिक या सिमेट्रिक नहीं देखना, ठीक है सर। अच्छा तीन इमेज कहाँ कहाँ बनेंगे, मान लो मैं तुमसे बोलूं कि मुझे एम वन मिरर से ही तीनों इमेज का एंगल बताओ कहाँ कहाँ है, एम वन मिरर से तीनों इमेज का एंगल बताओ, ऐसे कैसे देख सकते हैं, ऐसे देख सकते हैं। तरीका होता है कि एम वन से पहला इमेज कहाँ बनेगा और एम टू से पहला इमेज कहाँ बनेगा, इस बात पे डिपेंड करता है कि ऑब्जेक्ट को कितने एंगल पे रखा है, ये देना पड़ेगा, तब तो एंगल पता कर सकते हो। मान लो ऑब्जेक्ट को मैंने यहाँ पे तीस डिग्री यहां से और साठ डिग्री यहां से, ठीक है, तो पहले मिरर से कितने एंगल पर ऑब्जेक्ट रखा है, तीस डिग्री पे, तो पहले मिरर से तीस डिग्री इधर इमेज बनेगा, और दूसरे मिरर से अगर इमेज देखोगे तो दूसरे मिरर से एंगल साठ है तो साठ डिग्री पे एक इमेज बनेगा। अब, अब, अब आपको क्या करना है, दोनों प्लेन मिरर के बीच में जो एंगल है वो ऐड कर दो इसमें, तो नब्बे है सर, नब्बे और तीस एक सौ बीस पे यहाँ पे एम टू से दूसरा इमेज एक सौ बीस पे बनेगा, नब्बे इसमें ऐड कर दो तो एक सौ पचास, एम वन से दूसरा इमेज एक सौ पचास डिग्री पे, और एम वन से एक सौ पचास डिग्री और एम टू से एक सौ बीस डिग्री कोइंसाइड करेगा। कैसे, एम वन से एक सौ पचास, एम वन से एक सौ पचास, एक सौ अस्सी से थोड़ा पहले यहाँ आएगा, और यहां से एक सौ बीस, तो ये एक सौ अस्सी यहाँ है ना, और ये नब्बे एक सौ बीस यहाँ आएगा, और दोनों ही image I two I three coincide करेंगे, I three I four sorry, दो तो इंडिविजुअल बनेगा, इसका एक बनेगा देखो साठ पर, और इसका एक बनेगा देखो तीस पर, एम वन से सॉरी तीस पर, इसका एक बनेगा साठ पर, इसका दूसरा और इसका दूसरा यहाँ पे कोइंसाइड, तो ठीक है। लेकिन इसको जस्टिफाई करो तो एक सौ पचास यहाँ से, एक सौ बीस यहाँ से, और दोनों में नब्बे जोड़ के तीन सौ साठ आना चाहिए भाई, पूरे एंगल तीन सौ साठ आना चाहिए, जोड़ के देखो तीन सौ साठ आ रहा है।
120, 120, 240, 240 और 30 बच गया, तो 240 और 30 270, 270 में से 90 जोड़ोगे 360। मजा आ गया सर। और क्या, ऐसे ही थोड़ी ना है। 60 डिग्री पे मान ले है, ये एम वन है, ये एम टू है। मैं, मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ, एकदम अजीब सवाल बनाता हूँ, रुक। यहाँ तो 10 डिग्री पर रखा है भाई साहब, यहाँ एकदम चिपका के रखा है ऑब्जेक्ट को। अब बताओ नंबर ऑफ इमेज कितने बनेंगे और कहाँ कहाँ बनेंगे। तो नंबर ऑफ इमेज के लिए लिखोगे 360 बटा 60। अब ये कट गया, छह एक छत्तीस, छः है, छः सर इवन है, इवन है तो एक घटाओगे, तो नंबर ऑफ इमेज जो आएगा, नंबर ऑफ इमेज जो आएगा वो आएगा सिक्स माइनस वन बराबर five. Five is nothing but your number of image, five is nothing but your number of image, five is number of image, five is number of image. Okay sir, five is number of image, okay sir, okay sir, five is number of image, five is number of image. अब कहाँ कहाँ बनेगा, तो एम वन एम टू से अलग अलग जगह पे एंगल देखेंगे, तो यहाँ एम वन से एंगल देखोगे यहाँ, तो ये यहाँ पर बनेगा आपका, ये 10 डिग्री है तो यहाँ से 10 डिग्री, तो ऊपर एम वन है नीचे एम टू, इसका ध्यान रखो। तो एम टू से बनेगा 10 पर, और टोटल 60 था, 60 में से 10 हो गया तो ये एंगल तो 50 आएगा, यहाँ पे बनेगा 50 पर, ठीक है। इसमें 60 ऐड करो, दोनों प्लेन के मिरर के बीच का एंगल, तो 60 और 10 70, इसमें 60 ऐड करो 110, इसमें 60 ऐड करो 170, इसमें 60 ऐड करो 130, इसमें 60 ऐड करो 130 में से 60 ऐड करोगे 260, 130 में से 60 ऐड करो 290, यहाँ पे 60 ऐड करोगे 240। कौन सा इमेज कोइंसाइड करेगा बताओ? कितने इमेज बने थे? पांच। पांच बनेंगे भाई साहब, पांच कौन कौन से बनेंगे देखो, तो 1 2 3 4 और ये दोनों कोइंसाइड करेगा, ये तो बनेगा ही नहीं। तो क्यों नहीं बन रहा है? तो कभी भी मान लीजिए प्लेन मिरर है, ये कितना भी इमेज बनाएगा तो अपने पीछे बनाएगा, और पीछे का मतलब इससे 180 तो कम ही एंगल आना चाहिए। तो चाहे कोई भी कॉम्बिनेशन देख लो, 180 डिग्री से ज्यादा उस प्लेन मिरर से एंगल जा ही नहीं सकता है इमेज का, क्योंकि भाई प्लेन मिरर कहीं भी रखोगे तो कोई भी इमेज बनाएगा तो अपने पीछे बनाएगा, और अपने पीछे आप कैसे जाओगे सर? एक डेढ़ घंटा लगेगा अभी, एक डेढ़ घंटा लगेगा। <clears throat> अपने पीछे कैसे जाओगे बताओ, अपने पीछे कैसे जाओगे बताओ? मतलब प्लेन मिरर अपने पीछे कैसे जाएगा, कहने का मतलब ये प्लेन मिरर अपने पीछे नहीं जाएगा तो कभी 180 से ज्यादा नहीं होगा ना, हो ही नहीं सकता 180 से ज्यादा हो जाए, हो ही नहीं सकता 180 से ज्यादा हो जाए। प्लेन मिरर तो हमेशा पीछे एंगल बनाएगा, तो कहे चाहे तो कोई सा भी अरेंजमेंट रख दो 180 से पीछे जा ही नहीं सकता। तो इसीलिए तो, इसीलिए तो आ, प्लेन मिरर के बीच में जितना ज्यादा एंगल होता है नंबर ऑफ इमेज उतने कम बनते हैं। रीजन इसका क्या है भाई साहब, धागा खोल दिया एकदम। रीजन इसका क्या है कि मान लीजिए ये दो प्लेन मिरर रखा, तो ये जितने इमेज बनाएगा इसके पीछे ही बनाएगा, और ये जितने इमेज बनाएगा वो अपने पीछे ही बनाएगा। तो इसका एरिया यहां से यहां तक इमेज बनाने का हो गया, इसका यहां से यहां तक हो गया, मतलब इसी स्पेस में दोनों मिला के इमेज बना सकता है। हाँ, मान लीजिए कि ये 150 डिग्री है या 120 मान लीजिए, ये 120 है और यहां पे मान लीजिए कि एक ऑब्जेक्ट मैंने रखा, तो नंबर ऑफ इमेज क्या होगा, पहले एम निकालो, 120, सही तरीका सीखो, 360 बटा 120, पहले एम निकालो, 0 बारह तेईस छत्तीस तीन, तो नंबर ऑफ इमेज क्या आ जाएगा, अगर हमने बीच में रखे एग्जैक्टली ऑब्जेक्ट यहाँ से 60 डिग्री पे, इवन ऑड आया ना, तो ऑड में तभी घटाएंगे जब नंबर ऑफ सिमेट्रिक रखा है, तो तीन माइनस दो ही इमेज बनेगा। तो क्या नंबर ऑफ इमेज कम आए? हाँ, क्योंकि जगह कम था पीछे बनाने के लिए, जगह कम था पीछे बनाने के लिए, यहाँ इसी रीजन में तो इमेज बनेगा कहीं ना कहीं, और ये भी यहाँ से यहीं तक बनाएगा इमेज, और ये यहाँ से यहाँ तक बनाएगा, इसका इमेज इधर नहीं आ सकता, इसका इमेज इधर नहीं जा सकता, ठीक है। हाँ, कहाँ इमेज बनेगा, तो मान लो 60 पे रखा है, तो ये पहला इमेज 60 पे बनाएगा, पहला इमेज 60 पे बनाएगा, ठीक है, एक बन गया। ये भी अपना पहला इमेज 60 पे बनाएगा, तो 60 इधर और 60 इधर, कितना हो गया 120, और टोटल 240 डिग्री हो गया। तो टोटल इमेज कितने बनने, दो ही बनने, दो बनेंगे। सर तीसरा इमेज क्यों नहीं बनेगा? तीसरा इमेज इसलिए नहीं बनेगा, हो सकता है 180 से ऊपर जा रहा हो, जैसे मान लो एम वन एम टू है, एम वन ने भी 60 पे बनाया, एम टू टू ने भी 60 पे बनाया, अब दोनों के बीच में एंगल कितना है 120, तो 120 जोड़ो, तो 180 आ रहा है, ये जोड़ो 180 आ रहा है, यहाँ से 180 डिग्री पे इमेज बन ही नहीं सकता, 180 से कम आना चाहिए। ये 180 पे थोड़ी ना, अरे भाई प्लेन मिरर है, तुम कहीं यहाँ पे ऑब्जेक्ट रखो, कहीं भी इमेज बनेगा। मान लो यहाँ पे ऑब्जेक्ट रख दिया, इसी लाइन में ऑब्जेक्ट रखो, तो कैसे इमेज बनाएगा? तो अपने खुद बॉडी पे थोड़ी ना बनाएगा, बॉडी के पीछे बनाना है उसको। पता एकदम धागा खोल दिया कि नहीं खोल दिया बता, इसमें पूरी पीएचडी हो गई, दिख रहा है कि नहीं दिख रहा तुम्हें बता। देख अब मैंने एंगल ज्यादा रखा था ना, तो कम स्पेस था तो कम इमेज बना। अब मैं अगर चाहूं तुम्हें ये बताऊं कि भाई साहब तीसरी डिग्री है साला, और यहां से 10 डिग्री पर हमने एक ऑब्जेक्ट रखा है, 10 डिग्री पर ऑब्जेक्ट रखा, 10 डिग्री पर, 10 डिग्री पर ऑब्जेक्ट रखा, ये तीसरी डिग्री है, 10 डिग्री पर ऑब्जेक्ट रखा, तो m बराबर होगा 360 बटा तीस, कटेगा 9 आएगा, नौ तीन छत्तीस, हाँ सर 9 तो और है, लेकिन हमने यहाँ पे क्या रखा है, सिमेट्रिक नहीं रखा, सिमेट्रिक रखता तो एक घटा, तो टोटल 9 इमेज बनेगा। क्यों बनेगा 9 इमेज? तो मान लीजिए ये एम वन है, ये एम टू है, तो ये यहाँ से यहाँ तक अपना इमेज बना सकता है, ये यहाँ से यहाँ तक अपना इमेज बना सकता है, ये पूरा रीजन है, इसलिए ज़्यादा इमेज बनेंगे। यहाँ पे कम ही रीजन थे इसलिए कम इमेज बने हैं। अब 9 इमेज कहाँ बनेंगे, एग्जैक्टली कितने एंगल पे बनेंगे? तो भाई एक तुम्हें मेजर थोड़ी ना करना है कि तुम कंफ्यूज हो जाओगे, तुम्हें तो तुम्हारे पास एम आर स्टार है, एकदम शानदार तरीके से निकाल सकते हो। एम वन से 10 डिग्री पे था तो एम वन से पहले बनेगा 10 पे, और ये 30 था टोटल, तो ये 20 हो जाएगा, 20 डिग्री। 20 में 30 ऐड करोगे।
छोटे छोटे एंगल ऐड करो, दोनों प्लेन मिरर के बीच का एंगल ऐड करना है। ये ट्रिक याद है, दोनों प्लेन मिरर के बीच का एंगल ऐड करते हैं ऐसे। तो ज्यादा दो होगा प्लेन मिरर के बीच का एंगल, तो ज्यादा ऐड करोगे तो तुरंत 180 के या 180 से आगे चले जाओगे तो इमेज वैलिड नहीं होगा। 180 से कम ही डिग्री पर इमेज वैलिड होता है प्लेन मिरर से। तो 20 से कितना ऐड करोगे, 30, तो 30 20 50, और यहाँ पे 30 ऐड करोगे 30 और 10 40, फिर 30 ऐड करो 70, फिर 30 ऐड करो 30 50 80, 30 ऐड करो 110, 30 ऐड करो 100, 100 में 30 ऐड करो 130, 140, 140 में 30 ऐड करो 170, 160। देखो, और यहां से मान लो 170 है, यहां से मान लो 160 है, तो टोटल एंगल कितने हो गए सर? टोटल एंगल हो गए 160, 160, 320, 340, सॉरी 330, 330 ये दोनों जोड़ के, और ये जोड़ दिया 30, तो 360, मतलब इसके बाद तो इमेज आना ही नहीं है, तो ये बनेंगे टोटल इमेज। टोटल कितने हो गए? तो 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, एक मिनट, नौ चौक बारह तिया छत्तीस, अरे यार नौ तिया सत्ताईस होता है, बारह है, नौ तिया छत्तीस, बारह है तो बारह तो सर इवन है, एक घटा दो तो नंबर ऑफ इमेज ग्यारह आएगा। अरे बारह तिया छत्तीस होता है तो ये सिमेट देखो इवन आ जाए तो सिमेट्रिक एसिमेट्रिक नहीं देखना है, घटेगा ही, तो बारह में से एक जाएगा तो तुम्हारा क्या है, ग्यारह आएगा, तो ग्यारह इमेज बनेंगे। देखो इमेज ग्यारह बन भी रहे थे इसलिए तो गड़बड़ हो गई साहब। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, ग्यारह में ये दोनों कोइंसाइड कर रहे हैं, तो ये दोनों कोइंसाइड करके एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, बताओ एकदम धागा खोल दिया कि नहीं भाई साहब? एकदम क्लियर हो गए होंगे I guess, एकदम क्लियर हो गए होंगे। अब मान लो दो पैरेलल प्लेन मिरर एकदम, इन दोनों के बीच का एंगल है जीरो डिग्री, इन दोनों के बीच का एंगल है बेटा एकदम जीरो डिग्री। अब बताओ नंबर ऑफ इमेज कितने बनेंगे? मान लो ऑब्जेक्ट मैंने यहाँ रख दिया, हाँ, यहाँ से है छः मीटर पे और यहाँ से है पाँच मीटर, ये प्लेन मिरर वन, ये प्लेन मिरर टू, छः पाँच ग्यारह, दोनों के बीच ग्यारह मीटर की डिस्टेंस है। तो इसमें जो एंगल से काम कर रहे थे ना वही यहाँ पे डिस्टेंस का काम कर रहा है। Distance from mirror one and distance from mirror two. Mirror one से डिस्टेंस कितना है? पांच मीटर, तो इस ऑब्जेक्ट का पहला इमेज तो पांच मीटर पे बनेगा, इस ऑब्जेक्ट का ये मिरर पहला इमेज छह मीटर पे बनाएगा। अब दोनों प्लेन मिरर के बीच का डिस्टेंस ऐड करते जाओ, तो कितनी बार ऐड करेंगे? इनफाइनाइट टाइम्स, क्योंकि नंबर ऑफ इमेज इनफाइनाइट होगा, तीन सौ साठ बटा जीरो इनफाइनाइट हो जाता है। तो पांच मीटर में क्या ऐड करोगे? ग्यारह, तो ग्यारह पांच सोलह मीटर, और ग्यारह जोड़ोगे सत्रह मीटर, ग्यारह जोड़ोगे अट्ठाईस मीटर, ग्यारह जोड़ोगे सत्ताईस मीटर, ग्यारह जोड़ोगे, जोड़ते जाओ। ये पहले प्लेन मिरर से पहला इमेज, दूसरा इमेज, तीसरा इमेज और सो ऑन। अब एक जेई का ये सवाल है, मैंने क्लास में भी कराया हुआ है, ये तू रगड़ दे एकदम, बहुत डिटेल में बहुत अच्छे समझाया है, आंसर भी मैंने दिया हुआ है, रगड़ दे, होमवर्क है। स्लाइड ट्वेंटी, बहुत डिटेल में समझा है, रगड़ दे, जहां पूछा है जैसे पूछा है सबको लेके रगड़ दे। आओ स्फेरिकल मिरर के बारे में समझते हैं। अब स्फेरिकल मिरर बहुत इजी है भाई साहब, इसमें बहुत ज्यादा लेंदी अंदर घुस के कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, छोटे छोटे सवाल आएंगे एकदम आसान, लेकिन फॉर्मूला प्रॉपर साइन कन्वेंशन के साथ आपको यूज करना, और कोई खास बात नहीं है। यहाँ पे फॉर्मूला प्रॉपर साइन कन्वेंशन के साथ आपको यूज करना है। दो तरह के मिरर होते हैं, जिसमें गुफा की तरह मिरर हो, गुफा की तरह रिफ्लेक्टिंग सरफेस हो, उसको कहते हैं कॉनकेव मिरर, केव जैसा है कॉनकेव मिरर, और इसको बोलते हैं कॉन्वेक्स मिरर, इसको बोलते हैं बेटा कॉन्वेक्स मिरर। ये है कॉनकेव मिरर, ये है कॉन्वेक्स मिरर। यहां से आपका ये है प्रिंसिपल एक्सिस, ये है आपका पोल, यहाँ पे कहीं पे होगा फोकल लेंथ, ये है रेडियस ऑफ कर्वेचर, ये पोल। अब जो डिस्टेंस साइन कन्वेंशन होता है उसमें एक चीज तो याद रखिए, चाहे कोई भी मिरर हो, ऊपर की डिस्टेंस को हम पॉजिटिव लेते हैं, नीचे की डिस्टेंस को हम निगेटिव लेते हैं। कोई इसमें दिक्कत वाली बात नहीं, ऊपर के डिस्टेंस को हम पॉजिटिव लेते हैं, नीचे की डिस्टेंस को हम निगेटिव लेते हैं, इसमें भी वही होगा। दूसरी बात, ऑब्जेक्ट कहाँ रखोगे? यहाँ पे ऑब्जेक्ट तो रख नहीं सकते क्योंकि रिफ्लेक्टिंग सरफेस है नहीं, ऑब्जेक्ट कहीं यहाँ रखोगे और ऑब्जेक्ट से ये इंसिडेंट रे आएगा, तो इस इंसिडेंट रे के हिसाब से आप साइन कन्वेंशन लोगे। अगर आप पोल से डिस्टेंस मेजर करते हुए, क्योंकि डिस्टेंस हमेशा पोल से मेजर होता है, तो लेकिन हाइट तो पोल से मेजर नहीं किया, हाइट तो प्रिंसिपल एक्सिस से मेजर किया, तो भाई अगर मैं यहां से देखूं ये कितना ऊपर है, यहां से देखो, यहां से देखो, एक ही बात है। तो एक तो बात हो गई कितना ऊपर है, तो प्रिंसिपल एक्सिस से देखो कितना ऊपर है, इस प्रिंसिपल एक्सिस से हाइट देखने के लिए तो प्रिंसिपल एक्सिस से देखो कितना ऊपर है कितना नीचे, तो, तो साइन कन्वेंशन हो गया ऊपर नीचे का। उसके बाद आप पोल से डिस्टेंस मेजर करेंगे और अगर इंसिडेंट रे के लॉन्ग है तो पॉजिटिव, इंसिडेंट रे के अपोजिट गया तो निगेटिव। अब ऑब्जेक्ट कहां रखोगे सर? ऑब्जेक्ट ये रहा। अब ऑब्जेक्ट डिस्टेंस आप ऑब्जेक्ट से थोड़ी ना मेजर करते, पोल से मेजर करते। पोल से ऑब्जेक्ट की तरफ जाएंगे, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस मेजर करने वो निगेटिव ही आएगा फॉर रियल ऑब्जेक्ट। और हालांकि रियल ऑब्जेक्ट का ऑब्जेक्ट डिस्टेंस हमेशा निगेटिव ही आता है, क्योंकि रियल ऑब्जेक्ट कहीं है तो वहां से इंसिडेंट रे जाके मिरर पे जाएगा और मिरर के पोल से ऑब्जेक्ट डिस्टेंस मेजर करने तो उल्टा होगा, इसलिए रियल ऑब्जेक्ट के लिए ऑब्जेक्ट डिस्टेंस निगेटिव। सर मजा आ गया लोग। यहाँ पे फोकल लेंथ का ये, तो पोल से फोकल मेजर करने जाओगे वो भी इंसिडेंट रे के अपोजिट गया तो वो भी निगेटिव होगा, इंसिडेंट रे के अपोजिट गया तो वो भी क्या होगा, निगेटिव होगा। तो कॉनकेव मिरर का फोकल लेंथ भी निगेटिव होता है। और हम जानते हैं focal length is equal to होता है radius of curvature, one upon V plus one upon U is equal to one upon F. कोई कुछ मत करो, दो लाइन कैलकुलेशन ज्यादा हो जाएगी, कोई दिक्कत नहीं, एकदम बेसिक फॉर्मूला से जाओ। ये इमेज डिस्टेंस, ये ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, ये फोकल लेंथ, और सबको प्रॉपर साइन के साथ यूज करोगे, यूज विथ प्रॉपर साइन।
Proper use with proper sign, इसको प्रॉपर साइन के साथ ही यूज करो, इधर उधर भटकने की जरूरत नहीं है। With accurate and proper sign के साथ यूज करो। यहाँ पे ट्रांसवर्स मैग्निफिकेशन हाइट के टर्म्स में, हम मोटाई नहीं देख रहे हैं, चौड़ाई नहीं देख रहे, हाइट देख रहे हैं। प्रिंसिपल एक्सिस से कितना ऊपर, प्रिंसिपल एक्सिस के परपेंडिकुलर। ट्रांसवर्स मैग्निफिकेशन होता है हाइट ऑफ इमेज बटा height of object is equal to minus V by U. यहाँ माइनस आता है, लेंस में नहीं आता। Minus V by U, focal के टर्म्स में देखोगे एफ बटा एफ माइनस यू या F minus V by V, ये मैग्निफिकेशन है ट्रांसवर्स वाली। लेंथ हाइट के टर्म देखो ना, हाइट लिखा है, हाइट के टर्म्स। और लॉन्गिट्यूडनल मैग्निफिकेशन होता है मोटाई के टर्म्स में, मोटाई हो गया डीवी बटा डी यू, इमेज की मोटाई बटा ऑब्जेक्ट की मोटाई, and that is equal to nothing but M T का होल स्क्वायर। सिर्फ ये फॉर्मूले का कंडीशन है कि स्मॉल ऑब्जेक्ट के लिए वैलिड है, स्मॉल ऑब्जेक्ट के लिए वैलिड है बस। छोटे सवाल आएंगे कि फोकल लेंथ है 50 सेंटीमीटर, इमेज बन रहा है 30 पे, तो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस क्या होगा, यहाँ पे रखो ना फोकल लेंथ है ऑब्जेक्ट। एक चीज यहाँ पे हमेशा याद रखिएगा कि अगर आपका इरेक्ट इमेज बना है, इरेक्ट मतलब होता है सीधा, इरेक्ट मतलब होता है सीधा, इरेक्ट, इरेक्ट इमेज बना है। अगर आपका कहीं पे इरेक्ट इमेज बना है, इरेक्ट सीधा इमेज बना है, क्या बना है, सीधा इमेज बना है, इरेक्ट खड़ा इमेज बना है, तो अगर इमेज आपका इरेक्ट बना है, सीधा बना है, खड़ा बना है, तो magnification will be positive, magnification will be positive, magnification positive होगा, क्योंकि ऑब्जेक्ट भी ऊपर है, इमेज भी ऊपर है, ऐसे रखा है, यहाँ पे ऑब्जेक्ट रखा है ये साइड का, यहाँ पे इरेक्ट इमेज बना है, ऊपर ऊपर बना है, तो दोनों पॉजिटिव पॉजिटिव पॉजिटिव। और, अ, अगर पीछे बना इमेज तो वी तुम्हारा पॉजिटिव हो जाएगा, you negative हो जाएगा। क्लियर है क्या सर? क्लियर है, क्लियर है। हम्म, ये इरेक्ट इमेज के लिए एम पॉजिटिव होता है, इसको हम वर्चुअल इमेज, वर्चुअल इमेज बनेगा, magnification positive, erect and virtual बनेगा। अच्छा, अगर मैग्निफिकेशन निगेटिव, एकदम सही है बेटा, मैग्निफिकेशन निगेटिव है तो तुम्हारा इन्वर्टेड इमेज बनेगा, inverted and real, inverted and real. Clear है? एक चीज आपको सोच रहे थे, आपने सोचा फिर अलग चले गए, फिर नहीं बताया। मैं ये सोच रहा था कि जब तुम्हारा ऑब्जेक्ट फोकस या फोकस से दूर है, आर पर है या आर और इन्फिनिटी के बीच है या आर और एफ के बीच है, तो यहाँ पे जब ऑब्जेक्ट ऐसे रखते हो तो उसका इमेज कहीं यहाँ पे ऐसे बनता है, हाँ सर बनता है। तो ऑब्जेक्ट की हाइट सर पॉजिटिव, इमेज की हाइट निगेटिव। जब तुम रखोगे ऑब्जेक्ट की हाइट, इमेज की हाइट निगेटिव, ऑब्जेक्ट की हाइट पॉजिटिव, तो ओवरऑल मैग्निफिकेशन कैसा आ रहा है, माइनस आएगा। हाँ, तभी तो माइनस इन्वर्टेड में है, देखो इन्वर्टेड और रियल, बोलो टू मा टू physics, बोलो टू physics, वही मैं सोच रहा था। और सर अगर ऑब्जेक्ट यहाँ और इमेज यहाँ है तो, तो ये भी पॉजिटिव, ये भी पॉजिटिव, दोनों पॉजिटिव आ गया सर, देखो दोनों पॉजिटिव आ गया।
अच्छा सर ठीक है, वो तो ठीक है, लेकिन v बाई you कैसे बताओगे? तो v आगे पॉजिटिव और u निगेटिव, तो ये पॉजिटिव ये निगेटिव, ये कट जाएगा, ये पॉजिटिव और ये निगेटिव, निगेटिव निगेटिव कट गया, m पॉजिटिव आया, हाँ m पॉजिटिव मतलब इरेक्ट और वर्चुअल। तो इरेक्ट और वर्चुअल जब पीछे बनता है, दोनों फॉर्मूला जस्टिफाई करा दिया, यहाँ माइनस क्यों है, यहाँ माइनस क्यों नहीं है। तो याद रखना है, मैग्निफिकेशन अगर पॉजिटिव है तो वर्चुअल और इरेक्ट, मैग्निफिकेशन निगेटिव है तो इन्वर्टेड एंड रियल। बस ये बात है। सर कहाँ पे ऑब्जेक्ट रखने पे कहाँ पे इमेज बनता है, तो उसके लिए मैंने टेबल बनाया है कि यहाँ पर जब तक तुम ऑब्जेक्ट को इन्फिनिटी से फोकस तक रखोगे और ऐसे पास लाओगे तो ऑब्जेक्ट जैसे जैसे पास आता जाएगा फोकस के, इमेज दूर जाएगा और बड़ा होता जाएगा। जो भी आ, मतलब जितना फोकस से पास होगा ना, जो भी चीज हो, चाहे ऑब्जेक्ट हो इमेज हो, छोटा होगा, और जितना फोकस से दूर होगा वो बड़ा होगा। सर बात नहीं समझ में आया? बात मैं ये कह रहा हूँ कि अगर ऑब्जेक्ट फोकस पर के आसपास है तो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस कम हुआ, इमेज डिस्टेंस ज्यादा होगा, इमेज डिस्टेंस ज्यादा है तो इमेज बड़ा होगा। जो भी फोकस के आसपास है, चाहे ऑब्जेक्ट या इमेज, वो छोटा होता है। जो भी चीज फोकस से दूर है बड़ा होता है, जो भी चीज फोकस से दूर है बड़ा होता है। ठीक है, तो यहाँ पे इमेज बनते हैं जब ऑब्जेक्ट आपका इन्फिनिटी और फोकस के पास है, फोकस पर है, तो इमेज इन्फिनिटी और फोकस के बीच बनेगा। अगर ऑब्जेक्ट फोकस से इस तरफ आ गया तो इमेज तुरंत से इन्फिनिटी पे और वर्चुअल हो जाता है, और जैसे जैसे ऑब्जेक्ट पोल के पास जाएगा इमेज भी पोल के पास आता है। ऑब्जेक्ट पोल पर, इमेज पोल पर, क्योंकि कॉन्केव मिरर के एकदम पोल पर पहुंच जाओगे उसका छोटा पार्ट प्लेन मिरर जैसा बिहेव करेगा। यहाँ पर एकदम पहुंच गएंगे ना तो ये छोटा पार्ट प्लेन मिरर जैसा होगा, यहाँ ऑब्जेक्ट यहाँ इमेज, एकदम चिपका दोगे ऑब्जेक्ट को एकदम चिपक जाएगा। यहाँ पे हमेशा इमेज पोल और फोकस के बीच ही बनता है और वो वर्चुअल और स्मॉल बनता है। और क्या होता है? वर्चुअल और स्मॉल बनता है। ये कॉन्वेक्स मिरर है। ये किसमें बेटा? कॉन्वेक्स मिरर। देखो इधर लिखा है मैंने F is equal to R by two, ये वाली बात बता दी। M T H one height of image height of object minus B by U, F बटा F minus U, F minus B बटा F, only valid for small object. कौन सा? ये वाला, इसके लिए only valid for the small object. ठीक है, लॉन्गिट्यूडनल मैग्निफिकेशन मतलब मोटाई के टर्म्स में बात करते हैं, यहाँ स्क्वायर करोगे तो कोई फर्क नहीं पड़ता, इसको छोड़ दो, मतलब बस तुम ये फॉर्मूला याद रखना मैग्नीट्यूड के साथ, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। लॉन्गिट्यूडनल मैग्निफिकेशन होता है मोटाई ऑफ इमेज बटा मोटाई of object is equal to जो भी transverse magnification H I by H O आया उससे डिवाइड कर, उसका स्क्वायर कर देना, दैट्स इट। ये देखिए, सॉरी बेटा, कॉनकेव मिरर की फोकल निगेटिव होती है, बताया था, कॉनकेव मिरर की फोकल निगेटिव होती है। यू रियल ऑब्जेक्ट के लिए हमेशा निगेटिव होगा और वी निगेटिव होगा रियल इमेज के लिए। अगर इमेज डिस्टेंस निगेटिव है तो रियल इमेज होगा, इमेज डिस्टेंस पॉजिटिव है तो वी पॉजिटिव होगा, सॉरी इमेज डिस्टेंस अगर पॉजिटिव है तो वर्चुअल इमेज होगा। Converging lens, sorry concave lens और ये है convex mirror, sorry concave mirror और कॉन कॉनकेव मिरर की बात चल रही ना अभी, और कॉन्वेक्स मिरर। कॉन्वेक्स मिरर जो होता है वो डाइवर्जिंग मिरर होता है। ये कन्वर्जिंग मिरर है, ये डाइवर्जिंग मिरर है। इसका फील्ड ऑफ व्यू सबसे ज्यादा होता है। इसमें पूछेगा सबसे ज्यादा फील्ड ऑफ व्यू किसका है, तो सबसे ज्यादा field of view convex mirror का है भाई साहब। इसलिए कॉन्वेक्स मिरर को हम लोग कार के शीशे में यूज करते हैं ना, ना कार के का, कार के साइड मिरर में यूज करते हैं, क्योंकि इसका फील्ड ऑफ व्यू बड़ा होता है। क्यों बड़ा होता है? ऐसा है, ये है कॉन्वेक्स मिरर, ऐसे आएगा, इधर जाएगा, ऐसे आएगा, इधर जाएगा। तो ये जो आपका रिफ्लेक्टेड रे है वो जितने रीजन में फैलता है वो फील्ड ऑफ व्यू होता है। सबसे मैक्सिमम फील्ड ऑफ व्यू इसका होता है, फिर प्लेन मिरर का होता है, फिर कॉन्केव मिरर का होता है, क्योंकि ये कन्वर्जिंग लेंस है। ठीक है भाई, ठीक है, ठीक है ना। रियल ऑब्जेक्ट रियल इमेज के लिए वी और यू निगेटिव होगा, वर्चुअल ऑब्जेक्ट और वर्चुअल इमेज के लिए वी और यू पॉजिटिव होगा। देखो ना, वर्चुअल इमेज लिखा है इसलिए ये पॉजिटिव, रियल ऑब्जेक्ट के लिए यू हमेशा निगेटिव होगा। Along the incident ray, distance taken as a positive, opposite to the incident ray, distance taken as a negative, and all the distance measured from the pole, all the distance measured from the pole, all the distance measured from the pole. देखो मैग्निफिकेशन मैंने लिखा है माइनस वी बाई यू या हाइट ऑफ इमेज बटा हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट, ये समझ लो एक बार। मैग्निफिकेशन पॉजिटिव है तो वर्चुअल इमेज और इरेक्ट है, पॉजिटिव मतलब पॉजिटिव है ना, तो इरेक्ट खड़ा इमेज मिलेगा, और निगेटिव निगेटिव मतलब उल्टा मिलेगा। देखो इन्वर्टेड। मैग्निफिकेशन एक से बड़ा है तो इमेज बड़ी होगी, मैग्निफिकेशन एक से छोटा है तो इमेज छोटी। इसमें कोई खास बात नहीं है। अब ये सवाल है भाई साहब, ये सवाल असली में आपको है करना, ये सवाल असली में है आपको करना। क्या सवाल है? The distance between object and its 3 times magnified virtual image as produced by the convex lens is 20 centimeter. Then focal length of the lens, the lens है, focal length of the lens used is, lens आ गया यार, ये तो मिरर में मैंने बनाने की कोशिश करी थी, चलो कोई बात नहीं, लेंस में कर लेंगे भाई, लेंस में कर लेंगे। ये सवाल करते हैं, लेंस में कर क्या है? Object O is placed at the distance 100 centimetre from front of a concave mirror. Concave mirror से 100 सेंटीमीटर पे ऑब्जेक्ट रखा है, 100, 100 centimetre. Radius of curvature is 200 centimetre, ठीक है, radius of curvature is 200 centimetre. Object O is placed at the distance 100 centimeter from the concave mirror of radius of curvature 200 centimeter shown in the figure. The object start moving towards the mirror at speed 2 centimeter per second. The position of the image from the mirror after 10 seconds. वही तो, वही तो मैं समझने की कोशिश कर रहा था। मतलब इसमें काइनेमेटिक्स तो घुसा ही दिया थोड़ा, और जो डेटा दिया हुआ तो उससे मैं पहले ये सोचा कि आंसर तो आएगा ही नहीं, आंसर तो इन्फिनिटी हो जाएगा, आंसर तो इन्फिनिटी हो जाएगा। जो डेटा दिया हुआ था उसको देख के मुझे लगा आंसर तो इन्फिनिटी आ जाएगा। ऐसे वो तुम कमेंट करके बताओ, बता सकते हो कि नहीं। और हम कैसे सोचेंगे, सोचो ना, तुम सोचो। देखो कर्वेचर है 200 सेंटीमीटर, तो सबसे पहले फोकल लेंथ बताओ क्या होगा, सर आर बटा टू, अगर ये 200 है तो 200 बटा दो तो 100 आएगा, तो फोकल लेंथ ही तुम्हारा 100 सेंटीमीटर हो गया विथ निगेटिव साइन, क्योंकि कॉनकेव मिरर। फोकल को अगर फॉर्मूले में पुट करोगे तो माइनस सौ आएगा। और इस सर, और इस तो सही बात कह रहे थे, ये तो फोकल लेंथ ही 100 है और ऑब्जेक्ट को 100 पे रखा है, तो फोकल लेंथ पे जब ऑब्जेक्ट होता है तो उसकी मैग्निफिकेशन तो निगेटिव इनफाइनाइट आती है। और वेलोसिटी ऑफ इमेज की जहाँ तक बात है वो अभी मैं पढ़ाता हूँ, रिवाइज कराता हूँ, देख। वेलोसिटी ऑफ इमेज बराबर वेलोसिटी ऑफ ऑब्जेक्ट होगा, सॉरी ऊपर अगर जा रहा है तो transverse magnification times velocity of object होगा। If moving perpendicular to the principal axis, principal axis मैंने पता है कैसे निकाला, ट्रांसवर्स मैग्निफिकेशन होता है हाइट ऑफ इमेज बटा height of object is equal to object distance by image distance, ठीक है, वो आ जाएगा मैग्निफिकेशन। हाइट ऑफ इमेज बटा हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट कर देते, तो ये हाइट ऑफ इमेज है, मान लो कहीं इमेज ये बना है, ऑब्जेक्ट हाइट ये, ये हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट है, हाइट ऑफ इमेज। तो जैसे जैसे इस प्रिंसिपल एक्सिस के परपेंडिकुलर ऊपर जाएगा तो हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट चेंज होगा, तो हाइट ऑफ इमेज चेंज होगी। मान लो ऑब्जेक्ट पास नहीं आ रहा, दूर नहीं जा रहा, ऊपर ऐसे चल रहा है, इमेज भी ऐसे चलेगा। ऑब्जेक्ट अगर ऐसे चलेगा तो इमेज ऐसे चलेगा, ऑब्जेक्ट अगर ऐसे चलेगा तो इमेज ऐसे चलेगा, हाँ कि ना? हाँ सर। तो हमने बोला कि transverse magnification H I B H O है, हाइट ऑफ इमेज का डिफरेंशिएशन टाइम के साथ वेलोसिटी ऑफ इमेज देगा, हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट का डिफरेंशिएशन टाइम के साथ वेलोसिटी ऑफ ऑब्जेक्ट देगा, velocity of object into M T बराबर वेलोसिटी ऑफ इमेज देगा, वेलोसिटी ऑफ इमेज बराबर M T into velocity of object. ये है कब? जब ऑब्जेक्ट प्रिंसिपल एक्सिस के परपेंडिकुलर चलता है तब। अगर प्रिंसिपल एक्सिस के अलोंग चलता है तो, तो हमें तो, अ, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस और इमेज डिस्टेंस के टर्म्स में देखना होगा। बड़ा आसान है, वेलोसिटी ऑफ इमेज बराबर होता है एम एल वी नॉट, और एम एल बराबर होता है एम टी का whole square into V naught, ये आ जाएगा। When object, object moving, moving along principal axis, not perpendicular, along principal axis, along principal axis, जब वो प्रिंसिपल एक्सिस के अलोंग चल रहा हो, ठीक है सर। तो डेटा तुम्हारा, the object moving towards the mirror at speed 2 centimetre per second, then position of the image from the mirror after 10 second. Position of image बताना है from the mirror after 10 second. तो 10 सेकंड के बाद इमेज की पोजीशन क्या? अच्छा स्पीड नहीं बताना इमेज का, नहीं सर कोई दिक्कत नहीं है। पर इस एक सवाल करने में इतना समय लग रहा है कि अबे नहीं कंसेप्ट बता रहा हूँ मैं, मैं ये तो इमेज और ऑब्जेक्ट की स्पीड के टर्म्स में कंसेप्ट ही तो बताया है कॉनकेव मिरर के इसमें, प्लेन मिरर में नहीं बताया सर। प्लेन मिरर में बड़ा आसान होता है, ले बता देता हूँ। अगर ऑब्जेक्ट प्लेन मिरर के पैरेलल चलता है वीओ स्पीड से, तो एग्जैक्टली इमेज भी वी आई बराबर वीओ स्पीड से इसके पैरेलल चलेगा, कोई इसमें ट्रू फॉल्स नहीं है, बहुत आसान है। अगर प्लेन मिरर के पैरेलल, अगर प्लेन मिरर के पैरेलल ऊपर कोई ऑब्जेक्ट चल रहा है, अगर प्लेन मिरर के पैरेलल ऊपर कोई ऑब्जेक्ट चल रहा है, प्लेन मिरर के पैरेलल ऊपर कोई ऑब्जेक्ट चल रहा है, जितने स्पीड से आपका, जितने स्पीड से आपका ऑब्जेक्ट चलेगा उतनी स्पीड से इमेज चलेगा, सेम डायरेक्शन सेम वेलोसिटी कॉपी हो जाता है। लेकिन अगर ऑब्जेक्ट मिरर की तरफ जा रहा है, मिरर के परपेंडिकुलर चल रहा है, मिरर के प्लेन के परपेंडिकुलर चल रहा है, मान लीजिए वेलोसिटी ऑफ ऑब्जेक्ट है, तो इमेज उसके उतनी ही स्पीड से उसके अपोजिट डायरेक्शन में चलेगा, मतलब वेलोसिटी ऑफ इमेज बराबर होगा minus of velocity of object. 10 से इधर जा रहा है तो 10 से इधर आएगा। अगर ऑब्जेक्ट 10 से पीछे की तरफ आ रहा है, इमेज 10 से आगे की तरफ। ये कहानी क्लियर है क्या? हाँ सर। इसमें एक चीज़ और है कि मान लीजिए आपका प्लेन मिरर चल रहा है वेलोसिटी ऑफ एम से, ऑब्जेक्ट आपका रेस्ट में है, तो इमेज सेम डायरेक्शन में, इमेज सेम डायरेक्शन में 2 times of velocity of mirror चलता है। इमेज सेम डायरेक्शन में 2 times of velocity of mirror चलता है। इमेज सेम डायरेक्शन में 2 times of velocity of mirror चलता है। क्लियर है क्या सर? बहुत बढ़िया बातें बता रहे हो, बिल्कुल। अब इसमें बहुत लेंथी सवाल नहीं पूछा है, इसमें बोला है कि रेडियस ऑफ कर्वेचर है 200, तो फोकल लेंथ हो गया 100। अगर ऑब्जेक्ट 2 सेंटीमीटर पर सेकंड से चल रहा है तो 10 सेकंड बाद इमेज कहाँ होगा? तो पहले 10 सेकंड बाद ऑब्जेक्ट देख कहाँ होगा। तो डिस्टेंस बराबर होता है वेलोसिटी इनटू टाइम। वेलोसिटी है 2 सेंटीमीटर पर सेकंड और 10 सेकंड, मतलब 20 सेंटीमीटर चलेगा। 20 सेंटीमीटर कहीं यहाँ पे होगा, ये टोटल 100 था तो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस हो जाएगा आपका माइनस एट्टी सेंटीमीटर। फोकल लेंथ आपको पता है, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस पता है, इमेज डिस्टेंस निकाल लो। और इमेज आपको पता है वर्चुअल बनेगा, क्यों? ये फोकस और पोल के बीच आ गया, फोकस 100 था और ये सिर्फ 80 है। वन अपॉन वी बराबर one upon F minus one upon U, formula ही लिखा है, वन अपॉन यू इधर प्लस था उधर आके माइनस होगा। एफ की वैल्यू बताइए please, F F F F minus hundred, F is minus hundred, minus hundred, and what is U, U U U U U U U, U is minus eighty, minus minus ये प्लस एट्टी हो जाएगा, बस हो गया। तो एलसीएम ही तो नहीं आता भाई, देख एलसीएम पता है क्या लिख सकता है, एट्टी एंड हंड्रेड है तो आठ पच्चीस चालीस, चार सौ ले ले, सौ गुना चार तो माइनस चार सामने आएगा, आठ पच्चीस चालीस तो ये प्लस पाँच आएगा, तो ये तुम्हारा हो गया प्लस पाँच में से माइनस चार जाएगा एक बटा चार सौ, तो इमेज बटा चार सौ सेंटीमीटर पे बनेगा, हो गया। यही तो पेशेंटली आपको यूज करना है, यही पेशेंटली आपको यूज करना है, कोई खास बात नहीं। अच्छा सवाल था, तो अच्छा सवाल किस बात से था? तो भाई ऑब्जेक्ट डिस्टेंस हमें दे दिया है और 2 सेंटीमीटर पर सेकंड से वो चल रहा है, स्पीड दिया हुआ है, तो 10 सेकंड बाद कहाँ होगा सर? कहीं यहाँ होगा, मिरर की तरफ चल रहा है, तो 20 सेंटीमीटर चलेगा, तो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस कितने हो गए? माइनस एट्टी सेंटीमीटर। तो माइनस एट्टी सेंटीमीटर से काम चला ले, फिर हो गया काम खत्म। ऑब्जेक्ट कहाँ होगा तो इमेज कहाँ बनेगा? अगर ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे है तो इमेज, ये क्या क्या देखो, इमेज की पोजीशन रियल है वर्चुअल है वो आर से पता चलेगा, real for R, V for virtual. Magnification की वैल्यू और मैग्निफिकेशन का नेचर है ना, मैग्निफिकेशन निगेटिव है या पॉजिटिव है, निगेटिव पॉजिटिव से पता चलेगा। रियल अगर है तो मैग्निफिकेशन निगेटिव इन्वर्टेड होगा, और अगर वर्चुअल है तो magnification positive and erect image. Positive magnification खड़ा image, real image, negative magnification मतलब उल्टा इमेज। इस बात पे तो हमारी पीएचडी है पूरी, इसको रिपीट करने की जरूरत नहीं है। इन्फिनिटी पे है अगर ऑब्जेक्ट तो फोकस पे बनेगा, इन्फिनिटी और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच है तो फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच बनेगा। देखो between C and F real बनेगा, मैग्निफिकेशन, uh, वन ग्रेटर देन वन होगा। मैग्निफिकेशन वन कैसे लिखा है, रियल है कुछ गलत लिख, मैग्निफिकेशन लेस देन वन आएगा। मैग्निफिकेशन क्या आएगा, ये वन पता नहीं क्या लिख दिया, सॉरी बेटा, मैग्निफिकेशन उल्टा आएगा, इरेक्ट बोल सकते हो, इन्वर्टेड, अच्छा ये आई फॉर इन्वर्टेड होगा कहीं, इन्वर्टेड, तभी तो मैग्निफिकेशन निगेटिव है। ये भी in real and inverted, real and inverted and negative, ठीक है ना। सी पर है तो सी पे इमेज बनेगा, magnification exactly minus one, real and inverted बनेगा। अगर ऑब्जेक्ट सेंटर ऑफ कर्वेचर और फोकस के बीच है तो इमेज सेंटर ऑफ कर्वेचर और इन्फिनिटी पे बनेगा। देखो सेंटर ऑफ कर्वेचर इन्फिनिटी के बीच बनेगा, रियल, इन्वर्टेड और मैग्निफिकेशन निगेटिव। फोकस पे है तो इमेज आपका इन्फिनिटी पे बनेगा, रियल इन्वर्टेड बनेगा। फोकस एंड पोल के बीच में तो बिहाइंड मिरर, मिरर के पीछे बनेगा। वर्चुअल इरेक्ट, देखो इरेक्ट, ये इन्वर्टेड ही था, इन्वर्टेड, ये इरेक्ट और मैग्निफिकेशन पॉजिटिव। तो यहां से लेकर के negative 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 था, सारे इमेज रियल और इन्वर्टेड थे। मैग्निफिकेशन पॉजिटिव आया तो इमेज रियल और वर्चुअल, रियल और वर्चुअल बनेगा। पूरी तरीके से बात क्लियर है। ये देखिए, ये देखिए, अगर ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे है तो इमेज फोकस पे बनेगा, और अगर इन्फिनिटी एंड फोकस के बीच है तो पोल और फोकस के बीच। ये कॉन्वेक्स मिरर की पूरी कहानी। स्पीड ऑफ इमेज तो बता ही दिया आपको। चलिए, distance between object and its two times magnified virtual image produced by the curved mirror is 15 centimeter, then length of mirror must be focal length. अच्छा, मैंने कर्व्ड मिरर का लेंथ कहाँ निकालते हैं कभी? कर्व्ड मिरर का थोड़ी लेंथ निकालते हैं। तो चलिए यहाँ पे क्या लिखा है, if distance between object and its two times magnified virtual image produced by the curved mirror is 15 centimeter, focal length of the mirror must be, okay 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 okay, focal length, focal length. चलिए, if distance between object and its two times magnified virtual image, distance between object and two times magnified virtual image produced by the curved mirror. एक बात बता, ये मिरर नहीं बताया साला कौन सा है, कैसे पता चलेगा कौन सा मिरर है?
बता, तू बता, नहीं बता पाया या बता पाया तो कमेंट में लिख दे कि आपसे पहले सोच लिया, नहीं सोच लिया तो एक लाइन बोलूंगा, सारा कंफ्यूजन खत्म। जो कॉन्वेक्स मिरर है उसका मैग्निफिकेशन तो हमेशा एक से छोटा और पॉजिटिव होगा। सर कैसे? क्योंकि वो तो वर्चुअल और छोटा इमेज बनाता है फोकस और कर्व के बीच में कॉन्वेक्स मिरर। और ये साला, तो अगर ये टू टाइम्स है तो, तो पक्का कॉन्केव मिरर है। और कॉन्केव मिरर छोटा भी तो बना सकता है। हाँ, कॉन्केव मिरर छोटा और बड़ा दोनों बना सकता है। कॉन्केव मिरर मैग्निफिकेशन एक से कम भी हो सकता है, एक से ज्यादा हो, लेकिन कॉन्वेक्स का तो एक हमेशा एक से ज्यादा होगा, या एक हमेशा एक से कम होगा कॉन्वेक्स मिरर का मैग्निफिकेशन। अगर ये टू टाइम्स है तो कॉन्केव मिरर है, और कॉन्केव मिरर की जो फोकल लेंथ होती है वो निगेटिव, कॉन्केव मिरर की जो फोकल लेंथ होती है वो निगेटिव होती है। सर मजा आ गया। कॉन्केव लेंथ की, कॉन्केव लेंस की फोकल लेंथ निगेटिव होती है और कॉन्केव मिरर, और उसकी मैग्निफिकेशन क्या है? Two times magnified virtual image. Virtual है तो इरेक्ट बनेगा, इरेक्ट बनेगा तो पॉजिटिव आएगा, तो मैग्निफिकेशन तेरा प्लस टू है। तो ऐसा है कुछ कि मैग्निफिकेशन प्लस टू है तो ऑब्जेक्ट फोकस और पोल के बीच में कहीं यहां है और इमेज इसका दुगना है कहीं यहां बनेगा। उसने क्या बोला, कर्व्ड मिरर इज 15 सेंटीमीटर, क्या क्या कम है, distance between object and image, object and image की डिस्टेंस 15 सेंटीमीटर उसने दे दी, मतलब v प्लस यू बराबर 15 है तुम्हारा, v प्लस यू तुम्हारा 15 है, ठीक है सर, वो तो ठीक है। अच्छा एक चीज हम और जानते हैं, ट्रांसवर्स मैग्निफिकेशन होता है माइनस वी बाई यू, हाँ ट्रांसवर्स मैग्निफिकेशन होता है माइनस वी बाई यू, और ट्रांसवर्स मैग्निफिकेशन प्लस टू दिया हुआ है, प्लस टू बराबर, इधर वर्चुअल इमेज है तो v तो पॉजिटिव आएगा ही आएगा तुम्हारा, v तो पॉजिटिव आएगा, लेकिन u को हम निगेटिव रख सकते हैं तो माइनस यू, तो v बराबर हो जाएगा तुम्हारा टू यू, तो v को हम टू यू रख देते हैं, v को टू यू रखेंगे तो इस इक्वेशन को यूज करो, टू यू प्लस यू बराबर पंद्रह, तो थ्री यू बराबर पंद्रह, यू बराबर हो जाएगा तुम्हारा पंद्रह बटा तीन पाँच, यू आ गया तेरा पाँच, ठीक है, तो v दस होगा, अभी तो मैग्निफिकेशन दो है, ये भी समझ में आ गया, u पाँच और v दस, पूछा क्या फोकल लेंथ पूछा है, अरे ये तो फोकल पूछ रहा है, तो फोकल तुम कह सकते हो एफ एम बराबर एफ बटा एफ माइनस यू। हमें ये पता है दो ट्रांसवर्स मैग्निफिकेशन, फोकल हमें निकालना है, हमें निकालना है, निकालना होता है उसको प्लस माइनस नहीं रखते, और यू हमने निकाला था पाँच, पीछे की तरफ तो माइनस पाँच लिखेंगे, तो ये माइनस पाँच माइनस प्लस पाँच हो जाएगा। इसको यहाँ रखिए, two F, two F plus दस बराबर एफ, एफ को उधर ले जाइए, दस बराबर इस टू एफ को उधर ले जाइए, माइनस एफ बराबर दस, तो एफ बराबर दस, माइनस दस मतलब एक ही है, दस का ऑप्शन है। ये अच्छा सवाल है, मतलब जनरली ऑब्जेक्ट डिस्टेंस देते हैं, मैग्निफिकेशन देते हैं तो इमेज डिस्टेंस पूछते हैं, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस दे देते, इमेज डिस्टेंस दे देते हैं, मैग्निफिकेशन दे देते हैं तो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस पूछते हैं, या फोकस और यू बता देते तो मैग्निफिकेशन पूछते हैं। इसमें ऑब्जेक्ट और इमेज के बीच की डिस्टेंस बता दी सर, बताओ, ऑब्जेक्ट और इमेज के बीच की डिस्टेंस बता दी भाई साहब, समझ में आया आपको?
ये क्या है? Thin cylindrical rod of length 10 centimetre. एक तो रॉड है, सिलेंड्रिकल छोड़ो, रॉड है, सिंपल रॉड का लेंथ ही मेन होता है। Placed horizontally on the principal axis of a concave mirror of focal length 20 centimetre. Focal length इसका 20 सेंटीमीटर है। Rod is placed in such a way that the mid point of the rod is at 40 centimetre from the pole. Pole से मिड पॉइंट 40 सेंटीमीटर पे और रॉड की लेंथ है 10, 40 सेंटीमीटर यहाँ है तो ये सेंटर ऑफ कर्वेचर है। हम्म, क्योंकि फोकल लेंथ तुम्हारा कितना है? फोकल लेंथ 20 है, फोकल लेंथ 20 है, ये 40 है, और 40 centimetre exactly centre of curvature पे तुम्हारा क्या है कि रॉड का मिड पॉइंट है। रॉड की लेंथ है 10, रॉड की लेंथ ये है टोटल 10, और मिड पॉइंट है तो यहाँ से 5, ये सेंटर ऑफ कर्वेचर से 5, तो यू कितना हो जाएगा बताओ? सेंटर ऑफ कर्वेचर खुद 40 है, 40 में से 5 घटाओगे, इस पॉइंट के लिए यू वन आ जाएगा 35, माइनस पैंतीस सेंटीमीटर, और यहाँ से यू टू आ जाएगा माइनस चालीस सेंटीमीटर। फोकल लेंथ तुम्हारा 20 पता है, हाँ सर एफ पता है, इस एंड का ऑब्जेक्ट डिस्टेंस पता है, यू वन पता है, इमेज बताओ कहाँ बनेगा? सर सेंटर ऑफ कर्वेचर फोकस के बीच है तो कहीं यहाँ आगे बनेगा, और इसका कहाँ बनेगा? इसका पीछे बनेगा, उल्टा हो जाएगा एक तो रॉड, और उसकी लेंथ निकालो तो यू वन लिया, फोकल लिया, वी वन निकालो, फोकल लिया, यू टू निकाला, वी टू निकालो, और वी वन और वी टू के बीच की लेंथ जो होगी वो रॉड की इमेज की लेंथ होगी। हम्म, 32 आ रहा है, 32 सेंटीमीटर आंसर आ रहा है। कर लोगे क्या? ऐसा मैंने क्लास में भी कराया हुआ है आपको, ऐसा मैंने आपको क्लास में भी कराया हुआ है। फिर क्लास में कब कराया हुआ है, कहाँ कराया हुआ है भाई? कहा उस समय थोड़ा आसानी कराया था कि रॉड के एक एज में सेंटर ऑफ कर्वेचर पे रखता था, रॉड के एक एज जब मैं सेंटर ऑफ कर्वेचर पे रखता था उसका इमेज सेंटर ऑफ कर्वेचर पे ही होता था, उसका इमेज सेंटर ऑफ कर्वेचर पे। क्लियर है क्या? ये निकालेंगे बेटा आप। न्यूटन्स फार्मूला क्या होता है, बहुत इजी, एक बार याद रखिएगा। F is equal to root under x into y, मतलब जो x AND y है वो ऑब्जेक्ट AND इमेज डिस्टेंस है, लेकिन कहाँ से मेजर्ड है? फोकस से मेजर्ड है। X the object distance from the focus, y is the image distance from the focus. तो फोकल लेंथ बराबर root under x into y. अगर ऑब्जेक्ट डिस्टेंस फोकस से मेजर किया है, फोकस दिया हुआ है, तो फोकस से इमेज डिस्टेंस वाई आप यहाँ से निकाल सकते हैं। ये लेंस और मिरर दोनों में ही सही है, न्यूटन्स फॉर्मूला इसको हम लोग कहते हैं। क्लियर? क्लियर? ठीक है। लेंस चाचा बाद में आयो, लेंस चाचा बाद में आयो, ठीक है भाई। चलिए भाई साहब, ये तो सर मिरर तक ही हुआ अभी तक, बहुत टाइम लगेगा भाई। तो RAY OPTICS है, थोड़ा टाइम नहीं दोगे तो क्या मैं 20 मिनट में फॉर्मूला फॉर्मूला खाली लिख के चला जाऊंगा तो फिर नहीं आएगा ना समझ।
वेलोसिटी ये बता दिया, वेलोसिटी ऑफ इमेज बराबर M T into V naught, कब? जब ऑब्जेक्ट प्रिंसिपल एक्सिस के परपेंडिकुलर चलेगा, moving perpendicular to the principal, यही बताया है। वेलोसिटी ऑफ इमेज बराबर M T into velocity of object, object is moving parallel to the principal axis, तो एम टी का होल स्क्वायर, इसको मारो गोली। ऑब्जेक्ट ये इमेज, इमेज डिस्टेंस पर इसको मारो गोली, इमेज डिस्टेंस बराबर एम टी का whole square into object speed, sorry image speed बराबर एम टी का होल स्क्वायर इंटू। क्लियर है क्या? हाँ सर क्लियर है। चलो ठीक है, अब यहाँ से हम समझते हैं रिफ्रैक्शन। काम की चीजें बताऊंगा, ध्यान से देखिएगा। रिफ्रैक्शन थोड़ा टाइम लगेगा भाई RAY OPTICS से, और, अ, तुम भी वही चीजें पढ़ना जिसमें तुम्हें दिक्कत है, परेशानी है, वही वाला सेक्शन पकड़ के पढ़ना। चलिए रिफ्रैक्शन है। अब रिफ्रैक्शन क्या होता है साहब? तो रिफ्रैक्शन होता है bending of light when light moves from one medium to other medium. जब भी कोई लाइट एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है तो लाइट का जो बेंडिंग होता है उसको हम कहते हैं रिफ्रैक्शन। जैसे ये मीडियम है, यहाँ पे लाइट का रिफ-, अ, लाइट के लिए मीडियम की रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू वन है, यहाँ पे म्यू टू है। ये है मीडियम का जो इंटरफेस है उसके परपेंडिकुलर एक नॉर्मल। यहाँ पे लाइट मान लो आया, ये है इंसिडेंट रे, एंगल ऑफ इंसिडेंट है यहाँ पे आई। तो नॉर्मल से ये सीधे लाइन पे नहीं जाएगा, या तो नॉर्मल के पास आएगा नहीं तो दूर जाएगा। मतलब जो इंसिडेंट रे आ रहा था वो अपने लाइन को कंटिन्यू नहीं करता है, अपने पाथ से वो बेंड हो जाता है। और बेंडिंग का जो डिग्री है वो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स डिसाइड करता है। बेंडिंग का डिग्री कौन डिसाइड करता है? रिफ्रैक्टिव इंडेक्स डिसाइड करता है। अगर म्यू टू ज्यादा है, डेंसर है, डेंसर है और ये आपका रेयरर है, तो लाइट नॉर्मल के पास आ जाएगी। लाइट क्या हो जाएगी? नॉर्मल के पास आ जाएगी। ये एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन होगा, ये होगा आपका रिफ्रैक्टेड रे। क्या होगा भाई? रिफ्रैक्टेड रे। ठीक है सर, ये म्यू वन है, ये आई है, ये आर है, ये म्यू टू है। क्लियर सर? यहां से डेविएशन क्या होगा? डेविएशन अगर लाइट सीधा इस लाइन पे निकल जाता तो इसी को हम डेविएशन कहते। तो डेविएशन कितना होता सर? टोटल आपका आई था, आई में से आर घटा दो। I minus R is called deviation, I minus R is called deviation, I minus R is called deviation. This is called deviation. Angle of deviation is I minus R, angle of deviation is I minus R. ठीक है भाई। हम्म। अब स्नेल्स लॉ के हिसाब से आप लिखोगे sine I, sine I into इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना है? Mu one. Sine I into mu one बराबर sine R, sine R into mu two. अगर आर को नीचे ले आओगे तो आप ऐसे लिख सकते हो sine I by sine R, Sine i by sine r is equal to mu two by mu one, mu two by mu one ये है। तो ठीक है, तो पहले एंगल में angle of incident sine i, दूसरे एंगल में angle of refraction sine r is equal to mu two बटा म्यू वन या वी वन बटा we to. Sir we one क्या है? Speed of light in that medium, speed of light in that medium, क्योंकि हम जानते हैं v is inversely proportional to mu होता है, तो जो mu two by mu one है वो v one by v two के प्रोपोर्शनल होगा। हाँ sir, in fact lambda one by lambda two भी लिख सकते हैं। सर ये क्या है? स्नेल्स लॉ का एकदम घुस के एक्सप्लेनेशन। कई बार सवाल ऐसे आए हैं जेई में और NEET में भी आ सकते हैं, ऐसे आए भी हैं NEET में। क्या पहले मीडियम में लाइट का वेवलेंथ था लैम्डा वन, थर्टी डिग्री पे इंसिडेंट किया, दूसरे मीडियम में अगर वो सिक्सटी डिग्री पे रिफ्रैक्ट कर रहा है तो इसकी लाइट की इसमें वेवलेंथ क्या हो? तो पहले म्यू निकालो फिर लैम्डा निकालो ना। पहले मीडियम में angle of incident sine i बटा दूसरे मीडियम में angle of refraction sine r बराबर mu two by mu one V one by V two lambda one by lambda two. Clear है? एकदम क्लियर है, मजेदार झमाझम। बोलो हाँ कि ना? बढ़िया है, तो समझ में आया डेविएशन समझ में आया? हाँ। अच्छा डेविएशन ये भी होता है आई आर माइनस आई, या तो डेविएशन आई माइनस आर होगा आर माइनस। सर कैसे डिसाइड करेंगे कब क्या होगा? अबे चू कुछ भी कर दे, इससे फर्क ही क्या पड़ेगा प्लस माइनस का, बस दोनों ऑप्शन में हुआ तो नहीं होता है, दोनों ऑप्शन में नहीं, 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 भाई फॉर्मूला आई माइनस आर है, तूने आर माइनस आई कर लिया, तू तीस में से बीस जाएगा तो दस, दस में से बीस जाएगा तो माइनस दस, तीस में से बीस जाएगा दस। हाँ समझ में आया, कोई दिक्कत नहीं है। मतलब ये भी यूज कर सकते हो कभी भी और ये भी यूज कर सकते हो कभी भी। प्लस आया ठीक है, माइनस आई इग्नोर कर देना माइनस को, ठीक जैसे तुमको इग्नोर किया जाता है वैसे ही माइनस को इग्नोर कर देना। मजा आ गया सर। अब है इमेज फॉर्मेशन, तो क्या करना है इमेज फॉर्मेशन में? एक दो चीजें और समझो, एक दो चीजें और समझो। लैटरल शिफ्ट तो आपको नहीं पढ़ना है, लैटरल शिफ्ट तो आपको नहीं पढ़ना है। लैटरल शिफ्ट क्या होता है कि मान लीजिए कि ये नॉर्मल है, तो यहाँ से कोई लाइट आया आई पर और ये रिफ्लेक्ट कर गया नॉर्मल के पास, फिर यहाँ से चला गया नॉर्मल के दूर। तो ये लाइट अगर ग्लास नहीं आता तो ऐसे जाता, हाँ सर अभी ऐसे चला गया। इसको हम कहते हैं लैटरल शिफ्ट, इसको हम कहते हैं लैटरल शिफ्ट। ये कितना होगा लैटरल शिफ्ट डी? लाइट इसी पाथ में चला जाता अगर ग्लास नहीं आता म्यू रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, ये आ गया तो ऐसे शिफ्ट कर गया। डी की वैल्यू कितनी होती है? तो डी की वैल्यू ग्लास के मोटाई टी पर डिपेंड करेगी। डी बराबर T sine i minus R बटा कॉस आर, यही होता है क्या? रटा हुआ आपको, तू भी रट ले, ये लैटरल शिफ्ट है। दूसरी बात, दूसरी बात कि मान लीजिए, मान लीजिए कि ये मीडियम है, यहां से एच हाइट पर कोई ऑब्जेक्ट यहां रखा है मैंने, ये ऑब्जेक्ट रखा, जिस मीडियम में ऑब्जेक्ट रखा है उसको हम ऑब्जेक्ट की रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बोल सकते हैं। यहाँ पे ऑब्जेक्ट रखा है, ऑब्जेक्ट का बाउंड्री से एक्चुअल डेप्थ है एच, और जिस मीडियम में ऑब्जेक्ट रखा है उसकी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है म्यू ऑब्जेक्ट। यहाँ पे कोई ऑब्जर्वर है भाई साहब, या रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू ऑब्जर्वर, ठीक। अब बाहर से देखेगा तो उसको कहाँ पे दिखाई देगा, ये, आ, जो इमेज है वो कहाँ पे दिखाई देगा? उस दोनों मीडियम अगर सेम होता तो जहाँ पे ऑब्जेक्ट है वहीं पे इमेज दिखाई देता, सिंपल है। मान लो पेन यहाँ है, मैं एयर में हूँ, ऑब्जेक्ट भी एयर में, तो मुझे यही दिखाई देगा, ऑब्जेक्ट पेन यहाँ है और मुझे दिखाई भी यही दे रहा। लेकिन मेरे बीच में कोई मीडियम आ जाए, एक्चुअल में पेन यहाँ होगा लेकिन मुझे दिखाई पास या दूर देगा। ये किस बात पे डिपेंड करता है? तो मान लो कि जो ऑब्जेक्ट रखा है वो डेंसर में रखा है, जैसे मछली है पानी के अंदर, हम हवा से देख रहे हैं, जैसे ग्लास के अंदर कोई ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, तो ऑब्जेक्ट जो है वो डेंसर मीडियम में रखा हुआ है और हम रेयर से बाहर में देख रहे हैं। तो होगा क्या कि एक रे तो जो नॉर्मली इंसिडेंट करेगा वो नॉर्मली रिफ्रैक्ट होकर कैसे जाए, अगर आई जीरो तो आर भी जीरो, और नॉर्मल से मेजर करते हैं। दूसरा अगर मैं टेढ़ा रे लेता हूँ, ये एंगल ऑफ इंसिडेंट है तो डेंसर में है, जब रेयरर में जाएगा तो इससे और दूर जाएगा, तो ये आता हुआ हमको यहाँ से दिखाई देगा। तो ये रिफ्रैक्टेड रे यहाँ से आता हुआ दिखाई दे रहा है, यहाँ से देखेंगे तो ये रिफ्रैक्टेड यहाँ से आता हुआ दिखाई देगा, तो यहाँ पे आपका बनेगा इमेज, और इमेज की ये होगी डेप्थ डी, डी एपरेंट हो गया। तो डी एपरेंट जो होगा या एच एपरेंट बोल दो, एपरेंट डेप्थ जो होगा ये H apparent, H apparent, H apparent बटा इंसिडेंट रे जहां जिस मीडियम में चल रहा है उसकी refractive index, refractive index of incident ray, या लिख सकते हो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जहां पे ऑब्जेक्ट रखा है उसी से इंसिडेंट रे निकलता है, दोनों में से कोई एक ले। मतलब जहां पे ऑब्जेक्ट रखा है या जहां से इंसिडेंट रे चल रहा है, जिस मीडियम में इंसिडेंट रे चल रहा है उसकी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बटा रियल ऑब्जेक्ट, रियल ऑब्जेक्ट बटा, एक मिनट, ए हे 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 गलत हो गया, गलत, ये एपरेंट डेप्थ है ना, एपरेंट डेप्थ कौन देख रहा है, ऑब्जर्वर देख रहे हैं। तो ऑब्जर्वर जहां पे है या रिफ्रैक्टेड रे जहां पे गया है, रिफ्रैक्टेड रे जहां पे गया उसकी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, या ऑब्जर्वर जहां पे है उसकी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। ऑब्जर्वर बराबर ऑब्जेक्ट की actual depth divided by incident ray जिसमें चल रहा है उसकी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, या ऑब्जेक्ट जिस मीडियम में रखा हुआ है उसकी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। ये लिखते हैं फॉर्मूला, ये लिखते हैं फॉर्मूला। एच एपरेंट बराबर एच एपरेंट बटा म्यू ऑफ जहां से आप देख रहे हो या जहां पे रिफ्रैक्टेड रे गया, रिफ्रैक्टेड रे उसकी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बराबर रियल डेप्थ बटा म्यू ऑफ इंसिडेंट रे जहां से फॉल कर रहा है, रियल जहां पे ऑब्जेक्ट है उसकी refractive index, real object की डिस्टेंस, ऑब्जेक्ट जिस मीडियम में रखा उसके refractive index, virtual apparent depth, virtual depth divided by जहां से ऑब्जर्वर देख रहा है उसकी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, दैट्स इट। तो ये एच एपरेंट क्या आ जाएगा, एच एपरेंट आपका आ जाएगा एच बटा mu I R into mu R R, ये कुछ आ जाएगा। ठीक है, ठीक है, इसको हम ऐसे भी लिख लेते हैं, एच बटा म्यू ऑफ ऑब्जेक्ट, मतलब जिस मीडियम में रखा है, इंसिडेंट रे जहां पे जो ऑब्जेक्ट रखा है, म्यू जहां पे ऑब्जेक्ट रखा है, विथ रिस्पेक्ट टू ऑब्जर्वर के रिस्पेक्ट में उसके रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, एच बाई म्यू। कई बार एच एपरेंट को हम डायरेक्टली ऐसे लिखते हैं एच बाई म्यू, जहां पे म्यू क्या है, रिफ्रैक्टिव, पूरा लिख देता हूं, इंडेक्स ऑफ मीडियम, जहां पे refractive index of the medium जहां पे ऑब्जेक्ट रखा है विथ रिस्पेक्ट टू ऑब्जर्वर, जहां पे ऑब्जेक्ट रखा है उसकी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। जैसे मान लो ये एयर है और ये तुम्हारा वाटर है, तो वाटर की रिफ्रैक्टिव इंडेक्स रखेंगे एयर के कंपेयर। अगर ये ग्लास है, ये वाटर है, तो वाटर की ग्लास के रिस्पेक्ट में, ऐसे भी याद रखते हैं। एच एपरेंट बराबर एच बटा mu, mu is the relative refractive index of the object वाला medium with respect to observer वाला मीडियम, दैट्स इट। <clears throat> ठीक है, ये एच था, हाँ ये एच था, ये एच था और ये एच डैश है, एच एपरेंट है, ये शिफ्ट हुआ है, यस ये शिफ्ट हुआ। शिफ्ट की वैल्यू कितनी हो जाएगी? शिफ्ट की वैल्यू होगी h minus h by mu, h बाहर निकल जाएगा, one minus one upon mu, that's it, ये आपका शिफ्ट हो जाएगा। इसमें NEET में कई सारे सवाल पूछते हैं, कई सारे सवाल। ये मान लो एक कंटेनर है, कंटेनर में एच वन हाइट तक एक म्यू वन रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का मीडियम फिल कर दिया, एच वन हाइट तक म्यू वन रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का मीडियम फिल कर दिया, यहाँ पे एच टू हाइट तक ना, मिलने मिक्सिंग वाले लिक्विड नहीं, अलग है, एच टू हाइट तक म्यू टू रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का लिक्विड फिल कर दिया, बेस में कोई ऑब्जेक्ट है, यहां से कोई ऑब्जर्वर एयर से देख रहा है, तो बताओ कहाँ दिखाई देगा। तो हम क्या कहते हैं कि रियल डेप्थ एच वन बटा जिसका हम डेप्थ लिख रहे हैं उसकी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, रियल डेप्थ जिसका लिख रहे हैं उसकी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑब्जर्वर के रिस्पेक्ट में, ऑब्जर्वर तो एयर है, इसकी रिफ्रैक्टिव, इसके इसके रिस्पेक्ट में इसकी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या है, mu one, H one by mu one plus H two by mu two is equal to H apparent, खत्म है ना। इस तरीके से आप ऐड करते चले जाएंगे, कोई दुख, कोई दर्द, कोई परेशानी नहीं है, बहुत आसान है। एक सवाल करते हैं पहले, फिर आगे बढ़ेंगे। क्या है सवाल, देखो, ice cube has a bubble inside, when viewed from one side apparent distance of the bubble is 12 centimetre. मतलब मान लो आइस क्यूब है, आइस क्यूब में यहां से डी वन डिस्टेंस पर हमें बबल यहां पे एक्चुअल में है, लेकिन जब हमने देखा तो हमें दिखाई दिया उसने 12 पे, जब हमने देखा तो हमें दिखाई दिया 12 सेंटीमीटर पे, बेटा दिखाई दिया 12 centimetre. Ice cube has a bubble inside, when viewed from one side the apparent distance of the bubble is 12 centimeter. जब हमने एक तरफ से देखा तो हमें दिखाई दिया 12 सेंटीमीटर, एक तरफ से जब हमने देखा तो हमें दिखाई दिया 12 सेंटीमीटर पे दिखाई दिया अपरेंट, तो रियल क्या होगा, एक्चुअल में वो एक तरफ से कहां रहा होगा, एक तरफ से एक्स एच से उसकी डिस्टेंस कितनी होगी, हम निकालते हैं। तो हमें दिखाई दिया 12 पे, रियल मान लेता हूं डी वन बटा मीडियम की ऑब्जर्वर रिस्पेक्ट में, तो मीडियम की ग्लास है ये थ्री बाई टू।
और ऑब्जर्वर बाहर तो एयर है तो कोई लिखने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे लिखोगे भी अपरेंट बटा ऑब्जर्वर, ऑब्जर्वर तो वन है, थ्री बाई टू का यहाँ बारह into three by two is equal to D one, ये कटेगा छः से, एक्चुअल में अठारह, ठीक है। When viewed from opposite side, apparent distance of the bubble is observed at 4 centimeter. जब हमने यहां से देखा तो हमको दिखाई दिया 4 पे, मान लो इस एस से डी टू पर है तो डी टू बटा थ्री बाई टू और दिखाई दिया 4 पे, तो डी टू बराबर होगा चार इंटू थ्री बाई टू, दो से कटेगा तीन दूना छः, छः होगा। तो एक्चुअल में जो डिस्टेंस होना चाहिए यहां से यहां तक, तो एक्चुअल में इधर से डी वन पे इधर से डी टू पे जो एक्चुअल है वो हमने निकाल लिया अट्ठारह और छह, अट्ठारह और छह चौबीस, लेकिन आंसर तो चौबीस है ही नहीं। अच्छा, the side of the ice cube is चौबीस, <laughs> उल्टा दे दिया। तो हमने जो आंसर निकाला है वो एक्चुअल में दिया हुआ है कि दोनों टोटल साइड क्यूब का है चौबीस, टोटल डिस्टेंस हमने चौबीस निकाला। तो इसके एक्चुअल में जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हम लेके चले थे वो सही है, वही पूछा है, थ्री बाई टू आंसर आएगा। बक बुरुबक, क्या आंसर दिया हुआ है। <laughs> सवाल पूरा नहीं पढ़ते हो सर, ए आंसर है, आंसर ये नहीं आएगा थ्री बाई टू, हाँ यही तो ठीक किया मैंने। सवाल पूरा नहीं पढ़ते हो सर तो तू पढ़ना, मैं तो रिवीजन करा रहा हूँ वैसे भी, तू पढ़ कर अच्छे से, चल ये सवाल कर, फिर समझ जाऊंगा कि तू कितना सवाल पढ़ लेता है। कर ये सवाल कर, बढ़िया सवाल बनाए, हालत सूख जाएगी। क्या होगी? हालत सूख जाएगी, हालत सूख जाएगी। देख, as shown in a figure, a plane mirror is fixed at a height 50 centimeter from the bottom of a tank. इस टैंक से <clears throat> ये प्लेन मिरर 50 सेंटीमीटर पे फिक्स्ड है from bottom of the tank, containing water of refractive index 4 by 3, containing water of refractive index 4 by 3, containing water of refractive index 4 by 3. The height of the water in the tank is 8 centimeter, 8 centimeter height तक water filled है. Small bulb is placed at the bottom of the tank. Then distance of the image of the bulb formed by the plane mirror from the bottom of the tank is. यहां से मुझे डिस्टेंस मेजर करना है इमेज जो प्लेन मिरर बनाएगा। सबसे इंपॉर्टेंट और पहली बात तो ये, प्लेन मिरर के लिए ये ऑब्जेक्ट डिस्टेंस 50 नहीं होगा, कितना होगा? तो 50 में से 8 कम करो तो ये 42 तो होगा, 42 सेंटीमीटर तो होगा। और 42 सेंटीमीटर के बाद, 42 सेंटीमीटर के बाद ये जो डिस्टेंस होगा, आप मतलब यहां से देखोगे और इधर एक कहीं इमेज बनेगा तो प्लेन मिरर से जितना ऑब्जेक्ट डिस्टेंस होता है उतना इमेज डिस्टेंस होता है। तो प्लेन मिरर से ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, प्लेन मिरर से देखो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस तो 42 तो होगा, लेकिन 8 तुमको कहाँ का है? वाटर का है। तो एक्चुअल में कितना दिखाई देगा? एक्चुअल में जो दिखाई देगा यहाँ से डी एपरेंट, डी एपरेंट बटा मीडियम जहां पे ऑब्जर्वर है उसके रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1 बराबर 8 बटा दिया कुछ।
फोर बाई थ्री, वाटर का फोर बाई थ्री, आठ बटा फोर बाई थ्री, चार दूना आठ, तीन ऊपर चला देगा नीचे तीन, तीन दूना छः, छः सेंटीमीटर, ये छः होगा। तो यहाँ से एक्चुअल में एयर के रिस्पेक्ट में तो छः ही डिस्टेंस हुआ, तो छः ही है, तो बयालीस और छः कितना हो जाएगा, अड़तालीस, फोर्टी एट सेंटीमीटर। मतलब यहाँ से फोर्टी एट सेंटीमीटर पे इफेक्टिव ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस है, फोर्टी एट सेंटीमीटर पे यहाँ से इमेज बनेगा, यहाँ से इमेज कहाँ पे बनेगा, फोर्टी एट सेंटीमीटर पे। तो बताओ यहाँ से वो डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, यहाँ से अगर मेजर करें हम चल के, मतलब एक्चुअल में डिस्टेंस पूछा है, यहाँ से दिखेगा ये कहाँ देगा वो नहीं, डिस्टेंस क्या होगा, तो डिस्टेंस ये पचास और अड़तालीस, नाइन्टी एट सेंटीमीटर तुम्हारा आंसर। सर नहीं समझ में आया, फिर से समझाता हूँ। सबसे पहली बात, यहाँ मैंने पानी फिल कर दिया और यहाँ पे ऑब्जेक्ट रख दिया और मिरर तो मैंने एयर में रखा है, तो पूछा है कि मिरर से कितने डिस्टेंस पर तुम्हारा इमेज बनेगा, बताओ मिरर से बताओ कितने डिस्टेंस पर तुम्हारा इमेज बनेगा, इमेज डिस्टेंस बताओ। तो मिरर से जो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस होगा, अगर पानी नहीं होता तो मिरर से ऑब्जेक्ट डिस्टेंस होती तुम्हारी पचास, लेकिन पानी होने की वजह से एयर की तो एक्चुअल दिखाई देगी, ये वाली एपरेंट दिखाई देगी, ये वाली क्या दिखाई देगी, एपरेंट दिखाई देगी। मेन इंपॉर्टेंट यही, मेन इंपॉर्टेंट यही बात, मेन इंपॉर्टेंट यही बात है। नेक्स्ट इज क्रिटिकल एंगल से पहले ये समझ लेते हैं कि मान लो यहाँ पे कोई एक ग्लास है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है म्यू और थिकनेस है टी। थिकनेस क्या है बेटा, टी है। यहाँ से कोई रे आ रहा था ऐसे, कन्वर्जिंग रे है, जब यहाँ पे आया तो ये नॉर्मल के थोड़ा पास जाएगा, यहाँ पहुंचेगा, फिर ये नॉर्मल से दूर जाएगा और यहाँ पे इमेज करना। अगर ये नहीं होता ग्लास तो यहाँ आता इमेज, लेकिन ये दूर चला जाएगा। इमेज कहाँ शिफ्ट होगा आपका, थोड़ा सा दूर शिफ्ट होगा। कितना दूर शिफ्ट होगा, तो शिफ्ट बराबर होगा T into one minus one. लेकिन मान लो यहाँ पे ऑब्जेक्ट एक्चुअल में रखा है, तुम यहाँ से देख रहे हो, तुमको ये पास दिखाई देगा या दूर दिखाई देगा? ये तुमको पास दिखाई देगा अगर यहाँ पे ऑब्जर्वर है तो। कितना पास दिखाई देगा? अगर ये टी है और ये म्यू है, ये टी है और ये म्यू है, तो होगा क्या, यहाँ से एक इंसिडेंट रे ऐसे आ जाएगी, वो सीधे निकल जाएगा, और एक जो ऐसे जाएगा वो नॉर्मल के पास आएगा थोड़ा सा, और फिर थोड़ा नॉर्मल से दूर जाएगा। तो जो इमेज है वो कहीं यहीं से आता हुआ दिखाई, मतलब इमेज आपको यही दिखाई देगा। इमेज थोड़ा पास चला जाएगा, इमेज क्या होगा, थोड़ा सा पास आ जाएगा। कितना पास आया, शिफ्ट होता है बेटा T into one minus one upon mu. इससे सवाल अभी तक नहीं है, लेकिन थोड़ा सा इसको ध्यान रखेंगे, अच्छी बात है। तो यहाँ पे कन्वर्ज होना था एक्चुअल में, लेकिन दूर चला जाएगा, यहाँ पे क्या होगा, पास आ जाएगा। है ना? तो याद कैसे रखोगे, तो जब आ रहा होता है तो दूर चला जाता है, जब जा रहा होता है तो पास आ जाता है। ठीक है भाई। अब है main critical angle. Critical angle हमेशा डेंसर से रेयरर जब लाइट जाती है तभी डिफाइन होता है। Light must be travel from, ये पूरा है देखो क्या लिखा है, light must be travel from denser to denser to rarer medium, light must be travel from denser to rarer medium. तो एक एंगल ऐसा आता है जहां पे लाइट क्रिटिकली वो, अ, एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन 90 डिग्री हो जाता है, उसको हम कहते हैं क्रिटिकल एंगल। अगर आपका इंसिडेंट रे, अगर आपका इंसिडेंट रे कोई भी आई इस आईसी से छोटा होगा तो देयर इज नो, मतलब कंसेप्चुअली तो समझ लो जो कहना चाह रहा हूं, there is, there is no reflection, यहां पे रिफ्लेक्शन नहीं होगा, there is, there is no reflection, there is no reflection, only refraction, only refraction, सिर्फ और सिर्फ रिफ्रैक्शन ही होंगे, कोई रिफ्लेक्शन जैसी चीज नहीं होगी। सर क्यों? क्योंकि ये क्रिटिकल एंगल है, आईसी है, और आईसी से एंगल ऑफ इंसिडेंट मैंने नॉर्मल आई कम रखी है, तो कम रखोगे, आई कम होगा तो आर भी कम होगा, आर कम होगा तो 90 से कम होगा, रे तो रिफ्रैक्ट होगी, ये तो कंसेप्ट है। अच्छा, आई एंगल ऑफ इंसिडेंट अगर आईसी के जस्ट बराबर है तो इसको बोलते हैं just TIR, total internal reflection, just TIR, just TIR, just. तो इस केस में एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन 90 डिग्री होता है, ना तो पहले मीडियम में आता है, ना तो रिफ्रैक्शन होता है, ना रिफ्लेक्शन होता है, पैरेलल चला जाता है। और अगर आई तुम्हारा ज्यादा है आईसी से तब आता है टीआईआर, तब होता है total internal reflection, total internal reflection. हम बात इसकी करेंगे, जस्ट टीआईआर, क्रिटिकल कंडीशन। तो क्रिटिकल कंडीशन की बात करेंगे, वहां पे जब आईसी होगा, क्रिटिकल कंडीशन होगा तो आर 90 होगा, तो देखो साइन आईसी बटा साइन 91 लिखने की कहां जरूरत है, बराबर म्यू टू, इसका म्यू ऑफ रेयरर बटा म्यू ऑफ डेंसर, जहां से आया है लाइट, जहां जा रहा है उसका कम होगा, जहां से निकला है वो ज्यादा होगा, तो ये साइन आईसी आ जाएगा बेटा mu R by mu D. इसको ऐसे भी याद रख सकते हैं, जब मुझे मान लो कि हमें नहीं समझ में आ रहा है कि हम किसका कौन से मीडियम का लें, तो हम हमेशा देखो साइन थीटा एक से कम आता है, और एक से कम तभी आएगा जब ये वैल्यू एक से कम होगी, तो ऊपर कम वाला नीचे ज्यादा वाला। तो एक तरीका बताया याद करने का, साइन आईसी म्यू कम बटा म्यू ज्यादा, साइन आईसी म्यू कम बटा म्यू ज्यादा। वाटर एयर मीडियम के क्रिटिकल एंगल होती है 49 डिग्री, याद रहे तो अच्छी बात है। और ग्लास एयर के लिए होता है क्रिटिकल एंगल 42 degree. Glass air medium के लिए क्रिटिकल एंगल होता है 42 डिग्री। ठीक है बेटा, समझ आया। अब है radius of visibility. Radius of visibility में ज्यादा चर्चा नहीं करेंगे, मैंने पढ़ाया हुआ है, फॉर्मूला आपको याद ही रखना पड़ेगा कि मान लो यहाँ पे वाटर फील्डेड है या कोई भी लिक्विड फील्डेड है जो म्यू रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का है, क्या है बेटा, म्यू रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का है। यहाँ पे कोई ऑब्जेक्ट रख दिया, ये लाइट अगर सीधा जा रही है तो सीधा ही निकल जाएगी, और अगर ये लाइट किसी क्रिटिकल एंगल में फॉल करती है तो पैरेलल निकल जाती है, ठीक है। इससे बाद अगर एंगल ऑफ इंसिडेंट आता है, मतलब इससे बाद ये नॉर्मल से एंगल ज्यादा ही होगा, तब ये टी आई आर हो जाएगा। तो टी आई आर हो जाएगा तो दूसरे मीडियम में लाइट जाएगी नहीं, नहीं तो दिखाई नहीं देगा, तो दिखाई जस्ट क्रिटिकल एंगल तक ही देता है। तो अगर एच डेप्थ तक यहाँ पे कोई ऑब्जेक्ट रखा है तो कितने रेडियस तक लाइट रिफ्रैक्ट होगी और बाहर जाएगी, वो रेडियस को कहते हैं रेडियस ऑफ विजिबिलिटी। लाइट बाहर जाएगी रिफ्रैक्टेड तभी तो दिखेगा। तो आर की वैल्यू होती है एच बटा root under mu square minus one. Direct सवाल आता है, डायरेक्ट क्वेश्चन आता है, इस पे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है, डायरेक्ट एकदम डायरेक्ट, मतलब डायरेक्ट सवाल आता है। करके देखो, यह है डायरेक्ट सवाल। The small bulb is placed at the bottom of the tank containing the water to the depth root seven meter, मतलब एच आ गया root seven. The refractive index of the water is four by three. The area of the surface of the water through the which light from the bulb can emerge out is x pi meter square, then value of x is. सबसे पहले रेडियस ऑफ विजिबिलिटी हो जाएगा रूट सेवन बटा रूट अंडर म्यू स्क्वायर, मतलब सोलह बटा नौ माइनस वन। यहाँ पे आएगा रूट सेवन बटा रूट अंडर सोलह माइनस रूट अंडर सोलह बटा नौ माइनस वन का एलसीएम लोगे तो ये हो गए सिक्सटीन माइनस नाइन, ये हो गया आपका root seven divided by root seven divided by सोलह में से नौ गया तो क्या आएगा सर? <clears throat> सोलह में से नौ आ गया तो सर सात बचेगा, हाँ सात, root seven by nine, root seven से रूट सेवन कट गया, रूट नाइन मतलब एक बटा तीन से बचेगा ना, ये तीन ऊपर चला गया, तीन, तो रेडियस तीन मीटर आ गया। एरिया सर्कुलर फॉर्म है, एरिया होगा पाई आर स्क्वायर, तो पाई तीन का होल स्क्वायर नौ मीटर, नाइन पाई मीटर। यहाँ पे एक्स पाई बोला है तो एक्स की वैल्यू आपकी भाई बहुत इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट बताया है, ईमानदारी से याद रखिएगा। शिफ्ट बता दिया, इमेज फॉर्मेशन बता दिया, वेलोसिटी भी बताएंगे। एक सवाल कर लीजिए, speed of the light in a medium A and medium B. अच्छा, क्रिटिकल एंगल का भी फॉर्मूला को तीन टर्म्स में आप लिख सकते हैं। हाँ देखिए बताता हूँ आपको, मैं तीन टर्म्स में लिख सकते हैं। क्या? तो क्रिटिकल एंगल आपने यहाँ पे पढ़ा साइन आईसी बराबर, क्रिटिकल एंगल पढ़ा साइन आईसी बराबर वन अपॉन म्यू पढ़ा। हाँ सर, ये म्यू किसका है? डेंसर मीडियम का, जहां से लाइट चल के दूसरे मीडियम जा रही है उसकी म्यू है, ठीक है। या कह सकते हो, अरे यार कब हो रही है बहुत, यहाँ पे कह सकते हो आप, यहाँ पे कह सकते हो, क्या कह सकते हो, आ, ऐसे बोल देता हूँ, जिस मीडियम में लाइट पहले आई उसको म्यू वन बोल देता हूँ, तो ये म्यू वन, और जिस मीडियम में जाने वाली थी, रिफ्रैक्ट होने वाली थी लेकिन हुआ नहीं क्रिटिकल एंगल की वजह से, रेयरर मीडियम की म्यू टू बोल दिया, ठीक। तो, तो क्रिटिकल एंगल का जो फॉर्मूला होगा, mu two by mu one को हम लिख सकते हैं V one by V two और lambda one by lambda two, मतलब वेवलेंथ के टर्म्स में क्रिटिकल एंगल, वेलोसिटी के टर्म्स में क्रिटिकल एंगल। और इसमें सवाल पूछते हैं ये सवाल पूछते हैं, कैसे पूछते हैं जरा देखना, कैसे पूछते हैं, शायद उसी पे सवाल था क्या ये, देखो तो क्या है, the speed of light in medium A and medium B are इतना एंड इतना, then ray of light enters from the medium B to A containing incident of the theta, then ray suffer total internal reflection, then sin theta is critical angle पूछा। अब सर तो चमक गए सर, म्यू वन म्यू टू ज्यादा बटा कम कर दिया था, लेकिन वेलोसिटी भी ज्यादा बटा कम ही करेंगे। नीचे डेंसर मीडियम की आती थी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, हाँ, ऊपर रेयरर की आती थी, हाँ, लेकिन वेलोसिटी में फिर उल्टा इनवर्स है, डैश साला वेलोसिटी हो, वेवलेंथ हो या कुछ भी हो, साइन थीटा से कम आती है। वेलोसिटी के रेशियो में लिखो तो कम बटा ज्यादा ही लिखोगे। ये दो है, ये डेढ़ है, तो डेढ़ ऊपर आएगा, three by two into ten to the power ten, और ये होगा two into ten to the power ten. ये कटेगा, ये दो नीचे आएगा तो तीन बटा चार आएगा। अलग बोलो एकदम चमका कि नहीं, और एकदम ही एक्सट्रीम हैप्पीनेस की अनुभूति हुई। और एक बार पीछे के फील दिला दो फॉर्मूले से, फॉर्मूले से फील दिला दो। देखो ये डेंसर है, हाँ, तो डेंसर मीडियम की स्पीड ये होगी, उल्टा है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की स्पीड, हाँ तो कम ही हुआ ना। Refractive index sine critical angle rarer बटा डेंसर की, डेंसर की रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज्यादा है, डेंसर की रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज्यादा है, उसमें स्पीड ऑफ लाइट और रेयरर में स्पीड ऑफ लाइट, रेयरर में ज्यादा होता है, ये कम होता है। बोलो हाँ कि ना, और मजा आ गया लोग। और क्या बात कर रहा था तुम। अब नेक्स्ट है velocity in a refraction, velocity in a refraction. तो देखो object is moving parallel to the boundary, तो पैरेलल टू द बाउंड्री में बड़ा इजी हो जाता है। जैसे मान लो इसकी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है कुछ म्यू टू, इसकी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है म्यू वन है, कुछ भी है, ये तुम्हारा इसमें ऑब्जेक्ट है तो म्यू ऑब्जेक्ट बोल देते हैं और इसको म्यू ऑब्जर्वर बोल देते हैं। अब मान लो कोई ऑब्जेक्ट है और ये ऐसे चल रहा है, वेलोसिटी ऑब्जर्वर बाउंड्री के पैरेलल, तो यहां से अगर आप देख रहे हो ऑब्जर्वर हो आप, तो आपको इमेज कहीं यहाँ बनता हुआ दिखाई देगा, वो भी बाउंड्री के पैरेलल जाएगा। एग्जैक्टली वेलोसिटी ऑफ इमेज बराबर वेलोसिटी ऑफ ऑब्जेक्ट होगा, सीधा कॉपी होगा, कोई बकवास नहीं। वेलोसिटी ऑफ इमेज बराबर वेलोसिटी ऑफ ऑब्जेक्ट, सीधा है, ये एक गलती से लिखा है। वेलोसिटी ऑफ इमेज बराबर velocity of object, that's it, simple and sweet. ये क्या है, ये velocity of image with respect to object. तो भाई दोनों सेम डायरेक्शन में सेम स्पीड से चल रहे हैं, सेम डायरेक्शन में सेम स्पीड से चल रहे हैं। जब दोनों ही सेम डायरेक्शन में सेम स्पीड से चल रहा है तो velocity of image with respect to object क्या होगा, zero. Object is moving perpendicular to the boundary, मतलब बाउंड्री की तरफ या बाउंड्री से दूर ऐसे चल रहा है। तो इस केस में क्या होगा, वेलोसिटी ऑफ इमेज बटा जहां पे ऑब्जर्वर है उसकी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, म्यू ऑफ ऑब्जर्वर बराबर velocity of object divided by mu जहां पे ऑब्जेक्ट रखा है उसकी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, दैट्स इट। अरे तो अपरेंट डेप्थ में भी यही लिखा था, तो यहाँ भी यही आएगा, अलग नहीं आएगा, यहाँ भी यही आएगा, अलग नहीं आएगा। क्लियर है, यहाँ भी यही आएगा। अब है रिफ्रैक्शन थ्रू कर्व्ड सरफेस।
तो ये है मान ले कर्व्ड सरफेस। अब कैसा कर्व्ड सरफेस है, कॉन्वेक्स या कॉन्केव? तो ये ना तो कॉन्वेक्स है ना ही कॉन्केव है, डिपेंड करता है ऑब्जेक्ट आपने कहाँ रखा है। अगर मान ले मैंने ऑब्जेक्ट यहाँ रखा है तो ये कॉन्केव रिफ्रैक्टिंग सरफेस होगा, इसका रेडियस ऑफ कर्वेचर निगेटिव आएगा। और सेम ही तरीके से ऐसे रखा है लेकिन ऑब्जेक्ट मैंने यहाँ रखा है, अगर आप ऑब्जेक्ट यहाँ रखते हो तो इंसिडेंट रे ऐसे आएगा, यहाँ से जाके इंसिडेंट रे की तरफ जाओगे, मतलब इंसिडेंट रे का अपोजिट जाओगे तो यू तो निगेटिव आएगा, यू निगेटिव आएगा, लेकिन रेट सेंटर ऑफ कर्वेचर यहाँ होगा तो आर आपका क्या होगा, पॉजिटिव, क्योंकि इंसिडेंट यहाँ पोल से इंसिडेंट रे ऐसे जा रहा है तो सेंटर ऑफ कर्वेचर तो आगे है, तो मेजर करने के लिए आगे आओगे तो आर पॉजिटिव होगा, इसका आर क्या होगा, निगेटिव होगा। तो ये कॉन्केव रिफ्रैक्टिंग सरफेस है। क्या है, concave refracting refracting surface, concave refracting surface. और ये क्या है, Convex refracting surface, convex refracting surface. और ये क्या है, कॉन्केव रिफ्रैक्टिंग सरफेस। इसमें ऑब्जेक्ट इमेज डिस्टेंस NEET में बहुत रेयर सवाल आते हैं, लेकिन अगर आ गए तो कैसे करना है ध्यान से देखिएगा। हम कहते हैं मान लीजिए ऑब्जेक्ट रखा है तो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस यू निगेटिव आएगा इसका, कहीं सेंटर ऑफ कर्वेचर इधर है तो आर भी निगेटिव आएगा, लिख दिया है, ठीक है। हम कहते हैं कि mu of refracted ray image बनाता है, तो रिफ्रैक्टेड रे जहां चल रहा है उसकी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, रिफ्रैक्टेड रे जहां जिस मीडियम में जाएगा उसकी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बटा image distance minus <clears throat> mu of incident ray object का आता है तो म्यू आई आर बटा object distance is equal to mu R R minus mu I R बटा आर. अब रियल ऑब्जेक्ट कहीं है, रियल ऑब्जेक्ट है तो यू तो निगेटिव आएगा, साइन के साथ यू को निगेटिव पुट करना, और कॉन्केव रिफ्रैक्टिंग सरफेस है तो आर निगेटिव, और कॉन्वेक्स रिफ्रैक्टिंग सरफेस है तो आर पॉजिटिव। ऑब्जेक्ट जिस मीडियम में रहेगा वहीं से इंसिडेंट रे जाएगा, तो ऑब्जेक्ट जिस मीडियम में वो है उसकी refractive index mu I R mu I R. और उसके बाद दूसरे मीडियम, जो देखो जिस मीडियम में ऑब्जेक्ट है उसी में इंसिडेंट रे आएगा, भाई ऑब्जेक्ट से तो इंसिडेंट रे चलेगा, तो जिस मीडियम में ऑब्जेक्ट है उसी मीडियम में इंसिडेंट रे चलेगा, तो वो इंसिडेंट रे की रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हो गई। हाँ, तो सर म्यू आर आर क्या लेंगे, दूसरा जो बचा उस रिफ्रैक्ट मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, तो दूसरा कौन, अबे दो ही है ना। <laughs> तो जिस मीडियम में ऑब्जेक्ट है उसका तो ये हो गया, और दूसरा जो भी बचेगा, अब साला आर आर लिखने का जो बचेगा उसको ये लिख दे। तो सवाल कराओ, ले सवाल, ये ले सवाल, देख सवाल बढ़िया से। Two transparent media having refractive index 1 and 3 by 2 are separated by the spherical refracting surface of radius of curvature 30 centimeter. Spherical refracting surface नहीं बोला ना, कॉन्केव रिफ्रैक्टिंग सरफेस या कॉन्केव हमें नहीं पता, कर वो बोला है स्फेरिकल।
Centre of curvature of the surface is towards the denser medium. Centre of curvature denser medium है, तो एक है थ्री बाई टू जो डेढ़ हो गया, तो डेंसर मीडियम में तुम्हारा सेंटर ऑफ कर्वेचर है, इधर हो गया रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वन, इधर हो गया थ्री बाई टू, ठीक है भाई। Towards denser medium and point object is placed on the principal axis in a rarer medium. वाह बेटा वाह, मौज कर देली, मौज कर देली, मौज कर देली रे बेटा, मौज कर देली। डेंसर मीडियम जहां पे है वहां पे ऑब्जेक्ट है। अब देखो ये सवाल में कितना अच्छे से लिख दिया। आपको ऐसे समझने थे ना कि सर ऐसे सवाल में कंफ्यूजन होते हैं, तो लीजिए ना भाई, कंफ्यूजन पूरे खत्म हो गए। Two transparent media having refractive index one and three by two, one and three by two are separated by the spherical refracting surface of radius of curvature 30 centimeter. The center of curvature of the surface is towards the denser medium. Center of curvature, अबे जिधर झुका होगा, कर्व्ड होगा तो सेंटर होगा, इस स्फीयर का सेंटर साला उधर थोड़ी ना जाएगा, डेंसर मीडियम इधर रेयरर मीडियम, और यहाँ पे ऑब्जेक्ट रखा तो ऐसे इंसिडेंट रहेगा, तो ये कॉन्वेक्स हो गया, और इंसिडेंट रे के डायरेक्शन में जाकर सेंटर ऑफ कर्वेचर मेजर करोगे तो तुम्हारा आर पॉजिटिव आएगा जो भी आएगा, और यू तो इधर निगेटिव आएगा ही। इसमें रेयर मीडियम ऐसा डिस्टेंस पंद्रह सेंटीमीटर, तो यू आ गया तुम्हारा माइनस पंद्रह, मजा आ गया देख अभी यू आ गया माइनस पंद्रह। Pole of the surface, the distance of the image from the pole, radius of curvature thirty, R thirty होगा। देखो ऑब्जेक्ट जहाँ के पे है वो इंसिडेंट रे वाला आ गया, तो ये इंसिडेंट रे हो गया, other refracted, refracted three by two, three by two बटा वी माइनस वन बटा माइनस पंद्रह बराबर three by two minus one divided by R तुम्हारा पॉजिटिव है तीस आएगा, ठीक है। बस प्लस माइनस, ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, three divided by two भी माइनस माइनस प्लस हो गया, फिर उसको उधर ले जाओ तो माइनस एक बटा पंद्रह, ठीक है। थ्री बाई टू में से एक जाएगा बोल, तो सर थ्री बाई टू में से एक जाएगा, हाफ होगा तो वन अपॉन सिक्सटी, ये ऐसे आएगा। सिक्सटी एलसीएम ले लो, सिक्सटी पंद्रह चौका साठ मतलब माइनस चार, हम्म पंद्रह चौका साठ मतलब माइनस चार, पंद्रह चौका साठ माइनस चार प्लस वन, तो three divided by two V is equal to minus तीन बटा बीस, माइनस चार में से एक जाएगा तो माइनस तीन बचेगा, माइनस तीन बटा बीस, और माइनस तीन से माइनस, ये तीन से तीन कटेगा तो v बराबर आ जाएगा तुम्हारा बीस, ये दो से बीस काटोगे दस, दस आ रहा है यार, दस आ रहा है, कुछ गलत किया है कि दस आ रहा है, आंसर है बीस कैसे हो गया? ओ भाई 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 मैं, मैं चमन चोमू हूं एकदम। ये थ्री बाई टू भी, हाँ sir three by two V is equal to minus चार में से एक गया तो माइनस तीन बटा साठ है, ये तीन से तीन कटेगा, दो से साठ को काटोगे तो बीस, दो से साठ को काटोगे तो तीस आएगा, तो v बराबर माइनस थर्टी सही तो है, वो मैग्नीट्यूड लिखा था आंसर। बता अब बता, बोल, इजी है, कर लेगा। अगर इधर ऑब्जेक्ट रहता तो आर हम निगेटिव लेते, जिधर ऑब्जेक्ट है उससे इंसिडेंट ऐसे जाएगा, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस ऐसे मेजर करोगे। और वैसे भी कॉन्वेक्स के लिए फोकल लेंथ और रेडियस ऑफ कर्वेचर पॉजिटिव ही आते हैं। क्लियर है क्या ये बात, समझ में आया? OPTICAL फाइबर में बहुत आसानी से मैं चीजें समझाता हूं। OPTICAL फाइबर में एक होता है कोर जिसकी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज्यादा होती है, और बाहर में होता है क्लैडिंग जिसकी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम होती है। एन वन ज्यादा होगा और एन टू कम होगा। ये है उसका प्रिंसिपल एक्सिस, ये उसका प्रिंसिपल एक्सिस। यहां पे अगर लाइट किसी एंगल पे आया है आई पे, तो आई कितनी होनी चाहिए? तो देखो जितना आई, सुनना थोड़ा, जितना आई कम होगा उतना ही आर कम होगा, और जितना आर कम होगा उतना ये ज्यादा होगा, और ये एंगल ज्यादा होगा तो ऐसे टी आई आर कराना आसान होगा। अगर आई को मैं बहुत ज्यादा रखूंगा तो ऑब्वियस सी बात इसके प्रोपोर्शन में आर ज्यादा होगा, आर ज्यादा होगा तो ये यहाँ पे एंगल ऑफ इंसिडेंट कम होगा, एंगल ऑफ इंसिडेंट कम होगा तो हो सकता है रिफ्रैक्शन हो जाए, टी आई आर ना हो। ये जो है optical fibre based on total internal reflection. तो angle at which ray must be incident तो इट्स ट्रांसफॉर्मेशन गेट ट्रांसमिटेड। उसके लिए ये जो आई होनी चाहिए ना, वो इस आई की वैल्यू बराबर या कम होनी चाहिए sine inverse root under N one का whole square minus N two का होल स्क्वायर होता है। एन वन क्या है? जिसका वैल्यू ज्यादा होगा वो ज्यादा। यहाँ कैसे डिफाइन है, यहाँ तो कोई रेशियो नहीं है, साला रूट के अंदर ना निगेटिव नहीं आनी चाहिए। तो ऑब्वियस सी बात है कि ये ज्यादा होगा ये कम होगा, अगर ये ज्यादा हो जाएगा रूट के अंदर निगेटिव आ जाएगा, फॉर्मूला गलत है, ठीक है। <laughs> एन वन का whole square minus N two का होल स्क्वायर, ये साइन है। ये आई यहाँ पे, यहाँ पे एंगल ऑफ इंसिडेंट नहीं है, OPTICAL फाइबर के अंदर उसके एक्सिस से कितने एंगल पे गया है वो है, और उसकी वैल्यू जो होनी चाहिए वो आई की वैल्यू बराबर sine inverse root under N one minus N two का होल स्क्वायर होना चाहिए या कम होना चाहिए। ज्यादा होने से गड़बड़ हो, ज्यादा होने से गड़बड़ हो, कम होनी चाहिए, ज्यादा नहीं, बात समझिए, ज्यादा नहीं कम होनी चाहिए, होनी चाहिए, कम होनी चाहिए। अब आते हैं बेटा लेंस पे। लेंस मेकर फॉर्मूला क्या है भाई साहब? लेंस से सवाल भी आते हैं, खूब आते हैं, भर के आते हैं। लेंस मेकर फॉर्मूला क्या है? लेंस मेकर फॉर्मूला समझिएगा थोड़ा अच्छे से कि इसमें हम कहते हैं कि one upon V minus one upon U, one upon V minus one upon U is equal to होता है वन अपॉन फोकल लेंथ। सर ये तो प्लस था, मिरर में प्लस आता है, यहां पे बेटा क्या आता है, माइनस आता है, और इस फॉर्मूले में माइनस है, पूरा ये सेट ऑफ फॉर्मूला ये है। अब इसको जब यूज करेंगे ना तो प्रॉपर साइन कन्वेंशन के साथ यूज करेंगे, प्रॉपर साइन कन्वेंशन। इसको जब आप यूज करेंगे तो विथ प्रॉपर साइन कन्वेंशन के साथ आप यूज करेंगे, तो समझ में आएगा, प्रॉपर साइन कन्वेंशन के साथ यूज करेंगे। One upon V minus one upon U is equal to one upon F, one upon V minus one upon U is equal to one upon F, ये होता है आपका फॉर्मूला।
सर यहाँ पे क्या है, यहाँ पे तो कुछ और है। सर कैसे और है, one upon V minus one upon U यहाँ भी है, इज इक्वल टू यहाँ वन अपॉन एफ है, यहाँ तो बहुत बड़ी चीज है। तो एक्चुअल में लेंस के फोकल लेंथ का फॉर्मूला हो गया ये, दोनों इक्वेशन को कंपेयर करेंगे तो वन अपॉन एफ बराबर दिस, मतलब म्यू एल बटा mu M minus one, one upon R one minus one upon R two. Lens के एक्चुअल में फोकल लेंथ का जो फॉर्मूला होता है, लेंस के एक्चुअल में फोकल लेंथ का जो फॉर्मूला होता है वो है भाई साहब, वो है भाई साहब ये लेंस के फोकल लेंथ का जो फॉर्मूला होता है वो है ये one upon F is equal to mu L बटा mu M minus one, one upon R one minus one upon R two. यहां पे बेटा ध्यान से अगर आप सोचे तो लेंस की refractive index with respect to medium minus one, one upon R one minus one upon R two. कई बार फॉर्मूला ऐसा भी लिखा होता है one upon F is equal to mu minus one, one upon R one minus one upon R two, जहां पे आपका जो लेंस है वो प्लेस्ड इन अ एयर होता है, लेंस इन एयर, तो एयर में रिफ्रैक्टिव इंडेक्स उसकी वन हो गई। अगर वाटर होती तो लेंस को वाटर में रखेंगे तो लेंस की रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बटा वाटर की रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। ये आता है फॉर्मूला। ये आर वन क्या है, पहले कर्व सरफेस की रेडियस ऑफ कर्वेचर, दूसरे कर्व सरफेस की रेडियस ऑफ कर्वेचर। वो कैसे मेजर करते हैं, इंसिडेंट रे के डायरेक्शन में। जैसे ये तुम्हारा आ गया कॉन्वेक्स लेंस, इसको बोलते हैं बाई कॉन्वेक्स लेंस। को क्या बोलते हैं बोलो, बाई कॉन्वेक्स लेंस, इसको बाई कॉन्वेक्स लेंस बोलते हैं। ये हो गई आपकी प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस, ये हो गई आपकी बाई कॉन्केव लेंस, और ये हो गई आपकी प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस, ये हो गई आपकी प्लेनो। मोटा मोटा यही होता है। अब इसमें मान लो तुम ऑब्जेक्ट यहां रखोगे नहीं तो इधर रखोगे, अगर ऑब्जेक्ट इधर रखोगे तो पहले जिस सरफेस पे आके लाइट फॉल किया उस कर्व्ड सरफेस की जो रेडियस ऑफ कर्वेचर होगी वो आर वन होगी, पहले सरफेस की रेडियस ऑफ कर्वेचर, दूसरे की आर टू होगी। ठीक है सर। तो इसके लिए पर्टिकुलरली अगर तुम देखोगे तो यहां से तुम जाके R one R two measure करने वाले हो, और यहां से आर वन किधर मेजर करोगे, आगे, और इंसिडेंट रे मान लो ऑब्जेक्ट है तो इंसिडेंट रे किधर गया, आगे, और तुम आगे जाके मेजर करोगे तो आर वन आएगा पॉजिटिव, और यहां से आर टू मेजर करोगे, अरे इसके रेडियस ऑफ कर्वेचर सरफेस से सेंटर की डिस्टेंस, तो यहां से आर टू मेजर करोगे किधर आके, पीछे, इंसिडेंट का अपोजिट अपोजिट आएगा तो आर टू माइनस। तो ये माइक्रोस्कोपिक लेवल में जाके देखें कि बाई कॉन्वेक्स लेंस के लिए पहला सर पहला आर वन किसको बोलोगे, पहले सरफेस पे जो इंसिडेंट रे जाएगा, जिस सरफेस पे इंसिडेंट रह गया पहले सरफेस से इंटरेक्ट किया इंसिडेंट रे उसको आर वन बोलेंगे। सर यहां पे करोगे तो देखो ये ऑब्जेक्ट है मान ले, ये इंसिडेंट रे आया तो ये सरफेस तुम्हारा पहला होगा, इसका रेडियस ऑफ कर्वेचर इनफाइनाइट क्योंकि प्लेन मिरर है, प्लेन सरफेस का रेडियस ऑफ कर्वेचर इनफाइनाइट, और इसका क्या होगा, इंसिडेंट का अपोजिट अपोजिट जाओगे आर टू निगेटिव।
यहां पे देखो, ये अगर ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट इंसिडेंट रे ऐसे आएगा, तुम इधर जाके मेजर करोगे आर वन निगेटिव और R two positive. R two positive क्यों? इसका रेडियस कर्वेचर आगे होगा और इंसिडेंट रे ऐसे जा रहा, आगे देखोगे आर टू पॉजिटिव। ये कहानी है, ठीक है। अब यहाँ पे फोकल लेंथ निकालो, एग्जैक्टली बाई कॉन्वेक्स लेंस का फोकल लेंथ निकालोगे तो एफ बराबर, अगर हम एयर मीडियम में माने तो लेंस की refract sorry one upon F आती है, वन अपॉन एफ बराबर म्यू लेंस का जो भी होगा ये mu, mu okay minus one, तो फॉर्मूले का ही है, mu of lens minus one. देखो म्यू बटा mu L minus one, mu L बटा म्यू एम माइनस वन, तो एयर को वन ले लूंगा तो mu minus one, R one मान लीजिए। अच्छा बाई कॉन्वेक्स लेंस तभी बोलोगे जब दोनों की वैल्यू आर वन आर टू बराबर होगी, अलग भी हो सकती है लेकिन मान लो बराबर है, बाई कॉन्वेक्स लेंस है तो बराबर होगी, डबल कॉन्वेक्स लेंस है तो बराबर होगी। आर वन की वैल्यू हम आर मानते हैं तो प्लस आर आएगी क्योंकि आर वन पॉजिटिव है, minus R positive one upon R minus फॉर्मूले का है, फिर आर टू क्या है माइनस आर, तो ये जब माइनस आर लिखोगे तो ये आ जाएगा आपका प्लस, ठीक है sir. One upon R, one upon R क्या होगा टू बाई आर, तो टू बाई आर, इसको उल्टा करोगे तो टू बाई आर है, आर बटा आर बटा टू म्यू माइनस वन, ये है फोकल लेंथ। क्यों उल्टा किया? क्योंकि वन अपॉन एफ था इधर, तो एफ इज इक्वल टू आ गया, डायमेंशन देखो डिस्टेंस बराबर डिस्टेंस, ए बराबर आर बटा म्यू माइनस वन, और जितना इसका फोकल लेंथ होता है उससे डबल आता है प्लेनो कॉन्वेक्स का। तो फोकल लेंथ डबल क्यों? क्योंकि आधा है, फोकल लेंथ बड़ा होना मतलब खराब लेंस होना, फोकल लेंथ डबल हो गया ना तो मतलब आधा लेंस हुआ वो, तो इसके कंपेरिजन का फोकल लेंथ डबल होता है। डबल डबल मतलब इसको दो से गुना कर दो, इसमें दो से गुना करोगे तो दो ऊपर दो नीचे कट जाएगा, आर बटा म्यू माइनस वन ड्राइव करके भी देख सकते हो सर, कैसे ड्राइव कर दो सर, छोड़ो हटाओ। तो आर वन की वैल्यू इन्फाइनाइट, इसको इन्फाइनाइट रखोगे, वन अपॉन इन्फाइनाइट क्या होगा जीरो, तो ये जीरो हो गया, ये निगेटिव था तो माइनस माइनस प्लस, तो म्यू माइनस वन बटा आर आया, वन अपॉन एफ होगा म्यू माइनस वन बटा आर, उल्टा करोगे आर बटा म्यू माइनस वन, ड्राइव हो गया। और बाई कॉन्वेक्स लेंस और प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस का फोकल लेंथ क्या रहता है? पॉजिटिव रहता है। फोकल लेंथ क्या रहता है बेटा? बाई कॉन्वेक्स लेंस या डबल कॉन्वेक्स लेंस का फोकल लेंथ पॉजिटिव रहता है। इन दोनों की फोकल लेंथ निगेटिव आती है, कॉन्केव लेंस की फोकल लेंथ निगेटिव आती है। इसमें इसका फोकल लेंथ होगा एफ बराबर माइनस आर बटा टू म्यू माइनस वन, और इसका फोकल लेंथ होगा इससे डबल माइनस आर बटा म्यू माइनस वन। ये आता है भाई साहब, ये आता है भाई साहब। अगर ग्लास लेंस है, जो मैंने आपको पहले भी सिखाया था, अगर ग्लास लेंस है बेटा, ग्लास लेंस है जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है थ्री बाई टू, तो आर बराबर by for plano convex, sorry for bi convex, bi convex lens, अगर बाई कॉन्वेक्स लेंस के लिए मैं देखूं, किसके लिए देखूं भाई साहब? बाई कॉन्वेक्स लेंस के लिए देखूं, तो बाई कॉन्वेक्स लेंस के लिए फोकल लेंथ होगा एफ बराबर आर बटा आर बटा two mu of lens three by two minus one, ठीक है ना। Glass lens in air, water में नहीं रखा भाई, एयर में रखा है, ग्लास लेंस इन एयर। तो एफ बराबर आर बटा two into mu minus one, तो ये हो जाएगा R divided by two, three by two में से एक जाएगा हाफ, तो टू से टू कैंसिल हो गया आर, मतलब फोकल लेंथ आर के बराबर होता है बाई कॉन्वेक्स लेंस या बाई कॉन्केव लेंस, अगर ग्लास लेंस हुआ तो। और that glass lens in water रख देंगे, वाटर रख देंगे तो एक्चुअल में focal length four times of radius of curvature होगा वाटर के अंदर। ग्लास लेंस अगर वाटर के अंदर रखें तो चार गुना हो जाता है। अगर कोई ग्लास लेंस का एयर में फोकल लेंथ है दस सेंटीमीटर तो वाटर में चार चालीस सेंटीमीटर हो जाएगा। मिरर का फोकल लेंथ मीडियम पे डिपेंड नहीं करता, लेकिन लेंस का फोकल लेंथ मीडियम पे डिपेंड करता है। लेंस का फोकल लेंथ मीडियम पे डिपेंड करता है। ये लेंस। <clears throat> अब लेंस में बेटा ना सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है तुम्हारा कौन कैसा लेंस है। तो ये मान लो कि लेंस है तुम्हारा, ये है तुम्हारा कॉन्वेक्स लेंस, कॉन्वेक्स लेंस इसको बोलते हैं, कॉन्वेक्स सरफेस है ना, उभरा हुआ सरफेस है दोनों तरफ, ये कॉन्वेक्स लेंस। और कॉन्वेक्स लेंस जनरली होता है बेटा कन्वर्जिंग, मतलब रे को ये क्या करता है, कन्वर्ज करता है, कन्वर्जिंग लेंस इसको बोलते हैं। तो ठीक है, ठीक है सर, कन्वर्जिंग लेंस है, बहुत अच्छी बात है, कन्वर्जिंग लेंस है। और ये है तुम्हारा कॉनकेव लेंस, कॉनकेव लेंस, ये डाइवर्जिंग लेंस है, डाइवर्जिंग लेंस है, डाइवर्जिंग लेंस बिल्कुल डाइवर्ज कर देता है रे को, जो रे फॉल करते हैं इसमें। लेकिन ये तब अपने नेचर को कन्वर्जिंग और डाइवर्जिंग शो करता है जब, जब तुम्हारा लेंस का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मीडियम से ज्यादा है, तो एकदम सही है। नहीं है तो कॉन्वेक्स लेंस ही, लेकिन कॉन्वेक्स लेंस में अगर लेंस का रिफ्रैक्टिव मीडियम से ज्यादा तब वो कन्वर्जिंग जैसा बिहेव करेगा। अगर इसी कॉन्वेक्स लेंस में लेंस का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मीडियम के बराबर हो जाए तो ये कोई कन्वर्जिंग नहीं होगा, तो प्लेन सीट होगा, जो पैरेलल रहेगी पैरेलल निकल जाएगी, टेढ़ी आई टेढ़ी निकल जाएगी। और अगर लेंस की रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम हो गई और मीडियम की ज्यादा हो गई, सही लिख रहा हूँ, लेंस की ज्यादा, लेंस अपने नेचर में रहेगा, बराबर ग्लास प्लेट हो जाएगा, प्लेन सीट हो जाएगा, ग्लास प्लेट हो जाएगा, और मीडियम की ज्यादा तो डाइवर्जिंग हो जाएगा। डाइवर्जिंग लेंस का मतलब ये नहीं कि ये कॉन्केव लेंस हो गया है, तो कॉन्वेक्स लेंस है, है तो कॉन्वेक्स लेंस है, उभरा हुआ लेंस है, कॉन्वेक्स लेंस है, है तो convex lens, convex concave lens surface से डिसाइड होता है, है तो ये कॉन्वेक्स लेंस, तो कॉन्वेक्स लेंस। लेकिन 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 इसका, इसका जो नेचर है वो डाइवर्जिंग, और जब इसका फोकल लेंथ भी निकालोगे ना, इसी लेंस का फोकल लेंथ निगेटिव आ जाएगा, इसी का फोकल लेंथ निगेटिव हो जाएगा। यहाँ पे फोकल लेंथ क्या आएगा, यहाँ पे फोकल लेंथ पॉजिटिव हो जाएगा, और यहाँ के एग्जैक्टली फोकल लेंथ इनफाइनाइट हो जाएगा। वाह भाई साहब, क्या शानदार बना, मतलब एग्जैक्टली बताओ मजा आया कि नहीं इसमें, बहुत बताओ मजा, मजा आया कि नहीं, बताओ भाई, भाई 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 बोलो मजा आया कि नहीं, क्या शानदार तरीके से समझाया। देखो ये डाइवर्जिंग लेंस है, बिल्कुल डाइवर्जिंग लेंस है जब लेंस की रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मीडियम से ज्यादा है, और अगर लेंस की रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम है, मीडियम की ज्यादा है, तो ये कन्वर्जिंग लेंस हो जाता है, कन्वर्जिंग लेंस हो जाता है। वैसे जब कुछ ना दिया हो तो हम नॉर्मल कंडीशन लेके चलते हैं, फोकल लेंथ डायरेक्ट दिया हो तो कॉन्वेक्स लेंस का फोकल लेंथ पॉजिटिव होता है नॉर्मली, जब ये अपने लेंस के बिहेवियर जैसा बिहेव करे, लेंस की रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज्यादा हो तो कुछ ना दिया हो तो भी, और इसकी refractive focal length negative concave lens की कॉन्वेक्स लेंस। क्या क्लियर है ये बात? हाँ। अब इसमें दो तीन चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है। रे डायग्राम, अगर ये लेंस है तुम्हारा तो इसके तीन रे डायग्राम बहुत इंपॉर्टेंट है जो मैं बना के दिखा रहा हूं। पहला रे डायग्राम, अगर कोई पैरेलल रे है तो कन्वर्जिंग लेंस है, फोकस पे कन्वर्ज करेगा, कन्वर्जिंग लेंस है। सर अगर वो पहले से ही ऐसे फोकस से पास कर रहा, मतलब ये फोकस था ऐसे पास कर रहा, तो ऐसे जाता लेकिन कन्वर्ज करके पैरेलल हो जाएगा, तो पैरेलल रे फोकस में मिल रहा और जो फोकस से पास कर रहा वो पैरेलल हो गया। और अगर इसके OPTICAL सेंटर से कोई रे गया है तो जितने एंगल पे आएगा उतने एंगल पे जाएगा। सही है, कोई दुख दर्द परेशानी नहीं है। ये है तुम्हारा diverging lens, concave lens, concave lens, diverging lens, diverging lens, diverging lens. इसमें क्या होता है, कोई पैरेलल रे है वो डाइवर्ज हो जाएगा और फोकस से पास करता हुआ दिखाई देगा। अगर वो पहले से ही फोकस से पास कर रहा है, मान लो यहाँ से फोकस से पास करता हुआ दिखाई दे रहा है, तो वो फिर पैरेलल हो जाएगा। देखो डाइवर्ज हुआ, हाँ, ऐसे वो सीधा चला जाता है। OPTICAL सेंटर से अगर जाएगा जितने एंगल पे आएगा उतने एंगल पे दोनों लेंस में चला जाता है, इसलिए इसको हम कहते हैं कन्वर्जिंग। देखो कन्वर्ज हुआ ना, सीधा जा रहा था फिर कन्वर्ज हो गया, ऐसे निकल जाता। देखो डाइवर्जिंग था पहले, लेकिन फिर parallel to the principal axis आ गया, कन्वर्ज। ये कन्वर्जिंग लेंस, इसकी फोकल लेंथ पॉजिटिव, ये डाइवर्जिंग लेंस। इमेज फॉर्मेशन की बात करेंगे तो जैसा कॉन्केव, कॉन्केव मिरर में इमेज फॉर्मेशन हुआ था, इसमें कॉन्केव मिरर में, वैसा ही कॉन्वेक्स लेंस में होता है। बस फर्क इतना ही है कि साइड अपोजिट हो जाता है बस। अगर ऑब्जेक्ट इंफिनिटी पे है तो इमेज फोकस पे बनेगा, इंफिनिटी और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच है तो फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच बनेगा, अगर सेंटर ऑफ कर्वेचर पे है, सी पे है तो सी, सी पे बनेगा, और अगर सी और फोकस के बीच है तो सी और इंफिनिटी के बीच बनेगा, अगर फोकस पे है तो इंफिनिटी बनेगा, फोकस और पोल के बीच है तो इरेक्ट और वर्चुअल इमेज बनेगा इंफिनिटी और पोल के बीच, फोकस और पोल के बीच ऑब्जेक्ट है। जो कॉन्केव मिरर का केस था ना, वही कॉन्वेक्स लेंस, और जो कॉन्वेक्स मिरर में था वो कॉन्केव लेंस में हो जाता। ये रही आपकी वो सारी बात, ये रही वो सारी बातें आपकी, देखिए ध्यान, ये रही वो सारी बातें। ये इन्वर्टेड है, इन्वर्टेड है तभी इन्वर्टेड है तभी निगेटिव है, इन्वर्टेड है।
I N V लिख देता हूँ, inverted I N V, I N V, I N V, I N V, I N V और ये, अ, इरेक्ट ई आर ई, ठीक है। तो फर्क इसमें एक चीज का बनता है, फर्क पता है क्या बनता है? इसमें एक चीज का फर्क ये होता है कि मिरर में जो, अ, रियल इमेज थे वो सेम साइड बनते थे और यहाँ पे रियल इमेज अपोजिट साइड बनेगा। मिरर में वर्चुअल इमेज पीछे बनता था, यहाँ पे वर्चुअल इमेज सेम साइड बनेगा। बस इस बात का यहाँ पे फर्क रहता है, बस इसी बात का यहाँ पे फर्क रहता है। चलिए देख लीजिए, ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे देखिए, इमेज फोकस पे रियल है, अपोजिट साइड, यहाँ से यहाँ तक क्या बनेगा, अपोजिट साइड, ये पूरा का क्या बनेगा, अपोजिट साइड, अपोजिट, ये पूरा। तो रियल इमेज अपोजिट साइड बनता है लेंस में, रियल इमेज अपोजिट साइड बनता है लेंस में, और मिरर में रियल इमेज सेम साइड बनता था। वर्चुअल इमेज मिरर में बनता था अपोजिट साइड, लेंस में बनता है वर्चुअल इमेज सेम साइड। बस यही तो फर्क है, बस बाकी सब सेम है, यहाँ भी सब सेम है। कॉनकेव लेंस, कॉनकेव लेंस ही कॉन्वेक्स मिरर जैसा होता है, कॉन्वेक्स मिरर जैसा। क्लियर है क्या ये बात? क्लियर है क्या ये बात? चलो ये करते हैं। Convex lens of refractive index 1.5 and focal length 18 centimetre is air immersed in a water, then change in a focal length of the lens will be change in a focal length. तो फाइनली जैसे इनिशियली पता है कॉन्वेक्स लेंस है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1.5 है, मतलब ग्लास है थ्री बाई टू, तो इसका focal length radius of curvature के बराबर होता है। हालांकि फोकल लेंथ 18 दिया है, चलो ठीक है। In air and immerse in a water, तो फाइनल फोकल लेंथ पता है क्या होगा? फाइनल फोकल लेंथ जो वाटर में होगा वो फोर एफ होता है। तो चेंज इन फोकल लेंथ पूछा है, तो भाई in final focal length minus initial focal length, four F minus F three F होगा, और एफ पहले कितना था 18, तो तीन गुना अठारह, अठारह दूना छत्तीस, चौवन, चौवन आना चाहिए आंसर, चौवन आना चाहिए आंसर, ठीक है ना, 54 आना चाहिए आंसर, 54 देखो है, 54 आना चाहिए। समझ आया, समझ आया चीज। अब <clears throat> एक चीज मैं पहले आपको समझाऊं, cutting of lens, cutting of lens है ना, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। पहले cutting of lens, cutting of lens क्या होता है सुनना, अच्छे सुनना, बहुत छोटी छोटी, कोई खास बात। कटिंग ऑफ लेंस क्या होता है, मान लीजिए लेंस है और इसका पावर पी है, फोकल लेंथ है, power inverse of focal length होता है। अगर बेटा इसको मैं ऐसे काट देता हूं और इसके दो हिस्से में मैंने बना दिए, एक ऐसा और एक ऐसा, तो इसका जो पावर होगा ना वो आधा हो जाएगा, power P by two and P by two हो जाएगा, लेकिन फोकल लेंथ दोनों का डबल हो जाएगा, टू एफ एंड टू एफ हो जाएगा। अब इसको फर्दर मैं अगर ऐसे काट दूं, एक पार्ट ये बचेगा भाई साहब, एक पार्ट ये बचेगा, इसका पावर लेंथ और फोकस बताओ क्या होगा, इसका पावर लेंथ और फोकस बताओ क्या होगा इसका। अब नए वाले का पावर और फोकल लेंथ क्या होगा? सर इसका पावर और focal length, power P by two और फोकल लेंथ टू एफ ही रहेगा। ऐसे काटने से कोई फर्क नहीं। जैसे मान लो ये लेंस है, power F, power P, focal length F, अगर इसको मैं ऐसे काट दूं, ऐसे काट दूं, अगर मैं इसको इस एंगल पे काट दूं तो ये बनेगा साइज भाई साहब, इसका power P focal length F ही रहेगा। है। ऐसे काटता हूं ना, ऐसे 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 काटूंगा तो फोकल और पावर लेंथ चेंज, ऐसे फोकल और पावर लेंथ चेंज नहीं होगा। समझ गए मोटा मोटा? अब देखो सवाल क्या है। A convex lens has a power P cut into half along the principal axis. Further, one pieces out of the two have cut into two half perpendicular to the principal axis. Choose the incorrect option. गलत ऑप्शन बोला है। तो पहले क्या किया, ऐसे काटा है, ये हुआ ये हुआ, फिर इसको आधे पार्ट को ऐसे काट के अलग किया। वाह यार खूबसूरत, और तीन लेंस बनाए, ठीक है। तो पावर ऑफ लेंस वन, ये एल लेंस वन है, इस पी, तो लेंस वन की पावर पी होगी, एकदम सही है। अगर इसकी पावर पी और फोकल लेंथ एफ है तो इसकी पावर पी ही रहेगी, अभी बताया, ये तो सही है। Lens of power two is P by two, power two क्या है, ये है पी बाई टू, ये भी सही है, इसकी power two P by two हो जाएगी। कैसे? तो अगर ऐसे काटता तो और आधी होती, और फिर ऐसे काटेंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, पावर पी बाई टू सही है। Power of lens one is P by two, गलत है, ये लेंस वन है, पी बाई टू नहीं, ये गलत है, रॉन्ग है statement. Power of P three lens three is P by two, ये सही है। ये आंसर तुम्हारा सी आ जाएगा। बोलो मजा आया कि नहीं? बोलो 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 मजा आया कि नहीं रे? अब एक चीज इसमें होती है नंबर ऑफ इमेजेस का खेल, नंबर ऑफ इमेजेस का खेल, वो बताता हूँ एक बार रुको। नंबर ऑफ इमेजेस का खेल, नंबर ऑफ इमेजेस का खेल कुछ ऐसा है कि अगर मैं इसको बहुत सारे पार्ट में लेंस को ऐसे बना दूं, ऐसे ऐसे डिवाइड करके बहुत सारे पार्ट में कन्वर्ट कर और अलग-अलग पार्ट में अलग-अलग मीडियम को फिल कर दूं, तो नंबर ऑफ इमेज पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। नंबर ऑफ इमेज, और ये छोटी बातें हैं, लेकिन भाई साहब अगर NEET में देखोगे तो सबसे ज्यादा सवाल ही इन्हीं सबसे पूछा है भाई, सबसे बड़ा सवाल ही इन्हीं सबसे पूछा है। अब देख लो, सबसे ज्यादा सवाल ही इन्हीं सबसे पूछा है, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। एक ऑब्जेक्ट का, एक ऑब्जेक्ट का एक ही इमेज बनेगा, एक ही इमेज बनेगा, एक ऑब्जेक्ट का एक ही इमेज बनेगा। और अगर मैंने ऐसे फिल करा है, ऐसे फिल करा, ध्यान से, टक टक टक, ऐसे फिल करा, ऐसे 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 ऐसे, अब बताओ कितने इमेज बनेंगे? ये क्या किया है आपने, का कोई काम नहीं करते हो, किया है क्या है, green green bluish bluish and this is. बताओ एक ऑब्जेक्ट के कितने इमेज बनेंगे? तो भाई साहब ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से सुनिएगा। क्या सर क्या सुने, ध्यान से सुनिएगा। एक यहाँ पे जो ऑब्जेक्ट है उसके तीन इमेज बनेंगे, ये और ये सेम है, ये म्यू वन और ये भी म्यू वन, ये मान लो म्यू टू, तो ये ग्रीन वाला म्यू टू वो दिया होगा सवाल में, और ये म्यू थ्री, या फिर ऐसे दे देते हैं कि म्यू वन म्यू वन नीचे नीचे, फिर म्यू टू म्यू टू, फिर म्यू थ्री म्यू थ्री, तो कितने डिफरेंट है, तो ऐसे तीन है ना, म्यू टू यहाँ भी म्यू टू यहाँ भी, तो, तो सेम इमेज बनाएगा, या म्यू वन है, ये म्यू वन है, ये म्यू वन है, सेम बनाएगा, ये सेम बनाएगा, ये अलग बनाएगा, थ्री इमेज। कितने इमेज बनेंगे? थ्री इमेज बनेंगे। बताओ clear? Combination of lens, lens का जब पावर डिफाइन करते हैं, power of lens is equal to plus one upon focal length होता है, जो कि हम ऐसा यूनिट में मीटर में लिखते हैं, तो ये वन अपॉन मीटर इनवर्स इसका यूनिट होगा। यूनिट क्या होगा? मीटर इनवर्स, और मीटर इनवर्स को ही हम डायोप्टर बोलते हैं। जब फोकल लेंथ को अगर उसमें रखोगे तुम सेंटीमीटर में रखोगे तो hundred divided by focal length तुम्हारा सेंटीमीटर में आएगा, वैसे ये मीटर में है, तो focal length is equal to one upon power. लेकिन अगर मिरर में लिखते हो तो ये एक चीज़ याद रखना कि मिरर का जो पावर होता है minus one upon focal length of mirror, minus आती है मिरर में, उसमें नहीं आता लेकिन उसमें आती है। When lens are in a contact, contact में बहुत सारे लेंस को रखोगे तो पावर का फॉर्मूला होता है P one plus P two plus P three plus P four plus P five plus P six and so on. दो है तो P one plus P two, तीन है तो P one plus P two plus P three, चार है तो P one plus P two plus P three plus P four, दस है, बीस है, पाँच है, छः है, सबको आप इसी तरीके से लिखते हैं। फोकल लेंथ क्या होता है? One upon focal length, one upon F one plus one upon F two, sign के साथ रखते हैं। अगर कॉन्वेक्स है तो फोकल लेंथ पॉजिटिव आएगा, कॉन्केव है तो फोकल लेंथ निगेटिव आएगा। ये फंडामेंटल कंसेप्ट आपके क्लियर है क्या? एकदम हंड्रेड परसेंट यस। लेकिन अगर लेंस कॉन्टैक्ट में नहीं, डी डिस्टेंस पे है, तो फोकल पावर का फॉर्मूला होता है P is equal to P one plus P two, ध्यान से देखिएगा, पावर का फॉर्मूला होता है P one plus P two minus D P one P two. Power का क्या फॉर्मूला होता है? P one plus P two minus D P one P two and one upon focal length बराबर होता है one upon F one plus one upon F two minus ये डी एज इट इज रहेगा डी बटा F one F two, one upon metre है ना ये, देखो one upon metre, one upon metre, metre metre square हो गया तो ऊपर एक मीटर आ गया। Second P and F with a sign convention. जैसे मान लो एक लेंस है, इसकी फोकल लेंथ लोगे तो पॉजिटिव ही आएगा, ये भी कॉन्वेक्स है, फोकल लेंथ पॉजिटिव आएगा। लेकिन मान लो ऐसा लिया हमने और यहाँ पे हमने ऐसा लिया, तो ऑब्वियस सी बात है ये एफ वन तुम्हारा पॉजिटिव रहेगा, लेकिन ये एफ टू आपका निगेटिव हो जाएगा। क्लियर है? और मान लीजिए यहाँ पे दोनों के बीच की डिस्टेंस डी है, तो बहुत ही अच्छे तरीके से आप इसको सॉल्व करेंगे with proper sign convention, with proper sign convention. थोड़ा टाइम ज़्यादा लग गया।
ये सॉल्व करते हैं। The biconvex lens, oh focal length positive है, biconvex lens of focal length 10 centimetre cut into two identical part along the plane perpendicular to the principal axis. The power of each lens is P by 2. I guess P by 2. अब फोकल लेंथ तुम्हें दिया हुआ है तो पहले उससे पावर निकाल लो, बाद में P by 2 कर देना। होमवर्क है ये करो। स्लाइड 62, स्लाइड 62 आपका होमवर्क है, स्लाइड 62 आपका होमवर्क है। क्लियर है क्या? नेक्स्ट देखो, distance between object and its 3 times magnified virtual image. अब इसमें क्या है कि वर्चुअल इमेज जो बनता है ना, मिरर में अपोजिट साइड बनता है और रियल सेम साइड बनता है मिरर में, लेकिन लेंस में रियल अपोजिट साइड बनता है, वर्चुअल सेम साइड बनता है। साला कहानी उल्टा है, समझो। The distance between object and 3 times magnified virtual image as produced by the convex lens. तो चलो कॉन्वेक्स लेंस है और इस कॉन्वेक्स लेंस का the distance between object and its 3 times magnified virtual image produced by the convex lens 20 centimeter. मान लो यहाँ पे ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट को पक्की बात है फोकस से पहले रखोगे, ये ऑब्जेक्ट है, ये ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट को पक्की बात है फोकस से पहले रखोगे और आपका वर्चुअल इमेज पोल और इन्फिनिटी के बीच में कहीं 3 गुना बड़ी है, ये डिस्टेंस तुमको 20 सेंटीमीटर, ठीक है। Focal length of the lenses, lens का फोकल लेंथ क्या होगा? एक बात बताओ, ये मान ले तेरा u है और ये मान ले v है, इमेज डिस्टेंस इधर जाएगा तो u और v दोनों निगेटिव आएगी, u और v दोनों निगेटिव आएगी। और वैसे डिस्टेंस के मैनर में देखें तो u और v के बीच का डिफरेंस है आपका 20 सेंटीमीटर, ठीक। और मैग्नीफाइड इमेज है तो इरेक्ट होगा तो m पॉजिटिव है तो ये 3। अच्छा इसमें देखो बेटा, लेंस फार्मूला होता है one upon U minus one upon, one upon V minus one upon U is equal to one upon F, proper sign convention के साथ यूज करते हैं। और इसमें बेटा जो ट्रांसवर्स मैग्निफिकेशन आती है वो बिल्कुल H I by H O जैसा मिरर में था वैसा ही आता है, लेकिन यहाँ पे प्लस वी बाई यू आता है, प्लस ना भी लिखो सिंपल वी ओ, माइनस यहाँ पे नहीं लिखते, वी बाई यू, ये F divided by F plus U लिखते हैं, ये फॉर्मूला है लेंस के लिए। मिरर और इसमें थोड़ा ये फर्क है, वी में कोई फर्क नहीं होता, एफ माइनस वी बटा एफ लिखते। तो मैग्निफिकेशन तुम्हारा 3 है तो 3 बराबर वी बाई यू लिखोगे, सिंपल एंड सो। तो यहाँ से आपका आ जाएगा v is equal to 3 times of u, ठीक है, v is equal to 3 times of u। और v और u दोनों निगेटिव है तो ऊपर नीचे निगेटिव रखोगे तो ऑब्वियसली 3 गुना है ना सिर्फ डिस्टेंस। तो अब तुमसे क्या पूछा है, फोकल लेंथ पूछी है, तो ठीक है, 1 upon v minus 1 upon u is equal to 1 upon f। फिर इसे कैसे निकालेंगे यार, रुक जा, तो काम करना, एक बात बता, सिंपल अगर मैं मैथमेटिकली लिखूं, कोई मैं मिरर फॉर्मूला नहीं लगा रहा हूं कि साइन कन्वेंशन के साथ, तो मैं डिस्टेंस मेजर कर रहा हूं। तो ये डिस्टेंस को अगर मैं v बोलता हूं तो v माइनस यू बराबर ही तो बीस है, सिंपल मोटा मोटा भाई। इसमें से ये लेंथ में से ये लेंथ घटाऊंगा तो बीस आएगा, और v तुम्हारा थ्री यू है तो v को थ्री यू रखो, थ्री यू माइनस यू बराबर बीस, तो u बराबर तुम्हारा आ गया दस। देखो हाँ कि ना, बीस है ना, थ्री यू में से यू टू यू बराबर बीस, मतलब u बराबर दस, u दस आ गया। तो मैग्निफिकेशन f बराबर f बटा f माइनस यू, m बोलो क्या है तीन, u है माइनस दस, f बटा f, अच्छा ये प्लस होता है और माइनस दस रखोगे तो दस आएगा, प्लस होता है ना, ये फॉर्मूला देखो प्लस यू यू होता है, और यू की वैल्यू यहाँ पे क्या आई है अपनी दस आई है, लेकिन हमें पता है कि पीछे है तो मिरर फॉर्मूले में तो साइन के साथ रखूंगा माइनस दस, इसको ले जाओ थ्री एफ माइनस तीस, थ्री एफ माइनस तीस बराबर एफ, थ्री एफ को उधर ले जाओ, थ्री एफ उधर जाएगा, या फिर एफ को इधर लाओ, तीस को उधर ले जाओ, एफ इधर आएगा, three F minus F two F बराबर तीस, एफ बराबर पंद्रह आ रहा भाई साहब। क्या आंसर है? आंसर यहाँ पे लिखा है, देखते हैं। ठीक तो है, कहाँ दिक्कत है, कहाँ समस्या है बताओ, कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कोई कष्ट, कोई समस्या है तो बताओ। ये देखो, अच्छा एक चीज़ और मैं यहाँ पे सिखाना चाहता था तुम्हें, बहुत अच्छी चीज़ सिखाना चाह रहा हूँ, ध्यान से देखना। मान लीजिए कि दो प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस मैंने ऐसे रखा है, रखा है दो प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस, उसी दो प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस को मैंने ऐसे रख दिया मान लो, उसी दो प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस को मैंने ऐसे रख दिया मान लो, उसी दो प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस को ऐसे रख दिया मान लो, you know अगर इसके कॉम्बिनेशन का फोकल लेंथ एफ है, ये भी एफ होगा, ये भी एफ होगा, ये भी, ऑल कॉम्बिनेशन आर एकदम आइडेंटिकल, ऑल कॉम्बिनेशन आर एकदम आइडेंटिकल, ऑल कॉम्बिनेशन आर एकदम ही आइडेंटिकल, सारे कॉम्बिनेशन एकदम बिल्कुल बिल्कुल सेम है, आइडेंटिकल है, बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट इज डिस्प्लेसमेंट मेथड, थोड़ा इंपॉर्टेंट है। डिस्प्लेसमेंट मेथड में आपको फॉर्मूला याद रखना है। फॉर्मूला क्या याद रखना है, कंसेप्ट क्या होता है डिस्प्लेसमेंट मेथड में, पहले मैं ये थोड़ा समझा देता हूँ। डिस्प्लेसमेंट मेथड में क्या होता है कि हम एक स्क्रीन लेते हैं, ये स्क्रीन है, ये क्या है, स्क्रीन लेते हैं, और ये तुम्हारा है प्रिंसिपल एक्सिस मान लो, ये तुम्हारा है प्रिंसिपल एक्सिस, और यहाँ पे मान लीजिए कि कोई हमने ये ऑब्जेक्ट रखा, ये ऑब्जेक्ट रखा, ऑब्जेक्ट की हाइट एच ओ है, इसके डिस्टेंस फिक्स कर दिया। मान लो यहाँ पे एक लेंस रखा है यू डिस्टेंस पर, मतलब लेंस ऑब्जेक्ट डिस्टेंस हो गई यू, तो यहाँ से स्क्रीन पर हमें एक इमेज मिला। अब इस लेंस को हम आगे पीछे थोड़ा सा लेके जाते हैं, तो जब लेंस को मैं थोड़ा आगे ले गया, डी डिस्टेंस आगे ले गया लेंस को, लेंस की पहली पोजीशन, लेंस की दूसरी पोजीशन, तो फिर से मुझे यहाँ पे इमेज दिखा।
तो ऑब्जेक्ट और स्क्रीन फिक्स है, ऑब्जेक्ट और स्क्रीन क्या है, फिक्स है। जब मैं लेंस को आगे पीछे करा तो लेंस के दो पोजीशन के लिए सेम ही जगह पे हमें इमेज मिला। तो जब हम ध्यान से देखते हैं तो जो इस केस में इमेज डिस्टेंस आता है वो ऑब्जेक्ट के बराबर है, और दूसरे पोजीशन में जो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है वो पहले के इमेज डिस्टेंस के बराबर आता है, तभी वो एक्सचेंज हो गया। जैसे हम फॉर्मूला रखते हैं one upon V minus one upon U बराबर वन अपॉन एफ ना, तो अगर वन अपॉन वी है, अगर ये बीस है ये दस है, फिर अगर मैं ये दस रखूं तो ये बीस पे वन अपॉन एफ तो बराबर ही आ जाएगा, इसलिए ये जस्टिफाई होता है। इसमें दो चीजें आपको याद रखनी है। पहली चीज, मान लीजिए लेंस के दोनों पोजीशन के बीच में डिस्टेंस कैपिटल डी है, ड्राइव कर लोगे तो भी याद रखना पड़ेगा। मान लो लेंस के दोनों पोजीशन के बीच में डिस्टेंस कैपिटल डी है, तो लेंस का जो फोकल लेंथ आता है, नहीं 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 नहीं, दोनों लेंस के बीच में डिस्टेंस एक्स है, एक्स एक्स, लेंस के दोनों पोजीशन के बीच में डिस्टेंस एक्स है, और स्क्रीन और लेंस के बीच में डिस्टेंस कैपिटल डी, लेंस और स्क्रीन के बीच में डिस्टेंस कैपिटल डी है, लेंस के पहले पोजीशन और दूसरे पोजीशन के बीच में डिस्टेंस एक्स है। तो लेंस की फोकल लेंथ जो आती है वो D square minus X square by four D होता है, D X D square minus X square by four. देखो डिस्टेंस का स्क्वायर, डिस्टेंस का स्क्वायर, डिस्टेंस का स्क्वायर बाई डिस्टेंस, तो डिस्टेंस बनेगा। देखो फोकल लेंथ याद रखो इसको, एफ इज इक्वल टू होता है स्क्रीन और ऑब्जेक्ट के बीच की distance D square minus X square by four D, ठीक है, ऐसे याद रखो। चलो ठीक है sir, D is the distance between object and इसके लिखा है, और distance between two position of the lens, देखो यहाँ लिखा भी है। एक और इंपॉर्टेंट चीज होती है, और क्या इंपॉर्टेंट चीज होती है, मैग्निफिकेशन दोनों केस में आएगा, उसका प्रोडक्ट वन होता है। दोनों केस में जो मैग्निफिकेशन आता है उसका प्रोडक्ट वन आता है, इस लिखा नहीं है क्या, मैं समझा देता हूँ। मान लें कि पहले केस में मैंने मैग्निफिकेशन लिखा एम वन, तो मैग्निफिकेशन क्या होगा, तो मैग्निफिकेशन होगा हाइट ऑफ इमेज पहले केस में बट हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट, और फिर मैग्निफिकेशन टू क्या होगा, हाइट ऑफ इमेज दूसरे केस में बट हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट तो वही है, हाँ वही है, इज इक्वल टू पहले केस में मैग्निफिकेशन हो जाएगा v by U, v by U, दूसरे केस में मैग्निफिकेशन हो जाएगा u by v, u by v. अब दोनों मैग्निफिकेशन का अगर मैं प्रोडक्ट करूं, अब देख लेना, पहले मैग्निफिकेशन की वैल्यू रखूंगा v बाई यू और इसको रखूंगा u बाई we, तो कट के वन ही तो आया, हाँ वन आया। और अगर m one m two h one by h naught और h two by h naught रखो, h one by h naught multiply h two by h naught रखो इज इक्वल टू वन, तो एच नॉट का होल स्क्वायर यहाँ जाएगा, एच नॉट बराबर आएगा root under h one into h two. बहुत इंपॉर्टेंट है कि हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट बराबर होगा हाइट ऑफ इमेज पहले केस में मल्टीप्लाई हाइट ऑफ इमेज दूसरे केस में, उसका रूट, उसका क्या रूट।
तो क्या क्या बेटा, क्या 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 रूट, तो क्या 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 मुन्ना क्या root, root of height of image first case का, root of height of image second case का, ये याद रखें। ये देखो यही तो पूरा एम वन लिखा, वहां पे देखो एम टू लिखा, दोनों को प्रोडक्ट कर दिया। तो इधर इसको प्रोडक्ट करेंगे तो कट के वन आ गया, I H one, height of image पहले केस में, हाइट ऑफ इमेज दूसरे केस में। दूसरा ये मैंने क्लास नोट्स में एक बार पढ़ाते समय थोड़ा सा उल्टा लिख दिया था सर, पैंतालीस मिनट लगेगा अभी, सॉरी चालीस मिनट लगेगा अभी।
सर काम दिया है।
हाँ हाँ ठीक है सर,
आपका खाना हम छोड़ दे रहे हैं सर।
थैंक यू,
लंच मंगा दिया हूँ सर, तो लंच खा के जाइएगा सर, नीचे है सर।
ठीक है सर, ठीक है सर, पक्का सर पक्का, थोड़ा टाइम लग गया, रे OPTICS है ना ये, ठीक है सर।
उमराना सर के साथ।
यहाँ पे एम वन पहले केस की मैग्निफिकेशन है और एम टू दूसरे केस की मैग्निफिकेशन है, राइट। एम वन पहले केस की मैग्निफिकेशन है, एम टू दूसरे केस की मैग्निफिकेशन, दोनों ही अलग अलग केस की मैग्निफिकेशन है। मैग्निफिकेशन तो डायमेंशनलेस होता है, हाँ। तो फोकल लेंथ का एक और फॉर्मूला निकल के आता है, एफ बराबर M one minus M two बटा एक्स, ये रॉन्ग है सर, अगर कहीं होगा तो तुम देख के बता सकते हो गलत है। क्या गलत है? डायमेंशनली गलत। physics में डीजी में भी ये बहुत, बहुत सारे फॉर्मूले भाई, पाँच सौ, सात सौ, आठ सौ, हजार, दो हजार, पंद्रह सौ, पता नहीं कितने, तो एक आध दो फॉर्मूले में प्रिंटिंग मिस्टेक रह जाती थोड़ी। तो यहाँ पे ये गड़बड़ क्या है, फोकल लेंथ <clears throat> जो होती है दोनों केस में जो लेंस की पोजीशन है, दोनों केस में जो लेंस की पोजीशन है उसके बीच की डिस्टेंस x बटा दोनों केस के मैग्निफिकेशन का डिफरेंस ही आता है डायमेंशन। सर हमको याद कैसे रहेगा? तो भाई अब रखना पड़ेगा, लास्ट मोमेंट पे पढ़ लो, याद रखना एग्जाम में आए तो कर जाओगे। सवाल अगर डिस्प्लेसमेंट मेथड से आता है तो ऐसा होगा कि स्क्रीन एंड सोर्स के बीच की डिस्टेंस है कैपिटल डी और लेंस के दोनों पोजीशन के बीच में डिस्टेंस है एक्स। तो लेंस की फोकल लेंथ क्या होगी? लेंस की फोकल लेंथ होगी D square minus X square by four D, पहला फॉर्मूला। दूसरा, दोनों ही केस में मैग्निफिकेशन का प्रोडक्ट वन होता है। तीसरा, हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट जो होता है रूट अंडर, दोनों ही केस में हाइट ऑफ इमेज के प्रोडक्ट का रूट होता है। और फोकल लेंथ का एक फॉर्मूला ये है, दोनों लेंस की पोजीशन के बीच की डिस्टेंस बटा वन माइनस। डिस्प्लेसमेंट मेथड में डायरेक्ट बेटा यहां से सवाल आपको दिखाई देंगे, आपसे हो जाने चाहिए। ये सवाल क्या है? तो भाई लेंस और मिरर के कॉम्बिनेशन से कुछ रिसेंट ईयर में सवाल देखे गए, जो जब आते हैं तो मैक्सिमम बच्चे छोड़ देते हैं। भाई ऐसा भी सवाल आ सकता है कि लेंस से आधा काट दिया तो बचा हुआ आधा आधा पार्ट का फोकल लेंथ बताओ क्या होगा, कर लो जाओगे, कर ले जाओगे। दो प्लेन मिरर के बीच में डिस्टेंस सिक्सटी डिग्री है, बताओ नंबर ऑफ इमेज कितना बनेगा, कर ले जाओगे। आ, एक ग्लास है जिसमें वाटर फिल्डेड है दस मीटर हाइट तक, नीचे ऑब्जेक्ट रखा है, तो हमें कितने डिस्टेंस तक दिखाई देगा, तो एच बाई म्यू कर ले जाओगे। लेंस से डायरेक्ट लेंस फॉर्मूला पे आएगा, कर ले जाओगे। लेकिन लेंस और मिरर के बेस पे सवाल पूछते तो 99.9% बच्चे गलत कर देते हैं।
लेकिन लेंस और मिरर के कॉम्बिनेशन से भी कुछ सवाल बन जाते हैं। जैसे एक सवाल बनाया है, पहले इसको पढ़ते हैं, समझते हैं, फिर करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। उसके बाद प्रिज्म ही है बेटा, प्रिज्म और प्रिज्म की रिजॉल्विंग पावर, मीन डेविएशन और डिस्पर्सन, डिस्पर्सिव पावर, एक्रोमेटिक कॉम्बिनेशन और उसके बाद इंस्ट्रूमेंट है। अभी सवाल अभी बहुत सारे करने हैं, बहुत सारे पढ़ने हैं भाई, टाइम लगता है, ढाई घंटे हो गए, लेकिन अब सारी चीज़ें बता रहा हूँ, सब पे सवाल भी करा रहा हूँ, थोड़ा समय लगेगा, कोई दिक्कत नहीं। आइए चलिए। An object is placed on the principal axis of a convex lens of focal length 10 centimeter. इस तरह के सवाल में पढ़ना पड़ता है ईमानदारी से पहले। Object is placed on the principal axis of focal length 10 centimetre. भाई साहब इस लेंस की जो फोकल लेंथ है वो प्लस 10 सेंटीमीटर होगी, कॉन्वेक्स लेंस है, 10 सेंटीमीटर होगी। As shown in figure, plane mirror is placed on the other side of the lens at a distance 20 centimeter. 20 है कि 200, देखो फिर गड़बड़ कर दिया, ऐसी चीजें गड़बड़ हो जाती है। 20 लिखा है यहाँ, 200 लिखा है, साला दिमाग का दही कर देगा। चलो कोई बात नहीं, देखते हैं। The image produced by the plane mirror is 5 centimeter inside the mirror, then distance of the object from the lens is. तो ये डिस्टेंस पूछा है, क्या बोला है? The image produced by the plane mirror is 5 centimeter inside the mirror, 5 centimeter inside the mirror, 5 centimeter inside the mirror. The plane mirror ने जो इमेज बनाया है, the image produced by the plane mirror is 5 centimeter inside the plane. मेरे हिसाब से ये बीस ही होगा यार, क्योंकि 5 10 है तो फिर 200 देना थोड़ा ठीक नहीं लगता। मेरे हिसाब से 20 होगा। 20 पे देखते हैं इन दोनों के बीच डिस्टेंस है। तो यहाँ पे प्लेन मिरर ने इमेज बनाया है, प्लेन मिरर के लिए ऑब्जेक्ट यहाँ होनी चाहिए, तभी तो object for plane mirror, for plane mirror, तभी तो उसका इमेज यहाँ से 5 सेंटीमीटर पे होगा, तो यहाँ 5 सेंटीमीटर पे बनाएगा। 5 सेंटीमीटर पे तो ऑब्जेक्ट यहाँ पे एक्चुअल में नहीं है, नहीं ऑब्जेक्ट तो यहाँ है। तो इस ऑब्जेक्ट का अगर इमेज, इस ऑब्जेक्ट का अगर इमेज यहाँ बन जाए, यहाँ मतलब 15 सेंटीमीटर पे बन जाए, इस ऑब्जेक्ट का इमेज अगर 15 सेंटीमीटर बन जाए, मतलब रे कुछ ऐसा जाए, यहाँ पे कट करे, ऐसा जाके कट करे, तो यहाँ पे इमेज लेंस ने बनाया, और लेंस का जो इमेज होगा वो प्लेन मिरर के लिए ऑब्जेक्ट की काम करेगा, प्लेन मिरर इसका इमेज यहाँ बनाएगा। सिंपल सी बात है, बहुत स्मूथ है, बहुत। सर क्या करें, यू हमें नहीं पता, एफ पता है और ये 15 पता है। अभी तो भाई ये, ये जो रे आएगा यहाँ पे इमेज बनाएगा, फिर इस इमेज इसके लिए ऑब्जेक्ट की तरह काम करेगा, ऑब्जेक्ट से इंसिडेंट ऐसे जाएगा, इधर आ जाएगा, ये यहाँ से आता हुआ दिखाई देगा। प्लेन मिरर का ऑब्जेक्ट इमेज बराबर होता है, तो लेंस का जो इमेज है प्लेन मिरर के लिए ऑब्जेक्ट की तरह काम करेगा। तो सर सिंपल फॉर्मूला अगर यूज करें, सिंपल फॉर्मूला यूज करें, one upon V minus one upon U is equal to one upon F, तो वी की वैल्यू तो लेंस के लिए 15 है और पॉजिटिव आएगा, देखो क्योंकि लेंस से आगे बढ़ रहा है, जिधर इंसिडेंट है उसी डायरेक्शन में है, 15। यू के लिए क्या हो जाएगा, यू के लिए यू रहने तो निकालना है, और जो निकालना है उसके लिए प्लस माइनस नहीं रखते। वो था सर यू तो रियल ऑब्जेक्ट निगेटिव आता है, लेकिन वो कैलकुलेट करना उसको कुछ नहीं रखो, बराबर फोकल लेंथ तुम्हारा प्लस आएगा वो 1/10, तो one upon minus one upon U रहने दो, या उसको उधर ले जाओ, वन अपॉन यू उधर ले जाओ, वन अपॉन यू बराबर एक बटा पंद्रह माइनस एक बटा दस, एक बटा पंद्रह माइनस एक बटा दस, तो यहाँ पे आप ले लीजिए एक सौ पचास, सी एम एक सौ पचास, पंद्रह दस पचास, दस माइनस पंद्रह, क्या जाएगा माइनस पचास बटा एक सौ पचास, और माइनस पाँच बटा एक सौ पचास, पाँच से कटेगा तीस, तो यू बराबर आ गया तुम्हारा तीस। देखता हूँ, होप सो, हैव फेथ। इसका आंसर यहाँ पे नहीं लिखा, कोई बात नहीं, तीस आएगा तुम्हारा। तो कैलकुलेशन मिस्टेक है, कोई सारी चीजें हैं, देख लो क्या आएगा, तीस आएगा, ठीक है। और भी सवाल है कुछ, थोड़ा आगे करते हैं, पहले कुछ थ्योरी पढ़ लेते हैं फिर सवाल करेंगे। ऐसे भी सवाल आते हैं, जैसे मान लो कि ये तुम्हारा कॉनकेव मिरर है भाई, ठीक है सर, कॉनकेव मिरर है, ये लेंस है भाई, ठीक है लेंस है। अब तुमसे भाई साहब पूछा कि जहाँ ऑब्जेक्ट है वहीं पर दो, आ, दो रिफ्रैक्शन, रिफ्रैक्शन और एक रिफ्लेक्शन के बाद इमेज बनाना, image object coincide, image object coincide after, after two refraction और वन रिफ्लेक्शन। क्योंकि ऑब्जेक्ट इमेज कोइंसाइड कराने के लिए जहाँ पे ऑब्जेक्ट है वहीं पे इमेज बना, तो वहाँ पे इमेज कैसे बनेगा जब लेंस से क्रॉस करके आएगा इंसिडेंट रे, मतलब लेंस को क्रॉस करके आएगा इंसिडेंट, रिफ्रैक्ट करके आएगा। कब आएगा? जब एक यहाँ से रेज आएगा, यहाँ पहुंचेगा, फिर यहाँ से रिफ्लेक्ट होकर यहाँ आएगा, फिर बनेगा, तभी तो ऑब्जेक्ट इमेज कोइंसाइड होगा, तभी तो ऑब्जेक्ट इमेज कोइंसाइड होगा, बताओ, तभी तो ऑब्जेक्ट इमेज कोइंसाइड होगा। हाँ, अब मान लो इस लेंस का फोकल लेंथ है दस सेंटीमीटर, इसका रेडियस ऑफ कर्वेचर है चालीस सेंटीमीटर, इस दोनों के यू है तुम्हारा, मान लो यू है तुम्हारा बीस सेंटीमीटर, तो बताओ इसके बीच की डिस्टेंस, इसके बीच की डिस्टेंस कितनी होनी चाहिए? चलिए भाई साहब, चलिए चलिए चलो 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 चलो। देखो ऑब्जेक्ट इमेज तभी कोइंसाइड होगा जब जो रिफ्लेक्टेड रे है इस प्लेन मिरर से वो अपने पाथ को रिट्रेस करे। क्या करे? अपने पाथ को रिट्रेस करे। मतलब अगर ये इंसिडेंट रे आया, ये कहीं पे अपना इमेज बनाएगा जो इसके लिए ऑब्जेक्ट की तरह काम करेगा, इमेज और ऑब्जेक्ट दोनों होगा। अगर वो लाइन जिस लाइन पे गया उसी लाइन पे वापस आ जाए तो, उसी लाइन पे वापस आ जाए तो, अगर उसी लाइन पे वापस आ गया तो भाई जिस लाइन से ये जिसने इस पर आएगा फिर यहाँ पे आके इमेज बना देगा। हाँ, और वो तभी संभव है जब ये सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास करे, मतलब ये डिस्टेंस चालीस सेंटीमीटर हो जाए। तो यहाँ से यहाँ के बीच की डिस्टेंस कितनी होनी चाहिए? अगर इसको बीस पे रखा है और फोकल लेंथ इसका दस है, तो इसका इमेज यहाँ से को 20 पे रखा है, फोकल लेंथ 10 है, मतलब इसको सेंटर ऑफ कर्वेचर पे रखा है। यू बराबर टू एफ आ गया ना सेंटर ऑफ कर्वेचर पे, एग्जैक्टली सेंटर ऑफ कर्वेचर मतलब 20 से यहाँ पे इमेज बनाएगा। और ये जो इमेज बना वो इसके लिए ऑब्जेक्ट होगा, ये इसके अगर सेंटर ऑफ कर्वेचर पे तो वही से रे वापस आएगी, मतलब 40 और 20 60, इन सब दोनों के बीच में आएगा 60 सेंटीमीटर, तो काम हो जाएगा। इंटेलेक्चुअल सवाल होते हैं, इसमें कैलकुलेशन बहुत लेंथी नहीं होता, दिमाग लगाना पड़ता है। क्या लगाना पड़ता है? दिमाग लगाना पड़ता है। अब चल एक सवाल और बना दो, मान मान ले भाई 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 ये तेरा एक फोकल लेंथ है 20 सेंटीमीटर का, ठीक है, 20 सेंटीमीटर का फोकल लेंथ है। यहां पे मैंने बोला ये कॉन्केव लेंस है, ठीक है, 40 सेंटीमीटर पे ऑब्जेक्ट रखा, 40 सेंटीमीटर ऑब्जेक्ट रखा है, ठीक है, और इसका फोकल लेंथ है 30 सेंटीमीटर, ये डिस्टेंस है 70 सेंटीमीटर। तो अब जो इमेज पूछेगा ना, कई तरीके से पूछ सकता है। आपसे पूछेगा कि लेंस कहाँ इमेज बनाएगा, बस पहला इमेज बताओ कहाँ बनाएगा, एक रिफ्लेक्शन के बाद इमेज कहाँ बनेगा, तो एक ही रिफ्लेक्शन पूछा तो ये सिर्फ देखेंगे बस। आपसे पूछेगा फाइनल इमेज कहाँ बनेगा, तो फाइनल इमेज कैसे बनेगा, तो जो लाइट जाएगा एक बार रिफ्रैक्शन होगा, फिर रिफ्लेक्शन होगा, फिर रिफ्रैक्शन होगा, तब फाइनल इमेज बनेगा। आपसे पूछेगा एक रिफ्रैक्शन और एक रिफ्लेक्शन के बाद इमेज बनाओ, तो एक रिफ्रैक्शन यहां लेंगे, एक रिफ्रैक्शन यहां लेंगे, एक रिफ्लेक्शन यहां लेंगे, बस दो ही कंसीडर करेंगे। आपसे पूछेगा दो रिफ्रैक्शन एक रिफ्लेक्शन के बाद इमेज बनाओ, दो रिफ्रैक्शन प्लस एक रिफ्लेक्शन के बाद इमेज बनाओ, एक रिफ्लेक्शन के बाद इमेज बनाओ, तो क्या करेंगे, तो क्या करेंगे, तो एक रिफ्रैक्शन कंसीडर करेंगे, उसका इमेज बनाएंगे, उसको ऑब्जेक्ट लेके फिर इसका इमेज बनाएंगे, फिर जो यहाँ इमेज बनाएगा उसको ऑब्जेक्ट लेके फिर ये लेंस इमेज बनाएगा। लेकिन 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 सर कितनी बार ऑब्जेक्ट इमेज बनाएंगे? ऐसे सवाल जब भी आते हैं ना बेटा, जो डेटा होता है ना उसको सॉल्व करने की जरूरत नहीं पड़ती, वो अपने आप सेट हो जाता है। मैंने यहाँ पे बहुत तेजी में सवाल बनाया, देखा होगा मैंने बहुत रफ्तार में सवाल बना दिया था। क्यों? क्योंकि मैं डेटा दिमाग में रख के सॉल्व कर लिया सारी चीजें, सवाल बनाते बनाते मैं सॉल्यूशन बना लिया था पहले। रट क्या था क्या नहीं अभी बनाया। अब देख कैसे, अगर ये 20 है और यू 40 है तो यू तो सी है, यू सी के बराबर है क्योंकि यू सी हो गया ना सेंटर ऑफ कर्वेचर। तो ऑब्जेक्ट जो तुम्हारा इमेज बनेगा वो यहां से 40 पर बनेगा, यहां से 40 पर इमेज बनेगा एक रिफ्लेक्शन। अब इस ऑब्जेक्ट, ये जो इमेज है इस मिरर के लिए ये ऑब्जेक्ट हो गया, हो गया, ये 70 है और ये 40 है। सर यहां से यू है वो 30 सेंटीमीटर है और साला जो यू है मतलब ये ऑब्जेक्ट की तरह काम करेगा इस मिरर के लिए, जो तो ये ऑब्जेक्ट है वो कहां पे है सर? 30 पे, और इसका फोकस ही 30 है। मतलब ये फोकस से क्रॉस करके आ रहा तो ये पैरेलल हो जाएगा चाचा मोहन। और साला जो ये पैरेलल हुआ तो पैरेलल रे जो होगा, पैरेलल रे जो होगा वो लेंस से पास करने के बाद उसके फोकस से पास करेगा। मतलब ये है तुम्हारा फाइनल इमेज, फाइनल इमेज जो कहां बनेगा, इस लेंस से, इस लेंस से इसका फोकल कितना है, 20 सेंटीमीटर पर बनेगा। ये तुम्हारा I one है और पैरेलल रे जा रहा है तो इन्फिनिटी पे बनता, पैरेलल रे जाता है तो कहां कट करता है, इन्फिनिटी पे, इन्फिनिटी पे तो बनेगा नहीं ये, क्योंकि लेंस इंटरेक्ट कर गया, पैरेलल लेंस लेंस इंटरेक्ट कर गया, हाँ बनता। बताओ एकदम मोक्ष मिला कि नहीं? हाँ ग यू ग छे सा ब ल ब सुना था ना, आगम स्लाइड 69, मोक्ष मिला कि नहीं 69? ठीक है सर, थोड़ा थोड़ा समझ में आ रहा है। नेक्स्ट सबसे मुश्किल टॉपिक जो होता है सिल्वरिंग ऑफ लेंस। क्या होता है? सिल्वरिंग ऑफ लेंस। आओ देखते हैं सिल्वरिंग ऑफ लेंस। अब सिल्वरिंग ऑफ लेंस में क्या होता है बेटा, सिल्वरिंग ऑफ लेंस में क्या होता है, थोड़ा सा रुक के समझना कि जैसे मान लो ये लेंस लिया हमने, ठीक है सर, तो कोई भी लाइट जब इस पे पड़ता है तो एक बार रिफ्रैक्ट करके कहीं चला जाता है, हो गया, एक रिफ्रैक्शन हुआ लेंस से, बात खत्म, असली एक रिफ्रैक्शन हुआ, उस मीडियम से रिफ्रैक्ट करके गया, उसके फोकल लेंथ देख लेते हैं। अच्छा ठीक है, अब, अब यहां पर देखना, अगर मैं पीछे से इसका पिछवाड़ा रंग दूं, जरा पिछवाड़ा रंग दूं तो क्या होगा? हम्म, अब मान ले इसका मैं पिछवाड़ा रंग दूं, पीछे से पेंट कर दूं, चलिए सर पेंट कर दिया, पीछे से पेंट कर दिया, भाई साहब इसका पिछवाड़ा एकदम चमकीला बना दिया, रगड़ दिया पीछे, मिरर बना दिया। तो भाई साहब जो रे आएगा वो एक बार तो रिफ्रैक्ट करेगा, ये आप सही कह रहे हो, एक बार रिफ्रैक्ट करेगा, फिर इस मिरर से रिफ्लेक्ट होगा, मतलब एक तो हुआ आपका रिफ्रैक्शन, एक तो हुआ रिफ्रैक्शन, फिर हुआ सेकंड, मतलब एक बार ही रिफ्लेक्शन, फिर से एक बार रिफ्लेक्शन मिरर से, और फिर एक बार refraction, one once again refraction, एक बार और हुआ रिफ्रैक्शन। ठीक है। तो भाई साहब ये तो कार्यक्रम बड़े लंबा हो गया। अगर अकेला लेंस होता, पिछवाड़ा इसका नहीं रगड़ता, नहीं रंगता, तो एक रिफ्रैक्शन होता, काम खत्म, एक रिफ्रैक्शन होता, काम खत्म। यहां पे तो हो रहा है एक बार रिफ्रैक्शन, मिरर से एक रिफ्लेक्शन और फिर एक बार रिफ्रैक्शन। तो इसका कंबाइंड फोकल लेंथ जो होता है, कॉम्बिनेशन का फोकल लेंथ होगा, वो होगा one upon net focal length of combination mod में, कोई प्लस माइनस नहीं लेते, इज इक्वल टू एक बार रिफ्लेक्शन हुआ है तो वन अपॉन, या दो बार रिफ्रैक्शन हुआ तो दो बार फोकल लेंथ किसका लेंगे, लेंस का, क्योंकि दो बार लेंस ने रिफ्रैक्ट किया है, प्लस एक बार मिरर का। सर लेकिन मॉड मॉड सब में ले लोगे, प्लस माइनस कुछ कंसीडर नहीं करोगे तो कैसे पता चलेगा क्या हुआ? तो जब भी जिस लेंस को सिल्वरिंग करते हैं, अच्छा ये ओवरऑल कैसा बिहेव करेगा, मिरर जैसा, तो जिस लेंस को आपने सिल्वरिंग किया है उसके अपोजिट नेचर का वो मिरर बन जाता है। जैसे ये क्या है सर, कॉन्वेक्स लेंस है, तो ये बिहेव करेगा कॉन्केव मिरर की तरह, बात खत्म। जैसे मैं सिल्वरिंग करता हूं लेंस को, कॉन्वेक्स लेंस को सिल्वरिंग किया तो ये कॉनकेव मिरर होगा, तो फोकल लेंथ की मैग्नीट्यूड फॉर्मूले से निकाल लो। और कॉनकेव मिरर का फोकल लेंथ क्या होना चाहिए, कॉनकेव मिरर का फोकल लेंथ निगेटिव होता है। और अगर मैंने कॉन्वेक्स लेंस है, कॉनकेव लेंस को किया, कॉनकेव लेंस को किया, कॉनकेव लेंस को सिल्वर्डिंग किया, क्या किया, कॉनकेव लेंस को सिल्वर्डिंग किया, तो ये क्या हो जाएगा, कॉन्वेक्स मिरर, और कॉन्वेक्स मिरर का जो फोकल लेंथ होता है पॉजिटिव, बस बात ठीक है। तो दो चीजें हो गई, आपको फोकल लेंथ फॉर्मूले से निकालना है और बुद्धि से साइन देखना है। तो कॉन्वेक्स लेंस है तो कॉनकेव मिरर होगा, कॉनकेव मिरर का फोकल लेंथ नेगेटिव होता है। चलो इसका निकालते हैं। तो वन अपॉन कॉम्बिनेशन का फोकल लेंथ एफ रहने देते हैं। ये अगर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू है, इसका रेडियस कर्वेचर आर के टर्म्स में देखें तो ये होगा बेटा वन अपॉन फोकल लेंथ क्या हो जाता है, mu minus one two by R, यही आया था, हम्म बाई कॉन्वेक्स लेंस का यही आया था। आर बटा टू म्यू माइनस वन होता है, वन अपॉन फोकस है, one upon focal length of lens. Sir एक मिनट, ये तो तुम्हारा एफ के एल की वैल्यू आ गई, दो तो पहले से था तो दो मल्टीप्लाई करेंगे, प्लस इसकी फोकल लेंथ क्या होगी, ये मिरर है, कॉनकेव मिरर है, इसकी फोकल लेंथ हम लिखेंगे R by two, R by two simple mirror है। आर को आप ले लीजिए एलसीएम, इस पूरे आर को ले लीजिए एलसीएम, तो ये आ जाएगा आपका, अगर हम चाहें तो ये आर आर सिंपल नीचे सेम ही टर्म है बेस में, तो ये हो जाएगा तुम्हारा कुछ नहीं, दो दो चार, चार mu minus four, four mu minus four plus two, यही लिखोगे। हम्म। तो फोर म्यू में से four, four minus four plus two होगा तो माइनस टू हो जाएगा, फोर म्यू माइनस टू बटा आर। चाहो तो दो कॉमन निकालोगे तो ये आएगा म्यू माइनस टू कॉमन निकालोगे तो टू म्यू माइनस वन बटा आर, यही आएगा क्या? यस। देखो, और ये कॉन्वेक्स लेंस कॉनकेव मिरर होगा तो फोकल लेंथ आ जाएगा तुम्हारा माइनस आर बटा two into two mu minus one. देखो कंसेप्ट समझना पड़ेगा थोड़ा, आगे देखो, देखते हैं ये आए कि नहीं। ये चीज़ तो मैंने पढ़ा दिया तुम्हें, ये चीज़ तो पढ़ा भाई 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 रे भाई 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 भाई, देख कहाँ है कहाँ है कहाँ है कहाँ, इस पेज पे कहीं नहीं है। कॉन्वेक्स कहाँ किया, कुछ गलत किया क्या, कहाँ किया, नहीं है इस पेज पे ही नहीं है।
अरे यार ए बी को गायब ही कर दिया क्या, बनाया ही नहीं, कोई बात नहीं, फिर हम दूसरा वेरीफाई करेंगे। इसका तो सही है भाई, सही है, तो इसका मैंने निकाला ही नहीं, ये सही है। अब मान लो एक ले, एक लेंस तो ये हो गया। अब इसी में, इसी में मैं तुम्हें जोरदार तरीके से बताता हूँ। मान लो इसको किया मैंने सिल्वरिंग पीछे से, पता है इसका फोकल लेंथ क्या होगा? फोकल लेंथ यही होगा, आर बटा प्लस आर बटा two into two mu minus one, खत्म। सर आ गया। अब दो तरह के प्लेन, प्लेनो कन्वेक्स लेंस ये होंगे, एक प्लेनो कन्वेक्स लेंस है जिसका पिछवाड़ा रंगा है, और एक ये हम्म, ऐसा जिसका प्लेनर सरफेस रंगा है। ये दोनों अलग चीज हो गए ना, इसका कर्व सरफेस रंगा है, इसका प्लेन सरफेस रंगा है। अब इसकी फोकल लेंथ निकालोगे, one upon net focal length बराबर one upon net focal length बराबर म्यू माइनस वन बटा आर इंटू टू फॉर्मूले का, टू बटा फोकल लेंथ ऑफ लेंस था। अब प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस का फोकल लेंथ होता है आर बटा म्यू माइनस वन, आर बटा mu minus one into two. Sir मजा आ गया, बहुत बढ़िया। प्लस ये हो जाएगा तेरा आर बाई टू। अब बोलो, हाँ कॉनकेव सरफेस। अब यहां से आर को मैं एलसीएम लेता हूं, तो ये होगा, अगर टू अंदर ले जाऊं तो two mu minus two plus two, ये होगा वन अपॉन एफ। सर ये तो कट जाएगा टू से टू, हाँ एफ इज इक्वल टू आ जाएगा आर बटा टू म्यू। और इनफैक्ट ये देखो ना कॉन्वेक्स लेंस है, तो कॉनकेव मिरर जैसा बिहेव करेगा, फोकल लेंथ निगेटिव होगा। सर मजा आ गया। इसमें देखो, इसमें देखोगे one upon net focal length बराबर होगा टू फॉर्मूले का इंटू म्यू माइनस वन बटा आर, हाँ टू फॉर्मूले का है और प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस है, प्लस वन अपन इन्फिनिटी, तो फोकल लेंथ सिंपल आ गया आर बटा two into mu minus one. Plane surface को रंगा है ना, तो प्लेन मिरर हो गया। प्लेन मिरर की फोकल लेंथ इन्फिनिटी होती है, प्लेन मिरर की फोकल लेंथ इन्फिनिटी होती है, तो एफ इज इक्वल टू आपका आ जाएगा आर बटा two mu minus one, R बटा टू म्यू माइनस वन। अब बताइए क्लियर है क्या? अब मिला लीजिए, चल के आगे मिला लीजिए, निगेटिव होगा, अब मिला लीजिए। प्लेन को रंगा था तो आर बटा टू माइनस वन, इसको रंगा था आर बटा टू म्यू। प्लेन को रंगा था आर बटा टू म्यू माइनस वन, सही तो है, प्लेन को रंगा था, प्लेन को रंगा था आर बटा टू म्यू माइनस वन, देखो प्लेन को रंगा था आर बटा two mu minus one, concave mirror की तरफ तो फोकल लेंथ निगेटिव लोगे, और कर्व्ड को रंगा था आर बटा टू, ले भाई हो गया। बाई कन्वेक्स भी कर दिया। अच्छा बाई कॉन्वेक्स में किधर भी रंगो एक ही बात है, इधर से रंग दो या इधर से रंग दो, बात तो एक ही बात, इधर ऑब्जेक्ट रखोगे, तीनों बता दिया। हाँ तो ये भी बता दिया। इसमें और इसमें क्या ही फर्क है, इसमें प्लेन रंग है, इसमें भी प्लेन रंग है, यहाँ पे पॉजिटिव आएगा बस। बताओ सिल्वरिंग ऑफ लेंस में तुम्हारी पूरी तरीके से पीएचडी हुई कि नहीं हुई? ठीक है भाई, ठीक है। सिल्वरिंग ऑफ लेंस तुम्हें बहुत अच्छे समझाया, जितनी मेरी कैपेसिटी थी उस हिसाब।
सिल्वरिंग ऑफ लेंस बहुत अच्छे से समझाने की कोशिश करिए, ठीक है। नेक्स्ट इज प्रिज्म। तो prism is a very easy topic, not tough. Prism is very easy, easy वाली टॉपिक, वेरी इजी, इजी वाली topic, very easy topic. How sir very easy topic? This is exam very easy topic. ये हजारा तुम्हारा प्रिज्म, ये है तुम्हारा प्रिज्म, ये है तुम्हारा प्रिज्म, कोई भी प्रिज्म हो सकता है। मतलब when light, uh, passes through a medium and refracting, uh, refraction occur two times, then this is a prism. अपना डेफिनेशन देसी भाषा में, मतलब लाइट जब दो बार रिफ्रैक्ट करती है ना, तो उसको हम कहते हैं कि प्रिज्म हो गया। तो प्रिज्म का प्रिज्म एंगल भी होता है। हाँ, तो जिस दो सरफेस से लाइट रिफ्रैक्ट कर रही है उन दोनों सरफेस के बीच के एंगल को हम कहते हैं एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन। लाइट जब एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है, लाइट जब एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है तो दो बार रिफ्रैक्ट करती है। मतलब दो बार, मतलब जरूरी नहीं कि एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाए तो दो बार रिफ्रैक्ट करे, सॉरी, एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाए तो जरूरी नहीं कि दो बार रिफ्रैक्ट करे। आइए, एक मीडियम से दूसरे मीडियम में क्या रिफ्रैक्शन हुआ, हाँ, फिर से एक और बार रिफ्रैक्शन होगा, तो दो बार रिफ्रैक्शन होता है, उसको कहते हैं प्रिज्म। और उस दो रिफ्रैक्टिंग सरफेस के बीच के एंगल को हम लोग कहते हैं रिफ्रैक्टिंग एंगल या angle of prism, refracting angle या एंगल ऑफ प्रिज्म, उसको कहते हैं रिफ्रैक्टिंग एंगल और एंगल ऑफ प्रिज्म, उसको कहते हैं रिफ्रैक्टिंग एंगल और एंगल ऑफ प्रिज्म। जैसे ये प्रिज्म है क्या? हाँ ये प्रिज्म है। इस प्रिज्म में मान लो लाइट ऐसे आया, लाइट ऐसे आया, मान ले ऐसे कुछ लाइट आया, ऐसे आया, लाइट ऐसे आया, फिर यहाँ पे डेविएट हुआ, फिर यहाँ पहुँचा और यहाँ से ऐसे गया, ये लाइट का पाथ है, ये प्रिज्म है। और इस प्रिज्म का एंगल ऑफ प्रिज्म 90 डिग्री होगा। सर कहाँ 90 डिग्री है? ये 90 डिग्री है, क्योंकि ये रिफ्रैक्टेंस हुआ, ये रिफ्रैक्शन हुआ, दोनों रिफ्रैक्टिंग सरफेस के बीच के एंगल को एंगल ऑफ प्रिज्म कहते हैं। सर लाइट अगर ऐसे आया, मान लो लाइट ऐसे भी तो आया था, ग्लास प्लेट से भी तो लाइट गया था सर, ऐसे आया लाइट, फिर ऐसे गया लाइट और फिर ऐसे गया लाइट, ये भी प्रिज्म है। हाँ प्रिज्म है। यहाँ पे जो दो रिफ्रैक्टिंग सरफेस है कौन से हैं सर? ये है, और ये दोनों रिफ्रैक्टिंग सरफेस कैसे हैं? सॉरी, ये दोनों रिफ्रैक्टिंग कैसे हैं? पैरेलल है, angle of prism parallel surface के बीच में 0 डिग्री है। बताइए फील है पूरी? दो इधर देखो, रेक्टेंगुलर प्रिज्म जो हमें पढ़ना होता है ऐसा, ये है हमारा प्रिज्म। प्रिज्म का ये एंगल ऑफ प्रिज्म जरूरी नहीं है, हो, हो सकता है जब लाइट आपका इससे और इससे इंटरेक्ट करे <clears throat> तो ये एंगल ऑफ प्रिज्म होगा, इससे और इससे इंटरेक्ट करेगा तो ये एंगल ऑफ प्रिज्म होगा, इससे और इससे इंटरेक्ट करेगा तो ये एंगल ऑफ प्रिज्म होगा। क्लियर है क्या ये बात? हाँ सर क्लियर है ये बात। अब आगे देखो, ये लाइट ऐसे फॉल किया, यहाँ पे इंसिडेंट रे आया, यहाँ पे एक नॉर्मल प्लॉट करेंगे, ये आएगा एंगल ऑफ इंसिडेंट पहले सरफेस पे, तो यहाँ से रिफ्रैक्शन ये हुआ आर वन, जाके सरफेस पे फॉल करेगा, यहाँ पे जो इंसिडेंट हुआ एंगल ऑफ इंसिडेंट आर टू मानते हैं, और ये फाइनली आपका इमरजेंस एंगल है ई, ये आपका फाइनली इमरजेंस एंगल है ई, देखिए ये आपका इमरजेंस एंगल है ई। सर समझ गया सर।
यहाँ पे डेविएशन कितना हुआ सर? दो बार डेविएशन हुआ है। यहाँ पे होगा I minus R one, I minus R one plus E minus R two, ये दो बार डेविएशन हुआ है। भाई डेविएशन बता दे रिफ्रैक्शन में क्या होता है सर? आई माइनस आर दो बार क्यों नहीं लिखा भाई? ज्यादा में से कम घटाऊंगा वही तो डेविएशन होगा। यहाँ पे कौन ज्यादा है? इधर डेंसर मीडियम है, लेंस का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो हम म्यू मान लेते हैं, लेंस का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो म्यू मान लेते हैं। तो यहां पर जो डेविएशन हुआ वो डेविएशन होगा, वो डेविएशन होगा आई माइनस आर वन और यहां पे होगा ई माइनस आर टू। तो नेट डेविएशन हो जाएगा आपका I plus E minus of R one plus R two. ये डेविएशन हो गया सर। सर बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा सा बुझा गलो, मजा आ गलो। एक चीज जो यहां पे तुमको अब याद रखना पड़ता है, चाहोगे तो प्रूफ कर दूंगा, <clears throat> ये नॉर्मल है सरफेस के लिए, तो टोटल 90, तो ये क्या होगा तो 90 माइनस आर वन, ये क्या होगा 90 माइनस आर टू प्लस ए, तो 90 माइनस आर वन, दिमाग भूकंप आया क्या, सर चकरा गया पूरा, अच्छा लगा भूकंप आया, चलो कोई बात शायद नहीं आया होगा। 90 minus R one, 90 minus R two is equal to a plus A, sorry plus A is equal to एक सौ अस्सी डिग्री। ट्रायंगल के तीनों एंगल का सम 180 होता है, ट्रायंगल के तीनों ही एंगल का सम 180 होता है। हाँ सर, तो 90 minus R one, 90 minus R two plus A is equal to एक सौ अस्सी डिग्री। तो समझ में आ गए लोग, तो 90 90 180 से 180 कटेगा, R one minus R one minus R two को उधर ले जाओ तो आर वन प्लस आर टू आपका हो जाएगा ए एंगल ऑफ प्रिज्म। और बुझा गए लोग, बुझा गए मास्टर, बुझा गए आओ मास्टर बुझा गए, इसको ए रखेगा तो डेल्टा बराबर I plus E minus A, ये तुम्हारा डेविएशन के फॉर्मूला है। अब आता है आ, मतलब ये तो डेविएशन हो गया, चलो डेविएशन कितना होगा तो ये फॉर्मूला हो गया डेविएशन का। अब होता है कंसेप्ट ऑफ मिनिमम डेविएशन। यहां तक समझ में आया, प्रिज्म पूरा ड्राइव करके सिखाया, एक एक चीज जैसे क्लास में पढ़ाते भाई साहब वैसे पढ़ा रहा हूं। तो अगर तुम्हें मैं एक घंटा ज्यादा भी ले लूंगा ना तो एक घंटा में हर चीज क्लियर करते हुए एकदम टॉपिक वाइज आ रहा हूं। चल देख, कंसेप्ट ऑफ मिनिमम डेविएशन। तो मिनिमम डेविएशन आखिर क्या होता है, क्या होता है मिनिमम डेविएशन? तो मिनिमम डेविएशन वो डेविएशन है जहां पे आई बराबर ई हो जाएगा, तब जाके तुम्हारी मिनिमम डेविएशन होगी। और उस केस में आई बराबर जब ई हो जाएगा तो ऑब्वियस सी बात है आई ई बराबर तो आर वन बराबर आर टू होगा। तो जब आर वन बराबर आर टू है, जो भी है आर वन बराबर अगर आर टू है, ये दोनों बराबर है, आर वन को आर टू लिख सकते हो, तो आर वन को जब आर टू लिखोगे आर टू आर टू, जब आर वन को तुम आर टू लिखो तो R two plus R two बराबर ए, तो आर टू बराबर क्या होगा ए बाई टू। तो आर वन बराबर आर टू बराबर क्या हो जाएगा ये ए बाई टू, आर वन बराबर आर टू बराबर क्या हो जाएगा ए बाई टू। ठीक है, तो अब मिनिमम डेविएशन की वैल्यू कितनी आएगी, तो मिनिमम डेविएशन की वैल्यू होगी डेल्टा बराबर आई बराबर हो गया तो ये हो जाएगा टू आई माइनस ए की वैल्यू को हम क्या लिख सकते हैं, ए को क्या लिख सकते हो बताओ? ए को लिख सकते हैं, ए लिखो, ए को क्या लिख सकते हो? ए लिखो, क्या लिख सकते हो? ए लिखो, बस आर वन बराबर R two A by two के बराबर होगा, लेकिन एक तो लिखोगे तो टू आई माइनस ए तुम्हारा मिनिमम डेविएशन है। ये क्या है? मिनिमम डेविएशन। अच्छा, डेविएशन का ग्राफ भी बनाओगे तो डेल्टा वर्सेस आई का ग्राफ कुछ ऐसे बनता है। यहाँ पे ये आई बराबर ई है जब तुम्हारा डेल्टा मिनिमम आएगा टू आई माइनस ए, जब डेल्टा मिनिमम आएगा टू आई माइनस ए, ठीक है, ठीक है, <clears throat> ठीक है सर, इतना हमें समझ आ गया। अच्छा एक बात बताओ, हम जानते हैं अगर मैं यहाँ पे स्नेल्स लॉ लगाऊं, स्नेल्स लॉ लगाऊं तो साइन आई बटा sine R one, sine R one बराबर ये हो जाएगा तुम्हारा mu two, mu by mu one बाहर है तो म्यू आ जाएगा। ये सही है? हाँ सर सही है। और <clears throat> साइन आई है ना, ये आई है, ये म्यू का फॉर्मूला हो जाएगा। तो म्यू क्या आया बताना? म्यू आया है sine I by sine R one, sine I by sine R one बराबर म्यू, म्यू बराबर है साइन आई बटा साइन, ठीक है। ये स्नेल्स लॉ लगा है पहले डिफ्रैक्टिंग सरफेस पे। अब अगर मैं डेल्टा मिनिमम के कंसेप्ट से देखूं तो डेल्टा मिनिमम को हम कहते हैं टू आई माइनस ए, तो आई को क्या कह सकते हैं? तो टू आई बराबर होगा delta minimum plus A minus A इधर जाएगा, delta minimum plus A by two, इस आई को लिख सकते हैं। और आर वन को हम लिख सकते हैं A by two, delta minimum के केस में, in a case of delta minimum. हाँ sir, in a case of delta minimum जो आर वन बराबर होगा वो ए बाई टू होगा। तो म्यू बराबर यहाँ से क्या निकल के आएगा बोलो? तो म्यू बराबर आएगा, म्यू बराबर आएगा साइन आई, आई की वैल्यू क्या है? Delta minimum plus A by two. I की वैल्यू क्या है? Delta minimum plus A by two, ये आपकी किसकी वैल्यू है? Delta minimum plus A by two. और आर वन की वैल्यू क्या है? A by two, sine A by two. भाई साहब देखा है ये फॉर्मूला ड्राइव करके तुमको पूरा दिया है, तो पता हो कि कैसे कहां से ये आता है, <coughs> कैसे कहां से ये आता है। ये है तुम्हारा refractive index mu, delta minimum और एंगल ऑफ प्रिज्म के टर्म्स में। क्या है ये? म्यू बराबर साइन डेल्टा मिनिमम, म्यू बराबर साइन, म्यू बराबर sine delta minimum plus A by two divided by sine A by two. अच्छा, अब बात करते हैं लास्ट प्रिज्म में, थिन प्रिज्म। थिन प्रिज्म क्या होता है? तो थिन प्रिज्म होता है जहां पे एंगल ऑफ प्रिज्म बहुत स्मॉल हो। एंगल ऑफ प्रिज्म क्या हो? स्मॉल हो। A is very small, A is very small, angle of prism आपका क्या हो? स्मॉल हो। अगर एंगल ऑफ प्रिज्म बहुत कम होता है, बहुत छोटा होता है, एंगल ऑफ प्रिज्म बहुत कम होता है, हम कह सकते हैं यहाँ पे आ, इस फॉर्मूले में, कौन से फॉर्मूले में, इसी फॉर्मूले में अगर एंगल ऑफ प्रिज्म तुम्हारा बहुत कम है।
तो डेविएशन जो हम निकालते हैं कहाँ से तो उसको एंगल ऑफ प्रिज्म अगर तुम्हारा बहुत कम है, एंगल बहुत कम है, मतलब एंगल ऑफ प्रिज्म ए तुम्हारा स्मॉल है, तो डेविएशन आ जाता है delta is equal to mu into A minus one या A into mu minus one, A into mu minus one, angle से एंगल आएगा। डेल्टा बराबर होता है A mu minus one, delta deviation. A is very small then delta बराबर ए म्यू माइनस वन, जब एंगल ऑफ प्रिज्म तुम्हारा बहुत स्मॉल हो, थिन प्रिज्म हो। थिन प्रिज्म के लिए जो डेविएशन होता है वो डेविएशन डिफाइन होता है, डेविएशन बराबर angle of prism A mu minus one. अब बात आती है कि 90% सवाल जो प्रिज्म के होंगे, 90% सवाल जो प्रिज्म के होंगे वो इसी से सॉल्व। एक पेज पे जो लिखा है एक पेज पे ये लिखा है, बहुत इजी इजी। चार पांच सवाल तो इस पे सॉल्व होंगे, तीन चार सवाल इस पे सॉल्व होंगे। उसके बाद डेल्टा मिनिमम का फॉर्मूला है टू आई माइनस इस पे सॉल्व होंगे, या नॉर्मल डेविएशन का फॉर्मूला इस पे सॉल्व होंगे, ग्राफ पे सॉल्व होंगे, और यहाँ पे स्नेल्स लॉ लगा के सॉल्व होंगे, यहाँ पे स्नेल्स लॉ लगा के सॉल्व कर सकते हैं। तो ये प्रिज्म भाई इतने में ही समेट गया 90% सवाल। 10% सवाल थोड़े से अच्छे लेवल के आते हैं, जहाँ पे आपको थोड़ा सा देखना पड़ता है कि अलग-अलग कलर के लिए अलग-अलग क्या होगा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, उसके हिसाब से डेविएशन क्या होगा थिन प्रिज्म में, ये सारी चीज़ें आपको देखनी पड़ती है। जैसे क्या है, the refractive index of the transparent liquid filled in equilateral hollow prism. Equilateral prism मतलब ये हो गया, the angle of minimum deviation for the liquid will be, ठीक है, तो म्यू बराबर तुम्हारा हो गया रूट टू, ओके, और इक्विलेटरल प्रिज्म अगर है तो ए बराबर हो गया 60। ये थिन प्रिज्म नहीं है, थिन प्रिज्म मतलब जो पतला प्रिज्म होता है जिसमें एंगल ऑफ प्रिज्म बहुत कम हो। इक्विलेटरल ट्रायंगल मतलब एंगल ऑफ प्रिज्म 60, इक्विलेटरल में ये भी 60, ये भी 60, ये भी 60, अब किसी से इंटरेक्ट करके कहीं भी जाए 60 होगा। The angle of minimum deviation for the liquid will be, तो म्यू भी पता है हमें, ए भी पता है, तो डेल्टा मिनिमम पूछा, कहां से निकालोगे? एक ही फॉर्मूला बनता है भाई साहब, एक ही फॉर्मूला है। जब तुम्हें म्यू पता है और ए पता है और डेल्टा मिनिमम पूछा है, तब डेल्टा मिनिमम का एक फॉर्मूला तो ये तुमने निकाला, डेल्टा मिनिमम का टू आई माइनस आर, ये टू आई माइनस ए, क्या यहां से आ जाएगा? नहीं, आई तो हमें पता ही नहीं। डेल्टा मिनिमम आई के टर्म्स में ये होता है और म्यू के टर्म्स में ये है, mu is equal to sine I plus delta minimum by two, नहीं, A plus delta minimum by two divided by sine A by two, यही है, A plus delta minimum by two, क्योंकि आई की तो वैल्यू रखी थी तो आई थोड़ी ना आएगा। देखो म्यू बराबर sine delta minimum plus A by two sine A by two.
ठीक है, और म्यू तुम्हारा रूट टू है, तो चलो म्यू रूट टू है, रूट टू बराबर साइन सिक्सटी है, sine sixty plus delta minimum by two divided by sine A की वैल्यू सिक्सटी रखेंगे, sixty by two thirty, sine thirty क्या हो जाता है हाफ, तो इस हाफ को एज इट इज यहाँ ले जाओ, तो ये यहाँ पे हाफ जो होगा यहाँ जाके मल्टीप्लाई होगा one by two, root two by one by two, one upon root two, one upon root two आ जाएगा sine sixty plus delta minimum by two. अब साइन समथिंग बराबर वन बाई रूट टू आया है तो पक्की बात है, ध्यान सुनेगा, पक्की बात है कि ये वैल्यू साइन थीटा का, ये थीटा हो गया पूरा, तो साइन थीटा बराबर one by root two, theta pi by four, पैंतालीस डिग्री होता तभी तो साइन थीटा की वैल्यू वन बाई रूट टू आएगी, इसको पाई बाई फोर रख सकते हैं। पाई बाई फोर मतलब पैंतालीस बराबर सिक्सटी बाई टू तीस minus, sorry plus delta minimum by two, तीस को इधर ले जाओगे पंद्रह, पैंतालीस में से तीस आएगी पंद्रह, पंद्रह और दो इधर तीस, मतलब डेल्टा मिनिमम तुम्हारी तीस डिग्री आएगी। देखो आंसर होना चाहिए इसमें तीस डिग्री है। अब बता, ऐसे सवाल आएंगे भाई साहब, कोई रॉकेट साइंस नहीं है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है। डेल्टा मिनिमम के दो अलग अलग फॉर्मूले नहीं, तीन बताएं, डेल्टा मिनिमम के तीन का सवाल करने के बाद एक बार और रिवीजन करने का मजा अलग होता है। डेल्टा मिनिमम का फॉर्मूला एक बार ये बताया है two M I minus A, delta minimum का फॉर्मूला ये बताया है sine A plus delta minimum by two by sine A by two, और डेल्टा मिनिमम का फॉर्मूला थिन प्रिज्म के लिए भी तो बताया है A into mu minus one, thin prism के लिए तो बताया है A into mu minus one, बताइए। हाँ सर, थिन प्रिज्म के लिए तो बताया है A into mu minus one, thin prism के लिए भी बताया आपने, थिन प्रिज्म के लिए बताया। अब है <coughs> डिस्पर्सन पढ़ेंगे, लेकिन थिन प्रिज्म के लिए जरा ये पढ़ते हैं, इसी वाली चीजें देखो। मान लो ये प्रिज्म रखा मैंने, यहाँ पे एंगल ऑफ प्रिज्म है इसका ए वन, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है म्यू वन, ऐसे प्रिज्म मैंने उल्टा रख दिया, इसका एंगल ऑफ प्रिज्म है ए टू, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है म्यू टू। एक लाइट ऐसे आया, फिर अपने बेस की तरफ थोड़ा डेविएट होगा, फिर ऐसे चला गया। अब ये बिना डेविएशन के पास कर गया क्या, लैटरल शिफ्ट हुआ है, लेकिन ओवरऑल जिस लाइन पे चल रहा था पैरेलली उसी लाइन पे कहीं जा रहा है, तो इसका नेट डेविएशन कितना बोलोगे, जीरो। तो नेट डेविएशन जीरो हो जाए, इसके लिए कंडीशन क्या है, जितना इसने डेविएट किया डेल्टा वन अपोजिट डायरेक्शन में डेल्टा टू के बराबर हो, इसका डेविएशन क्या होगा, थिन प्रिज्म है तो A one mu one minus one बराबर A two mu two minus one. ये कंडीशन बहुत आसान नहीं है सर, है बहुत आसान है, बहुत ईजी है। अब बात आती है, सॉरी, अब बात आती है dispersion of light through the prism. अभी प्रिज्म के सवाल करेंगे और चिंता मत करो, तो समय लग रहा है अभी, रुक जाओ। ये देखो पहले dispersion of prism. Dispersion of prism क्या होता है कि जैसे जैसे हम लाइट की बात करते हैं तो लाइट बिल्कुल विजिबल रेंज में हो तो विबग्योर में V I B G Y O R, violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red, ये तुम्हारा कलर है। जैसे जैसे हम आगे जाएंगे वेवलेंथ क्या होगा, बढ़ेगा, और refractive index inversely proportional to wavelength है, तो वेवलेंथ जितना ज्यादा होगा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स उतना कम होगा।
वेवलेंथ जितना ज्यादा होगा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स उतना कम होगा। जितनी ज्यादा वेवलेंथ बढ़ती जाएगी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स उतनी कम होती जाएगी, और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जितनी कम होगी डेविएशन उतना कम होगा। क्यों? क्योंकि थिन प्रिज्म के लिए डेविएशन होता है। अब किसी भी प्रिज्म के लिए जो deviation directly proportional to mu आ रहा है, ए म्यू माइनस वन, ये है तुम्हारा डेविएशन। तो डेविएशन प्रोपोर्शनल टू म्यू है, हाँ। तो जितनी ज्यादा वेवलेंथ, ज्यादा वेवलेंथ तो म्यू कम, म्यू कम तो डेविएशन कम। जैसे जैसे विवग्योर में आगे जाएंगे लेमडा बढ़ता है, लेमडा करता है तो म्यू कम होता है, म्यू कम होता है तो डेल्टा कम होता है। लेमडा कम, <clears throat> लेमडा कम, लेमडा अगर कम तो म्यू ज्यादा, म्यू ज्यादा तो डेविएशन ज्यादा। अब मान लो यहाँ पे व्हाइट लाइट आया भाई साहब, ये प्रिज्म में यहाँ पे व्हाइट लाइट आया, अब आया तो कहने को white light, white light, but white light is a combination of all seven colour. अब इसमें सबसे ज्यादा वेवलेंथ किसका होता है? विवग्योर रेड का। रेड का सबसे ज्यादा वेवलेंथ, ज्यादा वेवलेंथ तो म्यू सबसे कम, डेविएशन सबसे कम, तो रेड ऊपर रह जाएगा। मतलब अगर प्रिज्म नहीं होता तो ये लाइट सीधी जाती, लेकिन <clears throat> रेड डेविएट कर जाएगा कुछ, ये रेड का डेविएशन हो गया। और सबसे ज्यादा डेविएशन किसका होगा? वायलेट का। सबसे ज्यादा डेविएशन किसका होगा? वायलेट का। वायलेट का सबसे ज्यादा डेविएशन, और इसी के बीच में सारे कलर, सारे कलर आएंगे। ये वायलेट का सबसे ज्यादा डेविएशन, इसी को कहता है डिस्पर्सन ऑफ लाइट। लाइट इस कलर में फैल गया, रेड से पहले आपका ऑरेंज आ जाएगा, लीजिए भाई ऑरेंज आ जाएगा, ऑरेंज के पहले येलो आ जाएगा, येलो के पहले ग्रीन आ जाएगा, इंडिगो ग्रीन, इसी तरीके से चलता जाएगा, ग्रीन का कुछ बनेगा। तो ये जितने एंगल पे लाइट फैल गया है, लाइट ऐसे फैला हुआ दिखाई देगा, इसको कहते हैं डिस्पर्सिव, डिस्पर्सन, डिस्पर्सन, इसको कहेंगे डिस्पर्सिव एंगल थीटा, डिस्पर्सिव। तो डिस्पर्सिव एंगल आपका हो जाएगा delta of violet minus delta of red. मतलब अगर सबके लिए म्यू बराबर हो, सबके लिए वेवलेंथ बराबर होता, सबका म्यू बराबर होगा, तो सारे डेविएट करते बस डिस्पर्स नहीं करते। तो इस जितने रीजन में फैल जाते हैं ना, वो रीजन मिनिमम से मैक्सिमम डेविएशन के बीच में होगा, उसी रीजन को हम डिस्पर्सन एंगल कहते हैं। तो डिस्पर्सन एंगल जो आपका होगा, डिस्पर्सन एंगल जो होगा वो delta V minus delta R होगा। डिस्पर्सन एंगल क्या होगा? Delta V minus delta R होगा। मीन डेविएशन यहाँ पे हम डिफाइन करेंगे, मीन डेविएशन, मीन डेविएशन क्या होगा? Delta violet plus delta red by two. मतलब इसको आप कह सकते हो delta yellow, mean deviation delta yellow, ये आएगा, ठीक है। इसको कहते हैं डिस्पर्सन। अब यहाँ पे डिफाइन होता है डिस्पर्सिंग पावर। डिस्पर्सिंग पावर होता है, देखो ना यही केस है, ये तुम्हारा डिस्पर्सिंग एंगल। डिस्पर्सिव एंगल को क्या लिख सकते हो? तो डेल्टा ऑफ वायलेट होगा ना, we VIBGYOR, violet minus red, violet है, वी है, delta of violet minus delta. अच्छा डेल्टा ऑफ वायलेट को क्या लिखोगे? प्रिज्म एंगल तो सबके लिए सेम है, A mu of violet minus one, minus A mu of red minus one, यही तो फॉर्मूला आएगा। अरे deviation A into mu minus one है, तो यहाँ से तुम देखो ए कॉमन निकल जाएगा, हाँ सर निकल जाएगा, ए कहाँ बाहर आ जाएगा, यहाँ पे बचेगा म्यू वी माइनस वन और माइनस अंदर जाएगा तो माइनस म्यू आर, माइनस अंदर जाएगा तो प्लस वन, तो ये वन से वन तुम्हारा क्या हो गया, कट गया, तो आएगा A mu V minus mu R. ये है तुम्हारा dispersive angle A mu V minus mu R. Dispersive angle देखा थीटा बराबर A mu V minus mu R, तो डिस्पर्सिव एंगल का फॉर्मूला हो गया, डिस्पर्सिव एंगल जितने फैला उसका फॉर्मूला हो गया। अब हम <clears throat> मीन डेविएशन आपको बताया था, ये डिफाइन करते हैं मीन डेविएशन। मीन डेविएशन क्या होगा, delta V plus delta R by two. तो डेल्टा वी को क्या लिखोगे, A mu of delta violet minus one, ये डेल्टा वायलेट का फॉर्मूला। डेल्टा रेड क्या होगा, A mu of delta R minus one divided by आपका आ जाएगा टू। क्लियर है क्या? हाँ सर, ये बात तो हमें समझ में आ गई। यहाँ से ए अगर मैं बाहर निकाल दूं, ए अगर मैं बाहर निकाल दूं, अंदर क्या बचेगा, अंदर बचेगा mu V plus mu R minus two divided by पूरे में टू। पूरे में टू जो है उसको यहाँ टू और यहाँ टू कर सकते हैं, तो ये होगा A mu V plus mu R by two minus one. अच्छा, refractive index of violet plus refractive index of red, अगर मैं रिफ्रैक्टिव इंडेक्स देखूं तो सबसे कम रिफ्रैक्टिव इंडेक्स किसका होता है, रेड का। सबसे ज्यादा किसका होता है, वायलेट का। सबसे ज्यादा सबसे कम को जोड़ के दो से डिवाइड किया तो मीन नहीं आ जाएगा। हाँ, ये हो जाएगा A mean refractive index minus one, या दोनों को जोड़ के मैं दो से डिवाइड कर रहा हूं तो बीच वाला जो कलर होगा उसका होगा A mu of yellow minus one. तो ये बेटा क्या है तुम्हारा मीन डेविएशन, ये है तुम्हारा मीन डेविएशन। और डिस्पर्सिव एंगल क्या था, वो था A mu of violet minus mu of red. देख डिस्पर्सिव एंगल जिस एंगल में फैला है, डिस्पर्सिव एंगल जिस एंगल में फैला है, तो जिस एंगल में फैला है वो है तुम्हारा A mu V minus mu R, A mu V minus mu R जिस एंगल में फैला है। हाँ सर। और मीन डेविएशन है तेरा A mu yellow minus one. देख समझ, जहाँ से जहाँ तक फैला है, फैला कहाँ से, रेड से वायलेट तक, तो A mu V minus mu R जहाँ से जहाँ तक फैला है। और मीन डेविएशन क्या हो गया, A mu yellow minus mu one, angle of prism mu yellow से म्यू वन, मतलब ये तुम्हारा मीन डेविएशन होगा, क्योंकि मीन डेविएशन मतलब mean refractive index, mean refractive index yellow का आएगा तो A mu yellow minus one. अब हम कहते हैं डिस्पर्सिव पावर, डिस्पर्सिव पावर मतलब व्हाट, पहले फील्स समझ, पावर डिस्पर्सिव पावर मतलब डिस्पर्स करने की पावर, तो सर डिस्पर्स करने की पावर मतलब फैलाने की पावर, तो जितना ज्यादा मतलब डिस्पर्सिव पावर को हम ओमेगा से रिप्रेजेंट करते हैं, जितने एंगल में फैलाएगा उसकी डिस्पर्सिव पावर उतनी ज्यादा होगी। हाँ, लेकिन हम चाहते हैं डिस्पर्स करे, डेविएशन ना, मतलब राइट ऐसे जाए, लाइट ऐसे जाए और फैल जाए, बस डेविएट ना करे। तो हम चाहेंगे जितनी कम डेविएशन हो, जितनी कम डेविएशन हो मतलब डेल्टा।
मीन डेविएशन, मीन डेविएशन कम हो, इसको कहते हैं हम डिस्पर्सिव पावर। अब थीटा कितना है, तो डिस्पर्सिव एंगल ये है आपका A mu of violet minus mu of red बटा मीन डेविएशन क्या है A mu of yellow minus one, यहां से ए से ए कट जाएगा तो ओमेगा बराबर आएगा mu of violet minus mu of red बटा mu of yellow minus one. This is your correct answer, this is your correct answer, this is your correct answer. यही आपका डिस्पर्सिव पावर है। देखो ओमेगा डिस्पर्सिव एंगल बटा मीन डेविएशन, ए से कट गया है आपका। देखो ओमेगा क्या है, देखो ना omega mu V minus mu और म्यू एल ओ माइनस वन, यही तो ओमेगा है। कई बार तुम्हें रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वॉयलेट रेड और, और ऑरेंज का दे देंगे, मीन डेविएशन पूछेंगे, तो मीन डेविएशन मतलब mean deviation A mu mean minus one या A mu L O minus one. Deviation का फॉर्मूला होता है A mu minus one, deviation का फॉर्मूला होता है ए म्यू माइनस वन, डेविएशन का फॉर्मूला होता है ए म्यू माइनस वन, डेविएशन का फॉर्मूला होता है ए म्यू माइनस वन। तो मीन डेविएशन मतलब मीन म्यू, मीन म्यू या येलो का म्यू, और डिस्पर्सिव एंगल हो गया तुम्हारा ए, डिस्पर्सिव होता है वॉयलेट से कहां तक, रेड तक ये, और डेल थीटा बाई डेल्टा तुम्हारा डिस्पर्सिव पावर है। क्लियर? बोलो, समझ में आया? आओ अब समझते तुम्हारा मेन जो टॉपिक है OPTICAL इंस्ट्रूमेंट। अब इसमें होता है कि कॉम्बिनेशन, ताकि there is condition of no deviation but dispersion. तो नो डेविएशन की जो कंडीशन आएगी, अगर तुम्हें ये समझना है, हालांकि NEET में सवाल इस पर नहीं आते हैं, नो डेविएशन की क्या कंडीशन है, तो नो डेविएशन दो प्रिज्म के लिए क्या होगा, डेविएशन का सम जीरो कर दो, मतलब A mu mu minus one, पहले प्रिज्म का पहला प्रिज्म एंगल और उसकी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पहले प्रिज्म किस मीडियम का बना हुआ है, is equal to A two mu two minus one. तो ये है dispersion but no deviation. Dispersion हो मुझे कोई दिक्कत नहीं है, dispersion but no deviation, no deviation में दोनों का डिस्पर्सन जीरो कर दो। अच्छा, deviation, deviation but not dispersion, deviation but not dispersion, deviate कराना है हमें बट डिस्पर्सन नहीं होना चाहिए, डिस्पर्स नहीं होना चाहिए। तो उसके लिए क्या होगी भाई साहब, तो डिस्पर्सन जीरो कर दो, मतलब पहले की डिस्पर्सिव एंगल और दूसरे की dispersive angle. What is the value of dispersive angle? तो डिस्पर्सिव एंगल होगा तुम्हारा ए वन पहले प्रिज्म का प्रिज्म एंगल इनटू थीटा क्या होता है?
Range mu of violet minus mu of red पहले के लिए बराबर <clears throat> दूसरे का प्रिज्म एंगल, अब ऑब्वियसली बात है उल्टा रखेंगे तो माइनस आ जाएगा, into mu of violet double dash minus mu of red double dash दूसरे के लिए टू लिख दो बस। <clears throat> क्लियर है क्या, समझ में आ रही है चीज? चलिए OPTICAL इंस्ट्रूमेंट में सबसे पहले समझिए कि OPTICAL इंस्ट्रूमेंट की जरूरत क्यों पड़ती है। एंगुलर मैग्निफिकेशन, मैग्नीफाई करने के लिए। जैसे मैं सिंपल पहले बात करता हूँ कि मैं, मुझे कोई चीज़ देखनी है, तो मैंने एक ऑब्जेक्ट है जिसकी हाइट एच नॉट है, उसको मुझे देखनी है, तो मैं अपनी आंखों से भी देख सकता हूँ। तो आंखों से देख सकता हूँ तो कहाँ रख के देखूंगा? तो देखने के लिए कहीं से भी देखो, क्या दिक्कत है। हाँ कहीं से देखो तो, तो ठीक है, लेकिन सबसे ज़्यादा जो क्लियर विजन है या मेरी आंख की सबसे ज़्यादा एफिशिएंसी या किसी भी डिस्टेंस पे होगी नहीं, मेरी आंख की जो आईज की एफिशिएंसी है, मेरी आईज की जो कैपेबिलिटी है, वो सबसे ज़्यादा क्लियर दिखाने की। कितना रिकॉर्ड कर दिया भाई? हाँ रिकॉर्डिंग टाइम है, जो दिखने रहे रिकॉर्डिंग टाइम। सॉरी यार थोड़ा लेंदी हो गया। <laughs> OPTICS बड़ा है, चौदह लेक्चर पढ़ते हैं, ये तीन घंटे में, मतलब दो लेक्चर में सारा चीज़ बता रहा हूँ। देख <clears throat> तो मेरी आंख की जो सबसे मैक्सिमम कैपेसिटी है देखने की, मैक्सिमम कैपेबिलिटी है देखने की, वो कहाँ से देखने की कैपेबिलिटी और कैपेसिटी है सर? वो कैपेबिलिटी और कैपेसिटी है देखने की, वो कैपेसिटी और कैपेबिलिटी है देखने की पच्चीस सेंटीमीटर, जिसको डिस्टेंस ऑफ डिस्टिंक्ट विजन बोलते हैं। तो उस डी मतलब पच्चीस सेंटीमीटर, या डी लिखा हो पच्चीस सेंटीमीटर लिखा हो, आपको समझना चाहिए। वहां पे मेरी आंख किसी भी चीज को क्लियर देख सकती है, तो हम बोलते हैं उसको थीटा नॉट, मतलब visual angle of object by naked eye. Object को तो नेकेड आई से ही देखोगे सर, लेंस से भी तो ऑब्जेक्ट को देख सकते हैं साले, वो इमेज दिखेगा, ऑब्जेक्ट तो नहीं दिखेगा, तो इमेज दिखेगा ना, फिर ऑब्जेक्ट कहाँ दिखा? हाँ, तो विजुअल एंगल ऑफ ऑब्जेक्ट का मतलब है विजुअल एंगल ऑफ ऑब्जेक्ट मतलब विजुअल एंगल ऑफ ऑब्जेक्ट मतलब सब आप डायरेक्ट ऑब्जेक्ट को देख रहे हैं, ना तो लेंस है, ना तो मिरर है, ना तो डैश है, कुछ नहीं है। आप डायरेक्ट ऑब्जेक्ट को देख रहे हैं, ना तो लेंस है, ना तो मिरर है, ना तो प्रिज्म है, कुछ नहीं है, आप डायरेक्ट देख रहे हैं। डायरेक्ट मतलब डायरेक्ट, डायरेक्ट मतलब डायरेक्ट देख रहे हैं, डायरेक्ट सर डायरेक्ट देखेंगे। चलो तो थीटा नॉट हो जाएगा आपका perpendicular by base H naught by T. तो ये थीटा नॉट बेटा यही यूज होता है, थीटा नॉट आपका यही यूज होता है। बस बुझा गलो थीटा नॉट तो समझ में आ गलो, ठीक हो, थीटा नॉट हो, ठीक है सर। अब सिंपल माइक्रोस्कोप बोलते हैं हम। सिंपल माइक्रोस्कोप नौ गुना मैक्सिमम मैग्नीफाई कर सकता है, इससे ज्यादा नहीं करता। हाँ, नाइन टाइम्स हमें विजुअल एंगल ऑब्जेक्ट की बढ़ा सकता है।
Nine times visual angle object की बढ़ा सकता। सिंपल माइक्रोस्कोप सिंपल एक लेंस होता है, कॉन्वेक्स लेंस होता है, सिंपल कॉन्वेक्स लेंस होता है। सिंपल क्या होता है? कॉन्वेक्स लेंस होता है। क्या होता है? सिंपल कॉन्वेक्स लेंस होता है। इस सिंपल कॉन्वेक्स लेंस में हम यहाँ पे मान लो ऑब्जेक्ट को रखते हैं। चलो सर ऑब्जेक्ट को रख दिया हमने, मान लीजिए ऑब्जेक्ट को हमने रखा, ये ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है यू, यू ओ, यू से मतलब ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है। अब इस ऑब्जेक्ट डिस्टेंस को हम फोकस से पहले रखते हैं, मतलब फोकस और पोल के बीच रखते हैं। क्यों? क्योंकि अगर फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर या फोकस से उधर रखेंगे, इमेज कहाँ बनेगा? इधर, अपोजिट साइड बनेगा। अब मान लो किसी चीज को मुझे देखना है, मैंने यहाँ पे लेंस रखा, अब उसका इमेज कहाँ बन रहा है? मेरे सर के पीछे। यही तो हुआ ना कि मान लो मैं इससे देख रहा हूँ और मैंने ऑब्जेक्ट को फोकस उधर रखा, तो इमेज कहाँ बनेगा? मेरे पीछे, तो मैं देख ही नहीं पाऊंगा। बड़ा बनाओ छोटा बनाओ मैं देख ही नहीं पाऊंगा। तो सर ऐसे देखो, आप जिधर ऑब्जेक्ट रखा है वहीं से देखो, तो मैं कंफ्यूज नहीं हो जाऊंगा, मुझे ऑब्जेक्ट डायरेक्ट दिखाई देगा, इमेज कैसे दिखेगा? मैं यहां से देखने वाला हूं, तो मैं क्या करता हूं, इसको फोकस से पहले रखता हूं और मुझे इमेज सीधा देखना है, उल्टा नहीं देखना ना। एक तो मैं बहुत छोटी दिख रही, क्लियर नहीं देख रही, इसलिए मैं कोई इंस्ट्रूमेंट यूज कर रहा हूँ और वो इंस्ट्रूमेंट वाला उल्टा करके दिखाई दे तो मैं दिमाग खराब हो जाएगा। मुझे सीधा ही देखना है। सीधा कब होगा? जब वर्चुअल इमेज बनेगा तभी इरेक्ट होगा। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे रखते हैं, तो ये जो पैरेलल रे जाती है वो हमें फोकस से जाता हुआ दिखाई देगा, मतलब यहाँ से आता हुआ दिखाई देगा। जो OPTICAL सेंटर से जाएगा वो सीधा यहाँ से आता हुआ दिखाई देगा, ये इमेज बनेगा। तो ये हाइट ऑफ इमेज हो गया और ये कहीं आपका वी पे बना है। तो ये रे हमें यहां से सीधा हुआ आता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर मैं इसको बोलूं तो इसको मैं थीटा ही बोल सकता हूँ। सर थीटा ओ बोलो, अबे चमन चोमू, थीटा ओ तब डिफाइन होता है जब मैं अपनी आंखों से देखूंगा। मेरी आंखों से ये नहीं दिखेगा, मेरी आंखों के सामने जो रे आया वो इससे आया है। बोल एकदम फील है कि नहीं, बता, दिल और दिमाग में घुसा कि नहीं? सर बात तो सही है। तो ये हम थीटा ही बोलते हैं। थीटा ही होगा ये परपेंडिकुलर बटा ई base, H I by V, या इसी थीटा आई को बोल सकते हैं H O by U is equal to आपका आ गया थीटा आई। तो मैग्निफिकेशन क्या होता है? मैग्निफिकेशन होता है विजुअल एंगल ऑफ इमेज बटा विजुअल एंगल ऑफ ऑब्जेक्ट। और जो थीटा आई को क्या लिख सकते हैं? H naught by U, yes sir, H naught by U. और थीटा वो क्या है? H naught by D, H naught by D, H naught से एच नॉट कट गया। सिंपल माइक्रोस्कोप का मैग्निफिकेशन होता है D by U, simple sober सुंदर, डी बाई यू सिंपल, बहुत सुंदर। यू मतलब जहां पे रखा है, हाँ, और डी मतलब वो डिस्टेंस पच्चीस सेंटीमीटर फिक्स है सारा। कोई भी दुनिया का लेंस लो उसको डैश फर्क नहीं पड़ता, डी पच्चीस है। ओ भाई साहब, हाँ तो मान लो एक लेंस लिया, उसके फोकल वोकल लेंस से कोई मतलब नहीं ना, उस लेंस से तुम कितने डिस्टेंस पे रख रहे हो, मैग्निफिकेशन हो जाएगा डायरेक्ट डी बाई यू। हाँ, अगर मैं लेंस फॉर्मूला यूज करूं तो one upon V plus one upon U is equal to one upon F लगता है। साइन कन्वेंशन के साथ यूज करूं तो वन अपॉन यू को बोलेंगे हम लोग, वन अपॉन यू को बोलेंगे one upon F plus one upon V. Sir plus कैसे, ये इमेज पीछे बन रहा तो जिधर से इंसिडेंट रे आ रहा है उसके अपोजिट डायरेक्शन में जा रहा है, तो वी इधर निगेटिव होगा उधर ले आएंगे तो पॉजिटिव ही आएगा। हाँ, तो one upon F plus one upon V, तो यहाँ लिख सकता हूं मैं वी तो कांस्टेंट है, वन अपॉन यू को लिख सकता हूँ one upon F plus one upon V. ये भी मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला है, लेकिन in terms of F and V, in terms of F and V. तो समझ में आ गया, समझ में आ गया, समझ में आ गया। अब यहां पे है दो पोजीशन, एक होता है नियर पॉइंट या डिस्टेंस ऑफ डिस्टिंक्ट विजन या strained eye position, strained eye position, strained eye position, near point, strained eye position. तो यहां पे जो इमेज हम बना रहे हैं वो डी पर बना रहे हैं, मतलब 25 सेंटीमीटर पे बना रहे हैं। हमें इमेज भी 25 सेंटीमीटर देखने वाला तो मैं ही हूँ, तो इमेज भी अगर 25 पे दिखेगा तो 25 में मुझे क्लियर दिखाई देती है। अगर तुम्हें किसी को पसंद भी करना हो तो दूर और पास से ज़्यादा मत देखना, 25 पर ही देखना, तभी तुम्हें सच्चाई पता चलेगी। तो वी बराबर डी लिखेंगे, हाँ सर वी बराबर डी लिख दो, तो वी बराबर डी लिख दो, तो मैग्निफिकेशन आपकी मैक्सिमम आएगी D into one upon F plus one upon D, और डी को अंदर ले जाओगे तो डी बाई एफ और डी बाई डी वन हो जाएगा, one plus D by F, ये मैग्निफिकेशन। एक होता है relaxed eye position, far point, parallel setup position इसको बोलते हैं, पैरेलल सेटअप पोजीशन नया मैंने देखा है कहीं कहीं लिखा हुआ, parallel rays position, parallel rays position. तो वहां से जो मैग्निफिकेशन आता है वो होता है डी, और इमेज कहाँ बनाते हैं इन्फिनिटी पे, तो वी को रखेंगे इन्फिनिटी, वन अपॉन इन्फिनिटी जीरो, मतलब ये आ गया D by F. Simple microscope की मैग्निफिकेशन होती है डी बाई एफ या one plus D by F, तो मिनिमम डी बाई एफ और मैक्सिमम, और डी बाई एफ से ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये D by U, simple D by U, और यू को लिख सकते हो one upon F plus one, पूरा बेसिक से सीखो ना। अच्छा तुम सीधा देखो ना, डी बाई यू है, है यू क्या है जहां पे ऑब्जेक्ट रखेंगे। अगर हम मुझे फार पॉइंट पे इमेज बनाना है तो ऑब्जेक्ट को फोकस पे रखेंगे तभी इमेज इन्फिनिटी बनेगी। हाँ तो एफ को आ, यू को एफ के बारे रखोगे, हाँ तो डी बाई एफ, तो ये तो मैग्निफिकेशन डी बाई एफ कर दिया डी बाई एफ, ये one plus D by F, D by F one plus D by F. मजा आ गया रे भाई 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 भाई, एकदम धुआं धुआं कर दे ली रे। ये रहा सिंपल माइक्रोस्कोप ले।
सिंपल माइक्रोस्कोप देख क्या है, देख क्या है सिंपल माइक्रोस्कोप में, देख क्या है, क्या है, क्या है यार, देख देख क्या है सर, देखना क्या है। एम बराबर डी बाई यू बताया था, यू डी को रहने दे, यू को लिख सकता हूँ one upon F plus one upon V sine convenience के साथ। अगर तू स्ट्रेंड आई पोजीशन की बात करता है, ये है strained eye position near point, V बराबर D maximum magnification. Relax eye position की बात करता है, ये है, ये स्ट्रेंड आई, ये रिलैक्स पोजीशन। बोल मजा के लो, हाँ सर बुझाई तो आओ कुछ कुछ। कंपाउंड माइक्रोस्कोप क्या होता है? कंपाउंड माइक्रोस्कोप सिंपल सी बात है, कंपाउंड माइक्रोस्कोप में ये होता है कि एक लेंस जो सिंपल माइक्रोस्कोप की तरह काम कर रहा था वो तो काम कर ही रहा था, लेकिन हम एक और लेंस लगा देते हैं ताकि चीज़ें हमें और क्लियर दिखाई। एक और लेंस लगा देते हैं ताकि हमें चीज़ें थोड़ा और क्लियर दिखाई दे। और क्लियर कैसे दिखाई दे? मान ले एक लेंस हमने लगाया हुआ है यहाँ पे, ठीक है, जहाँ से हम पीछे से देख रहे हैं, ये हो गया तुम्हारा आई पीस जहाँ पे आंख होता है। एक और लेंस आगे रख लेते हैं, इसको बोल देते हैं ऑब्जेक्टिव, इसको बोल देते हैं ऑब्जेक्टिव। ऑब्जेक्टिव क्या करता है भाई साहब? ऑब्जेक्टिव ऑब्जेक्ट के पास रहता है और जहाँ से हम देखते हैं, जहाँ हम देखते हैं वहाँ पे आई पीस होता है। ऑब्जेक्टिव थोड़ा छोटा रखते हैं, आई पीस थोड़ा बड़ा रखते हैं। ये छोटे चीज़ को देखना है, मैग्नीफाई करना ना माइक्रोस्कोप है, तो इसे छोटा रखते हैं, थोड़ा बड़ा रखते हैं। टेलीस्कोप में आई ऑब्जेक्टिव को थोड़ा बड़ा रखते हैं, जहाँ लार्ज फोकल लेंस का रखते हैं ऑब्जेक्टिव, इसको स्मॉल फोकल लेंस का रखते हैं ऑब्जेक्टिव, वहाँ पे माइक्रोस्कोप में। ठीक है सर, ये मान लीजिए ऑब्जेक्ट रखा मैंने, तो ये हो गया U O. What is meaning of U O? What, what is the meaning of U O? Object से ऑब्जेक्टिव डिस्टेंस। तो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस को तो यू बोलते ही है, लेकिन कहां से? ऑब्जेक्टिव लेंस से, इसलिए यू ओ बोला। अब मान लो इसने यहाँ पे इमेज बनाई, इसकी यहाँ पे उल्टा बनाई, सर उल्टा तो हमको नहीं देखना था ना, अरे चोमू चाचा उल्टा तो हमको नहीं देखना था ना, ये है ना, समझ में आया? ठीक, तो ये रीजन है इसका। ठीक है सर, समझ गया, ये रीजन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसीलिए तो हम कहते हैं। बताओ क्या समझ में आया, बताओ। और हमको तो नहीं समझ में आ रहा, तुमको पता होना चाहिए ना साले, ये क्या क्यों होता है ऐसा, रीजन तो पता होना चाहिए ना। हाँ रीजन तो पता होना चाहिए, क्यों? क्योंकि ये भी हमें थोड़ी ना दिख रहा है डायरेक्ट, ये थोड़ी ना हमको दिखेगा, हम तो यहाँ है, हमारे पास ये रे पहुंच ही नहीं रही है, हमारे पास तो इस ऑब्जेक्ट से जो इंसिडेंट रे आएगी उसका इमेज बनेगा, उसका रिफ्लेक्टेड रे हमारी आंख पे। हाँ तो ये पहला ऑब्जेक्टिव लेंस से जो ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस है यू और ऑब्जेक्टिव ने जो इमेज बनाया वीओ। अब ये ऐसे जाता है, यहां पे कहीं फाइनल इमेज आपकी बनती है, ये आपकी हाइट ऑफ इमेज है फाइनल। ये यूई हो गया, आईपीस से ऑब्जेक्ट कितने डिस्टेंस पर रखा है, ये फाइनल है। अब यहाँ पे पता है मैग्निफिकेशन जो होता है, एंगुलर मैग्निफिकेशन, बहुत आसानी से बताता हूँ, कुछ नहीं, दो लेंस है, दोनों के magnification of objective into magnification of eyepiece, बस। कई बार तुमसे पता है पूछ लेते हैं कि टोटल मैग्निफिकेशन एंगुलर मैग्निफिकेशन है दस, आईपीस की मैग्निफिकेशन चार, तो ऑब्जेक्टिव की बताइए, दोनों के मैग्निफिकेशन के प्रोडक्ट के बराबर होता है। बहुत सिंपल है। हाँ अब देख, एकदम ही साला दिमाग में घुसा दूंगा, अरे वो तो है ही नहीं, डब्बे में घुसा दूंगा, देख एकदम डीएमएस कर देता हूं, डब्बे में सेटअप देखना। क्या सर, जो सिंपल स्कोप माइक्रोस्कोप पढ़ा था उसमें क्या था, डी बाई यू ही था सर, तो डी बाई यू ही था, वही डी बाई यू इसमें का आएगा, मतलब आई पीस का वही डी बाई यू ही आएगा, डी बाई यू ई यहां से कितने डिस्टेंस पर हमारा इसका जो इमेज बना है हमारे लिए ऑब्जेक्ट होगा आई पीस के पास। सर एमओ क्या रखोगे, V O by U, V O by U, ये हो गया मैग्निफिकेशन। होल डब्बे में सेट है कि नहीं सर, बस इतना सा है, इतना मतलब ऐसा थोड़ी ना होता है, हमने और बड़ा पढ़ा है, हाँ, देख लैंग्वेज भी सिखा रहा हूँ, तो और बड़ा क्या सर, और बड़ा देखा था क्या, देख आई पीस की मान ले फोकल लेंथ एफ ई, ऑब्जेक्टिव की फोकल लेंथ एफ, तो आई पीस से ये यू ही लिया है, तो अगर मैं लेंस फॉर्मूला आई पीस के लिए लगाऊं तो वन अपॉन यू को क्या लिख सकता हूं, वन अपॉन यू को क्या लिख सकता हूं, तो मैग्निफिकेशन आएगा V naught by U naught, objective lens का अलग, इनटू डी भी रहने दे, डी भी रहने दे, वन अपॉन यू को क्या लिख सकता है, one upon F E, U E को लिख सकते हैं one upon F E plus one upon V. हाँ सर लिख सकते हैं, हाँ तो हो गया ना, यही तो होता हूँ भाई, ये लेंस तो और सिंपल माइक्रोस्कोप हो गया, और एक वो एक्स्ट्रा सपोर्ट के लिए तो कर V naught by U naught हो गया, बस। हाँ इतना ध्यान रखना है, हो गया, हाँ खत्म। अब ले आ जाओ वहां पे, कहाँ पे sir, far point near point. अगर मैं फार पॉइंट की बात करता हूं, अगर मैं फार पॉइंट की बात करता हूं तो इमेज बनता हूं इन्फिनिटी पे, और इमेज अगर इन्फिनिटी पे बन लाऊं तो ये करा इन्फिनिटी का भाई, एकरा वन अपॉन इन्फिनिटी होता तो जीरो। अब बोल के की होता हूं तो एम बराबर हो जाता हूं वी नॉट डी बटा you not F E, image तो इन्फिनिटी पे हो, ये आ गलो, मजा आ गलो भाई सब, मजा आ गलो, वाह हो गया।
ठीक है अदम, हाँ ये मैग्निफिकेशन आ गया, यही आएगा। अच्छा सर <clears throat> नियर पॉइंट होता तो कुछ नहीं, इसको डी रखता तो मैग्निफिकेशन होता वी नॉट यू नॉट, और अगर मैं डी को अंदर ले जाऊं डी बटा एफ ई प्लस डी और वी को तुम डी रखते तो वन। अरे नियर पॉइंट का मतलब फाइनल इमेज डी पर बनेगा, ये तो नियर पॉइंट है। फार पॉइंट मतलब फाइनल इमेज इन्फिनिटी पर बनेगा। तो सर यही तो है, V naught by U naught दोनों में एक्स्ट्रा है। अब फार पॉइंट पे डी बाई एफ ई आया था, सिंपल का D by F E V naught by U naught, देख D by F E V naught by U naught, बहुत सिंपल है। अच्छा सुन, अच्छा सुन, <coughs> मैग्निफिकेशन बहुत ज्यादा हो, अच्छा मैग्निफिकेशन इसलिए इंस्ट्रूमेंट बना रहे हैं, हाँ। और जितना एफ ई कम होगा, एफ ई कम होगा उतना मैग्निफिकेशन ज्यादा होगा। एफ ई जनरली तुम्हारा ये हम कम लेते हैं, मतलब इसकी फोकल लेंथ कम लेते हैं, देखो ना एफ ई नीचे तो मैग्निफिकेशन ज्यादा होगा। और <clears throat> जो लेंथ ऑफ क्या बोलते हैं माइक सम से कंपाउंड माइक्रोस्कोप होता है, वो लेंथ क्या होता है, तो लेंथ ऑफ कंपाउंड माइक्रोस्कोप होगा वी ओ प्लस यू, क्या होगा वी ओ प्लस यू ई। यहां से लेकर के यहां तक ये लेंथ ऑफ कंपाउंड माइक्रोस्कोप है। सिंपल सी बात है, बहुत आसान है। हाँ सर देख कंपाउंड माइक्रोस्कोप, कंपाउंड माइक्रोस्कोप देख, एम ओ एम ई देख, V naught by U naught D by U E, V naught by U naught as it is रखा, V naught by U naught as it D को रहने दिया, वन अपॉन यू को ही लिख दिया, एकदम डब्बे में सेट हो गया कि नहीं। अब देख <coughs> स्ट्रेंड आई पोजीशन मतलब नियर पॉइंट, वी ई जो है उसको डी के बराबर रख दिया, तो देखो ये आया V naught by U naught one plus D by F E, maximum magnification है। मिनिमम क्या होगा, फार पॉइंट, तो इमेज इन्फिनिटी पे बनेगा, तो वी इन्फिनिटी हो गया। आ, जो ऑब्जेक्ट रखेंगे वो एफ ई पे रखेंगे, देखो ये मैग्निफिकेशन आ गया। और जब तुम्हारा आ, अब इमेज को, सॉरी देखो यहाँ पे देखो, ये मैग्निफिकेशन में V naught by U naught में डी बाई एफ ई तो डी बाई एफ ई रहा, वी नॉट को हमने एल लिख लिया और यू नॉट को हमने फोकल लेंथ ओ फोर लिखा। क्यों? क्योंकि हम चाह रहे हैं, मैं ये समझा देता हूँ बहुत अच्छे से, वी ओ को जो ऑब्जेक्टिव ने इमेज बनाया था उसको एल लिख लिया और एफ ओ को हमने यू ओ को एफ ओ लिख लिया। ये मैं तुम्हें समझा देता हूँ, यहीं पे, यहीं पे डायग्राम बना के समझा देता हूँ, कंफ्यूज होने वाली बात नहीं, बहुत सिंपल है। ये ऑब्जेक्टिव है, ये आई पीस है, ठीक है मेरे भाई। हाँ सर, ये सर ऑब्जेक्टिव है, ऑब्जेक्टिव है, ये आई पीस है। अब भाई एक बात बता, मैं मैग्निफिकेशन ज़्यादा से ज़्यादा करना चाहता हूँ, मैग्निफिकेशन तभी तो ज़्यादा होगा जब यहाँ पे जो यूओ है उसको एफओ के बराबर रखोगे। तो एफओ रखोगे तो बहुत बड़ा इमेज बनाएगा, क्योंकि इन्फिनिटी पे पीछे की तरफ इमेज बनाएगा, हाँ तो ये बहुत बड़ा बनाएगा, बहुत बड़ा कंपेरेटिवली होता है, तो बहुत बड़ा मतलब एकदम, लेकिन इससे तो पीछे नहीं जाना चाहिए ना, नहीं तो लगभग लगभग जो लेंथ ऑफ माइक्रोस्कोप है वो वीओ के बराबर है, लेंथ ऑफ माइक्रोस्कोप वीओ के बराबर हो जाएगा। कब? जब इसको फोकस पे रखोगे, मतलब यूओ एफओ हो जाएगा।
ये यहाँ पे एक टर्म इंपॉर्टेंट है, उसको तुम्हें समझ। क्लियर है क्या? ठीक है, ठीक है। अब है तुम्हारा telescope, tele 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 length of compound microscope. देखो ये, ये, ये तो सिखाने की कोशिश कर रहा था तुम्हें, यही तो है लेंथ ऑफ कंपाउंड माइक्रोस्कोप। यही तो बोल रहा हूँ कि ये जहाँ इमेज बनाएगा, इसने, इसने, इसने जो इमेज बना उसको वीओ बोलते हैं, और वीओ लगभग लगभग एल के बराबर होगा या L plus, L plus U E होगा, एल प्लस यू ई। देखो जो length, sorry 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 sorry, यहां से यहां तक लेंथ जो है वो यहां से यहां तक इमेज बना, इसका ऑब्जेक्ट है, तो इसने इमेज बनाया वीओ और इसका ऑब्जेक्ट यूई, तो वीओ प्लस यूई होता है। देखो एल बराबर वीओ प्लस यूई, लेकिन इसको लगभग लगभग मैं वी नॉट के बराबर लिख सकता हूँ क्योंकि ये ऑब्जेक्ट डिस्टेंस बहुत कम रखता है। In case of far point L बराबर होगा वीओ प्लस एफ ई। ठीक है, चलो नेक्स्ट है तुम्हारा <clears throat> टेलीस्कोप। टेलीस्कोप, टेलीस्कोप क्या होता है भाई? तो बहुत लार्ज अपर्चर का और लार्ज फोकल लेंथ का यहाँ पे एक हम लेंस लेते हैं जिसको कहते हैं ऑब्जेक्टिव, और उसके बाद हम लेते हैं एक आई, उसके बाद एक लेते हैं हम आई पीस। यहाँ पे पैरेलल रेज, मतलब टेलीस्कोप तो बहुत दूर की चीजों को देखने के लिए आता है, तो कोई पैरेलल रेज ऐसा है, ये कहीं पे यहाँ पे इमेज बना, तो पैरेलल रेज तो सर फोकस पे इमेज बनाएगा। हाँ, तो ऑब्जेक्टिव है तो ऑब्जेक्टिव के एफओ फोकल लेंथ पे ये इमेज बनेगा, ये angle of visual angle theta. तो इसमें visual angle H O by D नहीं होगा। इसमें visual angle H O by D क्यों नहीं होगा? क्योंकि यहाँ पे ऑब्जेक्ट पास में कहीं तो रखा नहीं है। और यार तबीयत खराब है, थोड़ा थक भी गया हूँ, इसे थोड़ा धीरे पढ़ा, ठीक है। <coughs> यहाँ पे जो विजुअल एंगल होगा, यहाँ पे जो विजुअल एंगल होगा वो क्या होगा? तो मान लीजिए यहाँ पे ये बनी इमेज, तो यहाँ पे तुम मतलब एच ओ बनी, मान लो इसकी तो इमेज है जो इसके लिए ऑब्जेक्ट होगा, तो एच आई मान ले, चल एच आई मान ले, तो यहाँ पे तू थीटा नॉट को बोलेगा एच आई बाई एफ। ठीक है सर, समझ गया। अब यहाँ पे एक रेज आ रही है ऐसे, ये पीछे जाएगी, OPTICAL सेंटर से ऐसे जाएगी, तो ये कहीं यहाँ से आती हुई हमें दिखाई देगी। रफ डायग्राम बना रहा हूँ। तो यहाँ से जो ऑब्जेक्ट है मान लीजिए वो यूई पे है, ए पी से यूई हो जाएगा, तो ये जो थीटा आई है उसको हम कह सकते हैं H I by U E, visual angle of image हो जाएगा एच आई बाई यू ई, ये एच आई। थीटा नॉट होगा H I by F O, theta naught क्या होगा, थीटा नॉट होगा H I by F O, H I by F O, और थीटा आई क्या हुआ, एच आई बाई यू ई। भाई ये एंगल एक ऐसा मतलब डायग्राम रफ बना है, ऐसा होगा ना, एच, एच आई को बोल सकते हैं ये लेंथ, ये, ये हाइट, ये लेंथ, या ये हाइट, ये लेंथ। तो यहाँ पे जो मैग्निफिकेशन आपका आएगा, यहाँ पे जो मैग्निफिकेशन आपका आएगा, ये मैग्निफिकेशन जो आपका आएगा वो होगा theta I by theta O. What is theta I? H I by U E.
H I by U E क्या होगा? थीटा आई होगा H I by U E और ये होगा H I by F O. H I by H I से एच आई कट गया, तो मैग्निफिकेशन आ जाएगा F O by U E. ये मैग्निफिकेशन बड़ा सिंपल तरीके से बताया मैंने, कुछ नहीं किया, यही होगा मैग्निफिकेशन। और यहाँ पे फिर से वही लेंस फॉर्मूला, इसको तुम सिंपल माइक्रोस्कोप की तरह रखोगे, एफ ओ बाहर रहने दो, वन अपॉन यू को लिख सकते हैं V E plus F E, eyepiece वाला यू ई। अब अगर इमेज इन्फिनिटी पे बना है, मतलब relaxed eye position, relaxed eye position या far point, relaxed eye position या far point, relax eye position या फार पॉइंट, तो वी बराबर फाइनल इन्फिनिटी पे बनेगा। तो यहाँ पे वी को इन्फिनिटी रखो, वी मतलब फाइनल इमेज इन्फिनिटी पे बनेगा, तो इसको infinity one upon infinity zero, तो इसलिए मैग्निफिकेशन आता है F O by F, F N number of सवाल पूछ लेता सारे इस पे, F O by F, F O by F, F O by F, मतलब <clears throat> इमेज इन्फिनिटी बने इसके लिए ये डिस्टेंस कितना रखेंगे इसके फोकल लेंथ के बराबर, तो यूई क्या होगा एफ ई, तो ये एफ ई और ये एफ ओ, तो लेंथ ऑफ टेलीस्कोप क्या होगा F O plus F, yes yes yes, length of telescope simple F O plus F E, magnification F O by F E, length of telescope F O plus F E, magnification F O by F E. बोलो मजा आ गया सर। अच्छा नियर पॉइंट पे क्या होगा, तो मैग्निफिकेशन ईवी को डी रख दोगे, F O one upon D plus F E क्या आएगा, हाँ यही आएगा। ये देखिए magnification F O by U E, F O को एज इट इज रखा, यू ई को one upon F E, E मतलब आई पीस, ओ मतलब ऑब्जेक्टिव, बता और मजा आ गया। Stand eye position near point V बराबर डी रखेंगे, ये रखा मैग्निफिकेशन, इसमें F O by F E. इस केस में लेंथ ऑफ टेलीस्कोप क्या आएगा सर, ऑब्जेक्टिव क्या आएगा। इस केस में क्या आएगा, इस केस में लेंथ आएगा एफ ओ, एफ ओ पे तो इमेज बना ही है प्लस यू ई, ये आएगा। सर इसमें यू ई को एफ ओ क्यों रख दिया, एफ ई क्यों रख दिया, क्योंकि फोकल लेंथ पे जब ऑब्जेक्ट रखेंगे तभी इमेज फाइनल इन्फिनिटी बनेगा, इसीलिए। तो मजा आ गया लो भाई साहब, सौ पेज के आसपास पढ़ा दिए तुम्हें। लेंथ ऑफ द टेलीस्कोप देखिए, और फाइव पॉइंट ये आएगा नियर पॉइंट के आर एस गजब रहा, नियर पॉइंट के लिखा देख, नियर पॉइंट के लिए एफ ओ प्लस यू भाई ये तो पैरेलल रे है, इसका इमेज तो एफ ओ पर ही बनेगा, फोकस पे ही बनेगा, पैरेलल रे आया फोकस पे बनेगा, और इस लेंस से मान लो ऑब्जेक्ट यू ई पे तो यू हो गया, तो F O plus U E length हो गया। और अगर इसको एफ ई के बराबर रख दोगे तो फाइनल इमेज इन्फिनिटी बनेगा, क्योंकि इससे फोकल लेंथ पे ऑब्जेक्ट है, तो एफ ओ और प्लस ई एफ ई। हाँ इसमें एक होता है गैलीलियन टेलीस्कोप, उसमें जो सब कुछ सेम रहता है, मैग्निफिकेशन सब कुछ, इसमें माइनस आ जाता है, F O minus F, rest सब कुछ same, magnification length of telescope F O minus F E हो जाता है बस। स्कैटरिंग मतलब लाइट स्काई का ब्लू कलर होना, दिन रात में रेडिश स्काई होना, सब कुछ स्कैटरिंग पे डिपेंड करता है। स्कैटरिंग क्या होता है कि जो मीडियम पार्टिकल होते हैं मीडियम पार्टिकल होते हैं वो लाइट को अब्जॉर्ब कर लेते हैं और फिर री इमिट करते हैं। तो कौन से लाइट को करते हैं? जिसकी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जितनी कम होगी उसको उतना ज्यादा करते हैं। The scattering is inversely proportional to scattering is inversely proportional to wavelength. ये एक प्रिज्म का सवाल है, ये तुम्हारा होमवर्क है, आंसर भी दिया हुआ है, होमवर्क है, स्लाइड 96, स्लाइड 96। और ये ना जानबूझ के मुझे करने कुछ सेलेक्टिव NEET के पीवाईक्यू रखे थे, ये सारे पीवाईक्यू आप सॉल्व करोगे अच्छे से ईमानदारी से। कितने हैं मैं बता देता हूँ। जैसे ये सवाल है, आसान आसान सवाल है, कोई खास नहीं, चलो एक रैंडम करते हैं। मुझे कहीं जाना है, अभी चार बज गए, तीन छप्पन हो गए, एग्जैक्टली चार बज गए, तो मैं करा देता सारा, ऐसा नहीं है, मैं हिम्मत नहीं हारता हूँ भाई, लगा रहता हूँ, लगा रहता हूँ जब तक सब कुछ नहीं हो जाता तब तक, लेकिन कोई बात नहीं। देखो, plot between the angle of deviation and angle of incident is shown in the figure. From the graph one can say that prism angle is, prism angle पूछा है। तो एक बात बताओ, जब आई तुम्हारा 38 है तभी ई 58 है और ये डेविएशन 50 है, तो ये निकाल ले। डेल्टा बराबर होता है I plus E minus A, delta 50 है, आई 38 है प्लस ए 58 है माइनस ए है, यहाँ से ए निकल जाएगा। अरे सर बहुत आसान है, ऐसे ही सवाल आते हैं NEET में, कोई रॉकेट साइंस तुमसे नहीं पूछेगा। अरे बाप रे कितने हैं रे, 136, मतलब कुछ 30 के आसपास सवाल है। पीवाईक्यू है भाई, तो जेईई मेन के पीवाईक्यू है, जैसे जेईई मेन के पीवाईक्यू हो गया, ये भी जेईई मेन के पीवाईक्यू है, ये भी जेई है, ये भी जे, सब जेई नहीं है लेकिन ये भी जेई है जो मैंने अभी तुम्हें करा दिया, तो ये तो करा दिया भाई, बहुत आसान आसान है। कुछ जेईई मेन के पीवाईक्यू है, इधर NEET के है, NEET वाले भी देखो, NEET वाले तो ये तुम्हारे होमवर्क है, स्लाइड वाइज करके आंसर लगाना, ईमानदारी से कर लोगे तो अच्छी बात है। इस तीस सवाल है, कर लेना इसको, बहुत आसान है, डायरेक्ट फॉर्मूला सारे बता दिए और सब पे मैंने एक एक दो दो सवाल कराया, सब पे एक एक दो दो सवाल कराए, ठीक है। Thank you so much.